गाइस इस वीडियो में मैं आप लोगों को कंप्लीट WordPress और कंप्लीट एलिमेंटर स्टार्टिंग से लेके एंड तक एक वीडियो में सिखाने वाला हूं। इस वीडियो को देखने के बाद आप लोगों को पता चलेगा कि WordPress में वेबसाइट्स कैसे बनाते हैं और WordPress में वेबसाइट बनाना एलिमेंटर की मदद से कितना आसान है। आप लोग कहोगे कि यार मैंने पहले क्यों नहीं बना ली। और पता है उससे भी बढ़िया बात क्या है कि हम लोग एक रुपया भी खर्च नहीं करने वाले हैं, ना होस्टिंग में ना डोमेन में। पहले हम अपनी वेबसाइट को बना के तैयार करके कॉन्फिडेंस ले लेंगे कि हाँ यार हमारी वेबसाइट अच्छी लग रही है, और उसके बाद हम लोग अगर चाहें तो होस्टिंग करेंगे। मैं आप लोगों को पूरा एंड टू एंड तरीका बताऊंगा होस्टिंग करने का, होस्टिंग कौन सी खरीदनी चाहिए, क्या चीज से बचना चाहिए, कैसे अपने कम से कम पैसों में ज्यादा से ज्यादा काम आप लोग करवा सकते हैं, तो वो सारी चीजें हम लोग डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। गाइस इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं चाहता हूं कि आप इस वीडियो को एक थम्स अप दे दें और नीचे कमेंट में नाइस ट्यूटोरियल लिख दें। अगर आप लोग ऐसा करोगे सबसे पहले मुझे दिल से बहुत ज्यादा खुशी होगी, और अगर आप लोगों का रिस्पॉन्स अच्छा रहा तो मैं एक कंप्लीट WordPress का पूरा ट्यूटोरियल बनाने वाला हूँ, एकदम एंड टू एंड सीरीज बना दूंगा, और उसी के साथ साथ मैं इस तरह के वेब डेवलपमेंट के और भी वीडियोस लेकर आऊंगा आप लोगों के लिए। तो गाइस अब जल्दी से चलते हैं और जरा डेमो ले लेते हैं वेबसाइट का कि जो वेबसाइट हम बनाने वाले हैं वो दिखने कैसी वाली है।
सो गाइस ये देखो ये कितनी मज़ेदार बन के आई है वेबसाइट। अगर आप लोगों ने भी इस तरह की वेबसाइट बनानी है तो आप लोग इस ट्यूटोरियल को फॉलो करो। मैं अगर आप लोगों को एक बात की गारंटी दे सकता हूँ कि ये वेबसाइट आप बना पाओगे और इससे अच्छी बना पाओगे, क्योंकि ये मैंने WordPress से बनाई है, कोई कोडिंग वगैरह ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करी है और ना ही मैंने यहाँ पर अपने कोई पैसे वैसे खर्च किए हैं, एकदम फ्री में सब कुछ बनाई है। देखो कितना मज़ेदार ये है। यहाँ पर इसको मैं रिलोड करके अगर आपको दिखाऊँ, देखो यहाँ पर एनिमेशन आ गया है, फिर यहाँ पर देखो ये भी एनिमेटेड है मेरा, अगर आप लोगों ने नहीं देखा तो। तो ये सारे एनिमेशंस मैं एक एक क्लिक में लगा के आप लोगों को दिखाऊंगा और ड्रैग एंड ड्रॉप करके इस वेबसाइट को बना के दिखाऊंगा। अब वेबसाइट बनाने के तो कई तरीके होते हैं, लेकिन यहाँ पर एक ऐसी वेबसाइट जिसमें एक ब्लॉग भी हो इस तरह का कि आप लोग के यूजर्स ब्लॉग पोस्ट यहाँ पर पढ़ सकें आप लोगों के और आप लोग उनको कैटेगराइज कर सकें इस तरह से। उसी के साथ साथ आप लोगों की ये वेबसाइट रिस्पॉन्सिव भी रहने वाली है। मैंने एक्चुअली यहाँ पर कॉन्टेंट डाला नहीं है ज़्यादा, लेकिन आप लोग अपने ब्लॉग्स वगैरह यहाँ पर आराम से ऐड कर सकते हो और सब आपके यहाँ पर शो करेंगे, आपके यूजर्स आकर यहाँ पर सर्च कर पाएंगे। जैसे कि मैं अगर यहाँ पर पाइथन सर्च कर दूँ तो देखो आप लोग यहाँ पर पाइथन से रिलेटेड सर्च रिजल्ट्स आ गए हैं। तो यहाँ पर जो जो पेजेस मैच करेंगे वो आएंगे और ये पूरी वेबसाइट हम लोगों को बनाने में बिल्कुल टाइम नहीं लगेगा। एक बार हम लोगों ने ये सारे कॉन्सेप्ट सीख लिए तो, तो ये कॉन्सेप्ट सीखने के लिए वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन उसके बाद आप लोग बहुत कम कम टाइम में इस तरह की वेबसाइट्स पुल कर पाओगे। गाइस जाहिर सी बात है कि अगर आप लोग वेबसाइट बना रहे हो तो आप लोग ये भी देखना चाहोगे कि क्या ये मोबाइल में अच्छे से चलती है कि नहीं चलती है। तो देखो आईफोन में ये कुछ इस तरह से दिखाई दे रही है। अगर मैं यहाँ पर इसको रिस्पॉन्सिव कर दूं और आप लोगों को दिखाऊं कि आईपैड में आपके यूजर्स कैसे देखेंगे आपकी साइट को, तो कुछ इस तरह से दिखाई देगी। And at the same time अगर वो फोन में आ जाते हैं तो आपकी वेबसाइट ऐसे अपने आप को चेंज कर लेगी। और ये सिर्फ इस पेज के लिए नहीं, ये सारे पेजेस के लिए होगा। तो जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हो फोन में ये वेबसाइट ऐसी दिख रही है, और आप लोग अगर चाहो कुछ पर्टिकुलर एलिमेंट्स को हाइड वगैरह करना फोन में, आईपैड में, तो वो भी मैं आप लोगों को टेक्निक सिखाऊंगा कि कैसे करते हैं। सो I hope कि आप लोग समझ गए होंगे यहाँ पर कि किस तरह से ये वेबसाइट हम लोग बनाने वाले हैं।
और उसी के साथ साथ ये वेबसाइट कितनी मज़ेदार होने वाली है। यहाँ पर सबसे बड़ा पॉइंट एलिमेंटर और WordPress यूज़ करने का ये होता है कि यार आप लोगों को मज़ा आता है बनाने में, क्योंकि आप लोग ज़्यादा कोई कोडिंग नहीं लिखते हो, कोई एरर नहीं देखते हो, सिंपल ड्रैग एंड ड्रॉप होता है। एनिमेशन में भी आप लोगों को बस बताना पड़ता है कि यार ये एनिमेशन मुझे चाहिए और बाकी सारे काम एलिमेंटर और WordPress आप लोगों को करके दे देता है। ये ट्यूटोरियल WordPress को पूरा कवर करेगा और ये ट्यूटोरियल एलिमेंटर को भी पूरा कवर करेगा। और उसी के साथ साथ मैं आप लोगों को फॉर्म किस तरह से फिल करके यूज़र की एंट्री को लेना है और उसी के साथ साथ ब्लॉग कैसे लिखना है ताकि आप लोग आराम से ब्लॉग पोस्ट अपने लिख सकें और आपके यूज़र्स आपकी वेबसाइट पर आपके ब्लॉग पोस्ट देख सकें और पढ़ सकें। आप लोग ये साइड बार अगर हटाना चाहते हो ये भी बताऊंगा। जितने भी कस्टमाइजेशंस हैं आप लोग जो जो कर सकते हो यहाँ पर सारे पॉसिबल कस्टमाइजेशंस मैं आप लोगों को इस वीडियो में सिखाने वाला हूँ।
सो गाइस, आप लोगों ने देखा कि कितनी अच्छी वेबसाइट हम लोगों ने यहाँ पर बनाई। तो ये WordPress और एलिमेंटर जो है इनके सिर्फ नाम खतरनाक है, लेकिन इनको इस्तेमाल करना फेसबुक और इंस्टाग्राम से भी ज्यादा आसान है, आप लोगों को पता चलेगा इस वीडियो के अंदर। सो यहाँ पर बात यह है कि अगर आप लोगों को एक अच्छे डिजाइन वाली वेबसाइट बनानी है और आपको जल्दी से जल्दी बनानी है और उसमें एक ब्लॉग भी चाहिए, तो आप लोग क्विकली WordPress की मदद से जब बना सकते हैं तो डेफिनेटली आप लोगों को ज़्यादा कॉम्प्लेक्स जाने की ज़रूरत नहीं है। इसीलिए मैं कहता हूँ कि अगर सिर्फ ब्लॉग बनाना है तो WordPress इस्तेमाल करो और अपना काम जो है चालू कर दो। इसमें आप लोगों को कोडिंग की टेंशन नहीं है, वेब डेवलपमेंट ज़्यादा करने की टेंशन नहीं है, चीज़ों को ब्रेक करने की टेंशन नहीं है, और तो और यार होस्टिंग बड़ी सस्ती मिल जाती है आराम से, कोई ज़्यादा पैसे वैसे भी ज़्यादा खर्च करने की जरूरत नहीं है। सो गाइस, इस वीडियो को सबसे पहले मैं स्टार्ट करूंगा WordPress के बेसिक से। हम बेसिक सीखेंगे WordPress के कि WordPress क्या है, पोस्ट क्या होता है, पेजेस क्या होते हैं, Themes क्या होते हैं, प्लगइन्स क्या होते हैं, सेटिंग कौन कौन सी इंपॉर्टेंट है, और वहां से हम लोग एक बिल्कुल बेयर मिनिमम वेबसाइट बनाएंगे। फिर हम एलिमेंटर की तरफ चलेंगे और एक अमेजिंग खतरनाक वेबसाइट बनाएंगे जो कि फोन में भी चलेगी, टैबलेट में भी चलेगी, जैसे कि आप लोगों ने अभी डेमो में देखा ही था। तो चलते हैं अब अपनी कंप्यूटर स्क्रीन में और इस सबको चालू करते हैं।
ऑलराइट गाइस, सो मैं आ चुका हूँ यहाँ पर अपनी कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर और अब हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि WordPress को किस तरह इंस्टॉल करना है और किस तरह से हम लोग इस कंप्यूटर के अंदर WordPress को रन करेंगे। अब देखो यहाँ पर दो चीज़ें होती हैं। एक तो होता है कि आप डोमेन होस्टिंग खरीद लो, जो कि बहुत सारे लोग सजेस्ट करते हैं, मुझे अच्छी नहीं लगी कभी ये बात कि यार पैसे दे के खरीद लो, आपकी वेबसाइट बनी नहीं है, आपने WordPress सीखा नहीं है और आप पैसे देकर खरीद लें कोई चीज़, तो यार मुझे ये बात समझ में नहीं आती है। इसलिए मैंने डिसाइड किया कि हम लोग फ्री में एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पर WordPress चलाएंगे और बिल्कुल भी ज़्यादा हम लोगों को कुछ टेक्निकलिटीज़ का ध्यान नहीं रखना है। सिंपली एक सिंपल सा सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है जिसका नाम है XAMPP, ठीक है। एक XAMPP करके सॉफ्टवेयर है, सर्च करना है और इंस्टॉल करना है। ये वेबसाइट खुलेगी Apache friends dot O R G, खोलना है इसको। खोलने के बाद यहाँ पर XAMPP फॉर विंडोज़, मैं विंडोज़ में हूँ, मैं विंडोज़ के लिए कर दूंगा। लिनक्स और मैक के लिए एकदम सिमिलर रहेगा प्रोसीजर। यहाँ पर मैं XAMPP फॉर विंडोज़ कर दूंगा, क्लिक करूँगा यहाँ पर और ये डाउनलोड हो जाना चाहिए मेरा। ये देखो डाउनलोड आ, नहीं हुआ, लगता है मैंने क्लिक नहीं किया था। हाँ, अब डाउनलोड हो गया। तो ये एक सॉफ्टवेयर है, ये क्या चीज़ें मैं आपको बताता हूँ। देखो, जब आप क्या करते हो, जब आप एक डोमेन खरीदते हो, होस्टिंग खरीदते हो, किसी भी वेबसाइट से आप खरीद सकते हो डोमेन और होस्टिंग। आजकल तो वैसे भी आ, यहाँ पर बहुत सारे होस्टिंग प्रोवाइडर्स आ गए हैं। देखो इतने सारे ऐड दिखा रहा है, ये बहुत सारे होस्टिंग प्रोवाइडर्स हैं, इनके रेफरल प्रोग्राम्स भी होते हैं। अब कई लोग ना पता है क्या करते हैं, मैं आपको ईमानदारी से बताता हूँ, बहुत सारे लोग क्या करते हैं ना, अपना रेफरल लिंक दे देते हैं। उसमें कुछ गलत नहीं है, लेकिन क्या होता है ना, आप ये खरीदते हैं तो उनको भी पैसे मिलते हैं थोड़े बहुत, लेकिन मैं नहीं चाहता कि आपके पैसे बर्बाद हों, इसलिए मैं कोई लिंक वगैरह आपको नहीं दूंगा और आपके ये पैसे मैं खर्च नहीं कर पाऊँगा। बल्कि मैं क्या करूँगा, सबसे पहले आप लोगों को फ्री में WordPress इंस्टॉल करवा कर और सही से चलवा कर सिखा कर, उसके बाद जब आप लोगों को लगेगा कि हाँ अब मैं कंफर्टेबल हूँ, उसके बाद यहाँ पर मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँगा कैसे आपको होस्ट करनी है वेबसाइट, और वो भी तरीका जो होगा कम से कम पैसे खर्च होंगे आपके उसमें, ठीक है। तो यहाँ पर हमने क्या किया, एक XAMPP नाम का सॉफ्टवेयर डाउनलोड किया जो कि क्या करता है, होस्टिंग को मिमिक करता है। अब ये होस्टिंग को मिमिक करता है का क्या मतलब है, ये लोकल कंप्यूटर में ही आपके एक ऐसा एनवायरनमेंट बना देता है जहाँ पर आप एक तरह से आपकी वेबसाइट खड़ी हो जाती है, जिसको बोलते हैं होस्ट हो जाती है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, XAMPP को सिंपली इंस्टॉल कर लेंगे, इस पीस ऑफ सॉफ्टवेयर को ओपन करना और आराम से इंस्टॉल कर लेना नेक्स्ट नेक्स्ट करके। अभी ये खुल रहा है और ये जैसे ही खुलेगा मुझे यहाँ पर इसको अलाउ करना है और ये अभी अलाउ हो चुका है और ये खुलने वाला है इसका सेटअप। आप लोगों को सिंपली क्या करना है, नेक्स्ट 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 करके इसको इंस्टॉल कर लेना है डिफ़ॉल्ट लोकेशन पर, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है कि ये वार्निंग दे रहा है, मैंने ओके इसको कर देना है क्योंकि ये वार्निंग ज़्यादा क्रिटिकल नहीं है। आप यहाँ पर नेक्स्ट करें, फिर उसके बाद वापस से नेक्स्ट करें और उसके बाद ये बाय डिफ़ॉल्ट सी XAMPP में इंस्टॉल हो रहा है, आप लोग इसको नेक्स्ट करके इंस्टॉल कर लें, ठीक है। नेक्स्ट करें और इंस्टॉल कर लें। लेकिन मेरा क्या है ना कि मेरा ऑलरेडी इंस्टॉल्ड है, मैं नहीं करूँगा इंस्टॉल, मैंने ऑलरेडी XAMPP install किया है। सिंपली नेक्स्ट करना है आपको और आपका जो है इंस्टॉल हो जाएगा। तो यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे आप तो सारी की सारी जो सॉफ्टवेयर की फाइल्स हैं यहाँ पर एक्सट्रैक्ट हो जाएंगी सी XAMPP में और ये आपका जो XAMPP है वो स्टार्ट हो जाएगा इंस्टॉल होना। ऑलराइट गाइस, सो अभी यहाँ पर जो XAMPP है आपका अगर इंस्टॉल हो चुका है तो आप लोग यहाँ पर क्या कर सकते हैं, XAMPP control panel यहाँ पर आप लोग लिख सकते हैं, X A M P P control panel. X लिखोगे तो ये आ जाएगा, जैसे कि मेरा आ गया है, और आपको उसके बाद इसको खोल लेना है यहाँ पर और ये कुछ इस तरह से दिखाई देगा। तो ये यहाँ पर आप लोगों को दिखे दिखेगा अगर आप लोगों ने XAMPP install किया है, और आप यहाँ पर अपाचे और MySQL start कर सकते हो। आप लोग कहोगे यार ये क्या होता है, मैं तो कहूँगा कि आपको जानने की ज़रूरत भी नहीं है इस पॉइंट पर ये क्या होता है, पता है तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, ये फोल्डर जहाँ पर मेरा डाउनलोड्स फोल्डर है उसमें मैं एक पीस ऑफ सॉफ्टवेयर और डाउनलोड करूँगा। पहले तो मैंने XAMPP download किया विंडोज़ के लिए, अब मैं WordPress भी डाउनलोड करूंगा। तो XAMPP और WordPress दो चीज़ें सबसे पहले डाउनलोड कर लेते हैं और उसके बाद हम लोग जो है बाकी के सारे काम एक साथ करेंगे। तो ये जो आपके पैसे खर्च करवाने वाला काम है ये मेरा नहीं है, मैं बंद कर देता हूँ इसको और आप लोगों को फ्री का तामझाम बताता हूँ।
और जब मैं भी WordPress सीखता था एक टाइम पर, मुझे लोग बोलते थे कि यार ये ख़रीद लो, ये तीस डॉलर का ख़रीद लो और पच्चीस सौ रुपये का, अट्ठाईस सौ रुपये का एक साल की होस्टिंग खरीद लो। मैं कहता था यार फ्री का कुछ बता दो तामझाम, मुझे आता भी नहीं है WordPress, मेरे पैसे खर्च मत करवाओ प्लीज़। तो वही मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। तो WordPress में आप लोग WordPress डाउनलोड लिखेंगे तो WordPress डॉट ओ आर जी का लिंक आएगा, ठीक है। अब एक चीज़ मैं आप लोगों को बताता हूँ, ये WordPress डॉट ओ आर जी होना चाहिए, डॉट कॉम नहीं होना चाहिए, ध्यान रखना। तो ये WordPress डॉट कॉम क्या होता है, अब यहाँ पर मैं बताता हूँ WordPress डॉट कॉम और WordPress डॉट ओ आर जी में डिफरेंस। WordPress डॉट कॉम क्या होता है कि आप एक वेबसाइट बना सकते हो और ये आपको होस्टिंग भी देते हैं और आपकी वेबसाइट को जिस तरह से दिखती है Harry dot WordPress dot com. और जैसे मान लो मैं यहाँ पर देखता हूँ live dot WordPress dot com, I am just guessing किसी का लाइव नाम का ब्लॉग होगा, किसी ने बना रखा है लाइव नाम का ब्लॉग। अब मान लो किसी ने Rohan dot WordPress dot com बना रखा है, क्या नहीं बना रखा है? किसी ने क्या Sam dot WordPress dot com बना रखा है? हाँ बना रखा है, किसी ने नहीं बना रखा है, डजेंट एग्जिस्ट। तो यहाँ पर इस तरह से लोगों ने बना रखे होंगे ऑलरेडी। जैसे मान लो मैं Harry dot WordPress dot com तो बना ही रखा होगा किसी ना किसी ने, जैसे तक मुझे लगता है। नहीं बना रखा हो तो वो अलग बात है। ओके, तो यहाँ पर क्या है बेसिकली आप लोगों को एक वेबसाइट आप बना सकते हो और एड्स जो हैं वो WordPress वाले चलाते हैं, ठीक है, अपने। तो यहाँ पर क्या होता है, एक तो आपके हाथ में ज़्यादा कस्टमाइजेशन नहीं होता है और उसी के साथ साथ ये पेड है। देखो यहाँ पर प्लान्स एंड प्राइसिंग लिख कर आ रहा है, ये कह रहे हैं कि आप फ्री में स्टार्ट कर सकते हो लेकिन ऐड आएंगे आपकी वेबसाइट में। और यहाँ पर देखो लिखा हुआ है build a unique site with advance design tools, ये ये मतलब बता रहे हैं कि आपको ये ये चीज़ें मिलेंगी। तो यार मैं ये बोलता हूँ कि ये चीज़ें आप लोग ना ही करो। अब देखो यहाँ पर ही कंपेयर कर रहे हैं सारे प्लान्स को, कह रहे हैं फ्री जो है हमारा प्लान उसमें ये ये चीज़ मिलती है आप लोगों को। तो यहाँ पर देखो मैंने ऐड सर्च किया तो देखो remove WordPress dot com ads यहाँ पर लिख कर आ गया है। फ्री में आप रिमूव नहीं कर सकते, फ्री में आप लोग रिमूव नहीं कर सकते। देखो ये लोग अपने एड्स चलाएंगे तो आपका क्या फ़ायदा रहेगा ब्लॉग बनाने का अगर ऐड ये लोग चला के पैसे कमा लेंगे तो। तो ये उन लोगों के लिए है जिनको बिल्कुल भी मेहनत नहीं करनी है और सिंपली एक ब्लॉग चाहिए। कभी-कभी हो सकता है आपको चाहिए यार कुछ मुझे इंटरनेट पर रखने के लिए चाहिए बस, और मुझे किसी चीज़ से कोई मतलब नहीं है, तब आप लोग ये यूज़ कर सकते हो। लेकिन नॉट रिकमेंडेड आप लोगों के लिए। आप लोगों को ब्लॉगिंग करनी है, बहुत सारे पैसे कमाने और अपनी वेबसाइट को बहुत ज़्यादा आगे लेकर जाना है तो इसको बंद कर दो और आ जाओ मेरे साथ WordPress डॉट ओ आर जी में, ठीक है। WordPress डॉट कॉम आपके लिए नहीं है, WordPress डॉट ओ आर जी आपके लिए है। अगर आप लोग WordPress पे अपना एक बहुत ही सीरियस ब्लॉग बनाना चाहते हैं तो सिंपली डाउनलोड करें यहाँ पर WordPress को और सिंगल क्लिक में डाउनलोड हो गया ये, कोई ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ी। और मेरी इंटरनेट स्पीड भी बहुत बढ़िया है तो ये डाउनलोड हो जाएगा। चार सेकेंड, कम ऑन, चार सेकेंड हो गए, कोई बात नहीं, होने दो उसको डाउनलोड, ठीक है। तो ये एक बार डाउनलोड हो जाएगा जैसे ही मेरा, तब मैं क्या करूँगा, इसको एक्सट्रैक्ट कर लूँगा। तो राइट क्लिक, आई होप कि ये डाउनलोड हो चुका है। चलो यार डाउनलोड हो गया है। राइट क्लिक करते हैं इस पर WordPress पे और करते हैं यहाँ पर एक्सट्रैक्ट हेयर। तो एक्सट्रैक्ट हेयर कर दिया मैंने, तो ये WordPress नाम से एक्सट्रैक्ट हो गया यहाँ पर। इतनी पॉइंट तक आप लोगों को मैंने कोई ऐसा काम नहीं करवाया है जिसमें आपको दिक्कत हो। मैंने डाउनलोड करवाया XAMPP, इंस्टॉल करवाया XAMPP, डाउनलोड करवाया WordPress, इंस्टॉल करवाया WordPress।
अब आपको क्या करना है, बहुत ध्यान से सुनना ये स्टेप, थोड़ी सी क्रिटिकल लग सकती है अगर आप लोग कोडिंग वोडिंग ज़्यादा नहीं करते हैं या फिर एक बिगिनर हैं तो। कॉपी करना है इस WordPress को और कॉपी करने के बाद लोकल डिस्क सी के अंदर आना और लोकल डिस्क सी में देखो मेरे क्या क्या चीज़ें पड़ी हुई हैं यहाँ पर, प्रोग्राम फाइल्स, ये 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 सब पड़ा हुआ। देखो एक XAMPP नाम का फोल्डर बना है, बना है कि नहीं बना है? और ये XAMPP नाम का फोल्डर जब मैंने खोला तो तमाम फाइल्स मेरे सामने आ गई। मैं कहूँगा इन फाइल से आपको कोई लेना देना है ही नहीं, आपको अपना एक एच टी डॉक्स नाम का फोल्डर खोजना है। और यहाँ पर मैं इसको बार बार बता रहा हूँ, H T docs, H T docs, H T docs, कोई और फोल्डर मत खोलना, एच टी डॉक्स ही खोलना। यहाँ पर रखने की गलती मत करना, एच टी डॉक्स में ही रखना। एच टी डॉक्स में कुछ फोल्डर ऑलरेडी रहेंगे और यहाँ पर मेरे कुछ एक्स्ट्रा फोल्डर्स हैं जो कि आपके नहीं होंगे क्योंकि मैंने ये वेबसाइट्स बना रखी हैं, आपने हो सकता है नहीं बना रखी हो। आपको यहाँ पर सिंपली क्या करना है, वो जो WordPress हमने कॉपी किया था, कंट्रोल we करके आप लोगों को यहाँ पर वो WordPress फोल्डर पेस्ट कर देना है। अब मैं आप लोगों को यहाँ पर थोड़ा सा ये बताता हूँ कि ये फोल्डर है क्या चीज़। WordPress आपने यहाँ पर डाला, क्यों डाला? देखो एच टी डॉक्स क्या होता है, एक फोल्डर होता है। अब देखो मैंने बोला XAMPP क्या होता है, XAMPP एक तरह से आपकी होस्टिंग है, एक फर्जी होस्टिंग जो कि आपके कंप्यूटर में बैठी हुई है और आपके पैसे बचाने के लिए वो आपके कंप्यूटर में बैठी हुई है और ये वेबसाइट सिर्फ आपको दिखेगी, किसी और को नहीं दिखेगी, इस बात का भी ध्यान रखना। अगर आपने इंटरनेट पर खरीदी होस्टिंग तो एक फ़ायदा ये होगा कि आप लाइव डेवलपमेंट कर सकते हो, दस लोग एक साथ कर सकते हैं डेवलपमेंट। लेकिन मुझे नहीं लगता यार अगर आप लोग एक बिगिनर हो तो दस लोग करेंगे एक ही वेबसाइट पर डेवलपमेंट। सबसे पहले आप खुद सीखना चाहोगे ऑब्वियसली। तो यहाँ पर इसीलिए XAMPP इंस्टॉल किया। XAMPP के एच टी डॉक्स फोल्डर के अंदर क्या होता है, एच टी डॉक्स फोल्डर के अंदर डिफरेंट साइट्स होती हैं। जैसे क्रड मेरी एक साइट है, सी डब्ल्यू एच यानी कि CodeWithHarry का शॉर्ट फॉर्म, ये मेरी एक वेबसाइट है, ये मेरी एक वेबसाइट है। इसी के साथ साथ यहाँ पर कुछ बाय डिफ़ॉल्ट भी फाइल्स होती हैं इसमें, लेकिन यहाँ पर जो भी वेबसाइट मुझे बनानी पड़ती है एक फोल्डर के तौर पे बनती है वो। तो WordPress भी मेरी एक वेबसाइट ही है। WordPress यहाँ पर क्या है, अभी के लिए एक पी एच पी वेबसाइट ही है जिसके अंदर कुछ स्मार्ट कोड लिखा हुआ है जो कि मुझे मदद करेगा मेरा ब्लॉग सेटअप करने के लिए। तो मुझे करना क्या है, अभी अपने XAMPP में आना है। और ये कैसे खोला था मैंने, यहाँ पर XAMPP सर्च करके XAMPP कंट्रोल पैनल मैंने ऐसे करके खोला था। स्टार्ट पे क्लिक किया, अपाचे स्टार्ट हो जाएगा मेरा, देखो ग्रीन पड़ गया ये। माई सीक्वल पे क्लिक किया मैंने, ये स्टार्ट हो गया, देखो ग्रीन पड़ गया ये। और ये काम करते ही आपका अपाचे भी चालू है, आपका माई सीक्वल भी चालू है। माई सीक्वल क्या होता है, आपका डेटाबेस होता है जो कि सारा का सारा जो आपकी WordPress साइट का डेटा है वो स्टोर करता है। अपाचे एक वेब सर्वर है, जैसे कि आपकी होस्टिंग सर्वर होता है, तो एक तरह से होस्टिंग को मिमिक कर रहा है ये अपाचे। ज़्यादा इसके बारे में और हमें सीखना नहीं है अभी, क्योंकि हम अभी फोकस हैं WordPress के ऊपर, हमें अपनी वेबसाइट जल्दी से जल्दी लाइव चाहिए। तो चलो मेरे साथ ब्राउज़र के अंदर, और आप लोगों को यहाँ क्या करना है, ये सारे के सारे लिंक्स मैं बंद कर देता हूँ और जो गूगल क्रोम की टैब है वो बहुत ज़्यादा रैम खा जाती है, इसलिए मैं बंद कर देता हूँ। यहाँ पर आप लोगों को सिंपली लिखना है लोकल होस्ट स्लैश WordPress, ठीक है, local host slash WordPress, I repeat local host slash WordPress. और आप जैसे ही लोकल होस्ट स्लैश WordPress लिखेंगे तो क्या होगा, ये जो वेबसाइट है आपकी ये खुल जाएगी। ये कोड कहाँ से आया, ये कोड मैंने डाउनलोड किया WordPress dot O R G से। ये WordPress dot O R G का कोड है और ये मैंने क्या किया, अपने ब्राउज़र में सिंपली खोल लिया और ये इसने खुद रीडायरेक्ट किया या ऑटोमेटिकली ऐड हुआ। मैंने लोकल होस्ट स्लैश WordPress खोला था, अभी तक यहाँ पर आप लोगों को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ बताऊंगा जो कि आप लोगों को बहुत ध्यान से देखनी है, वो है WordPress नाम का एक डेटाबेस बनाना। और डेटाबेस बड़े आराम से बनता है। आप लोगों ने क्या करना है, यहाँ पर जाना है, लोकल होस्ट लिखना है, slash P H P my admin लिखना है। और आप लोग ध्यान रखना कि ये दोनों आपके स्टार्ट होने चाहिए, ऐसा नहीं हो कि ये बंद हो, स्टार्ट स्टार्ट दोनों होने चाहिए, अपाचे भी स्टार्ट होना चाहिए, माई सीक्वल भी स्टार्ट होना चाहिए, तभी ये काम करेगा। ठीक है, अब आपको क्या करना है, डेटाबेसेस पे क्लिक करना है, इनको इग्नोर करना। ये मेरे डेटाबेसेस हैं जो कि मैंने बनाए, आपके नहीं आएंगे इनमें से बहुत सारे डेटाबेस। आपने सिंपली क्या करना है, यहाँ पे WordPress लिख देना है, WordPress, ठीक है, ये लिख देना, किसी चीज़ को टच मत करना, क्रिएट पे क्लिक कर देना, WordPress क्रिएट, ठीक है, बस इतना करना है आप लोगों को। जो जो मैंने स्टेप करी अभी बस उतना करना है और इसको बंद कर देना है। फिर इसको ज़्यादा टच नहीं करेंगे हम लोग, इसको WordPress खुद ऑटोमेटिकली मैनेज करेगा, इसको बंद कर देना आप लोग, ठीक है। मैंने सिर्फ WordPress नाम का एक डेटाबेस बनाया और मैंने कुछ नहीं किया है, ठीक है। अब मैं आऊँगा यहाँ पर इंग्लिश में, उसके बाद मैं कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा और यहाँ पर देखो ये क्या बोल रहा है, ये कह रहा है वेलकम टू WordPress, आपका स्वागत है WordPress में, हमें कुछ जानकारी चाहिए, चलो हमें वो जानकारी दे दो, लेट्स गो पे क्लिक करना। अब ये कह रहा है वो कौन सा डेटाबेस है जो कि आप यूज़ करना चाहते हो जहां पर मैं सारी फाइल्स रखूं। WordPress आपसे कह रहा है, कह रहा है कि भाई मैं कुछ फाइल्स स्टोर करूंगा डेटाबेस में जब मैं आपकी वेबसाइट बनवाऊंगा तो, तो वो सारी फाइल्स मैं कहाँ स्टोर करूं। तो आप कह रहे हैं WordPress नाम का एक डेटाबेस मैंने तैयार कर दिया है बनाकर, तुम वहां पर रख देना सारी फाइल्स। WordPress कहेगा अच्छा ठीक है भाई। अब यहाँ पर यूज़र नेम में आपको लिखना है रूट। अब कहोगे ये रूट क्या है? देखो जब आप XAMPP इंस्टॉल करते हो तो आपका यूज़र नेम होता है रूट, पासवर्ड होता है blank. I repeat, user name होता है रूट, पासवर्ड होता है ब्लैंक। जब आप XAMPP इंस्टॉल करते हो तो, तो पासवर्ड मैंने ब्लैंक कर दिया। अब जब आप होस्टिंग में जाओगे आगे तो वहाँ पर ये यूज़र नेम और पासवर्ड कुछ और होगा। इनफैक्ट हो सकता है आपको ये सेटअप करने की ज़रूरत ही ना पड़े और आपको डायरेक्टली WordPress जो है ऑटोमेटिकली आपको डायरेक्टली उसका एडमिन पैनल ही मिल जाए। मैं किस बारे में बात कर रहा हूँ आगे आपको पता चल जाएगा, लेकिन अभी के लिए आपको इसमें WordPress रूट और ब्लैंक लिखना है। फिर उसके बाद ये कह रहा है डेटाबेस का होस्ट क्या है, यानी कि वो वेबसाइट कौन सी है जहां पर आपकी होस्टिंग है। और वो वेबसाइट तो लोकल होस्ट है, यानी कि मैंने तो होस्टिंग ली ही नहीं है, मैंने तो XAMPP इंस्टॉल किया है। तो ये बताने के लिए आपने यहाँ पर लोकल होस्ट लिख देना है और बाकी चीज़ों को ऐसे ही रहने दो। डब्ल्यू पी अंडरस्कोर से ये अपनी टेबल्स, टेबल्स में पहले लगा देगा डब्ल्यू पी अंडरस्कोर, और ये चीज़ इंपॉर्टेंट बिल्कुल नहीं है, छोड़ दो इसको, बिल्कुल इसके बारे में मत सोचो। सबमिट, सबमिट कर दो। ये कह रहा है कि ऑल राइट स्पार्की, काम हो गया है सारा, चालू करेंगे इंस्टॉलेशन। हाँ भाई करते हैं चालू, रन द इंस्टॉलेशन. अब ये कह रहा है कि भाई चलो इंस्टॉलेशन तो हो जाएगा, लेकिन ज़रा सा कुछ बताओ हमको कि क्या पासवर्ड वगैरह मतलब रखना चाहते हो अपनी वेबसाइट का।
क्योंकि जब ये वेबसाइट बन जाएगी तब इसमें एडिटिंग कौन करेगा, इसमें एडिटिंग आप करेंगे। तो आपको पहचानने के लिए ये आपसे एक यूज़र नेम और पासवर्ड मांग रहा है और इस यूज़र नेम और पासवर्ड की मदद से बाद में आप लॉगिन करके WordPress की वेबसाइट के कंटेंट को चेंज कर पाएंगे। तो मैं यूज़र नेम को जब भी मैं अपनी टेस्ट वेबसाइट्स बनाता हूँ तो मैं, मैंने एक रूल बना रखा है कि मैं यूज़र नेम को एडमिन और पासवर्ड को एडमिन ही बनाऊंगा। लेकिन एक बात आपको बता दूं, कभी भी एडमिन एडमिन यूज़ मत करना अपनी वेबसाइट में, आपकी वेबसाइट हैक हो जाएगी। मैं कर रहा हूँ क्योंकि मैं आपको सिखा रहा हूँ और ये वेबसाइट मेरे लोकल होस्ट में है, इसलिए मैं चीज़ें सिंपल रखना चाहता हूँ, क्योंकि अगर कोई पासवर्ड अगर भूलेगा तो वो मैं ही भूलूंगा। तो मैं कोई भी स्ट्रॉन्ग पासवर्ड यहाँ पर चूज़ नहीं करूँगा। लेकिन अगर आपकी वेबसाइट थोड़ी सी भी सीरियस है और आप लोग चाहते हैं वो हैक ना हो, तो आप लोगों को यहाँ पर जो पासवर्ड है वो बहुत अच्छा रखना पड़ेगा। अब मैं यहाँ पर मान लो एक कोडिंग ब्लॉग बना रहा हूँ, तो मैं अपनी वेबसाइट का कुछ भी नाम चूज़ कर लूँगा। मैं रख दूंगा यहाँ पर कोड, कोड स्मैशर्स रख देता हूँ इस वेबसाइट का नाम। तो मैंने इस वेबसाइट का नाम रख दिया कोड स्मैशर्स, ठीक है। तो कोड स्मैशर्स नाम से एक वेबसाइट मैं बना रहा हूँ। Admin admin confirm use of weak password. तो WordPress आपसे कह रहा है कि देखो भाई ऐसा है कि तुम्हारा ये जो पासवर्ड है वो इतना वीक है कि तुम्हारी वेबसाइट हैक हो सकती है, क्या तुम्हें ये मंजूर है? कंफर्म करो इस बात को। कंफर्म करूंगा क्योंकि मैं अभी लोकल होस्ट में हूँ, मेरी वेबसाइट तो कोई यूज़ ही नहीं कर सकता, ये वेबसाइट तो लोकल होस्ट में है। मैं जब होस्टिंग में जाऊँगा तब मैं एक अच्छा पासवर्ड चूज़ कर लूँगा। इसके बाद ये कह रहा है कि भाई कोई ईमेल बताओ, तो मैं यहाँ पर, अ, ईमेल दे देता हूँ CodeWithHarry dot com, Harry at the rate code with Harry dot com, मैं यहाँ पर दे देता हूँ ईमेल एड्रेस, ठीक है। सर्च इंजन विजिबिलिटी, ये देखो यहाँ पर ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको छेड़ना मत। अगर आपने इसको टिक कर दिया तो आपकी वेबसाइट गूगल सर्च में नहीं आएगी, ठीक है। कुछ ऐसा समझ लो, किसी भी सर्च इंजन में नहीं आएगी। यहाँ पर देखो लिखा है discourage search engine from indexing this site, जो कि हम नहीं करना चाहते। ऑब्वियसली हम चाहते हैं यार हमारा ट्रैफिक आए गूगल से, ऑर्गेनिक ट्रैफिक बढ़े हमारी वेबसाइट पर और हम पैसे कमाएं। ऑब्वियसली इंस्टॉल WordPress पे क्लिक करना इसके बाद और WordPress इंस्टॉल होना स्टार्ट हो जाएगा। ओके, तो मैंने यहाँ पर सारी डिटेल डाल के इंस्टॉल WordPress पे क्लिक कर दिया है और यहाँ पर कह रहा है कि देखो भाई आपका WordPress इंस्टॉल हो चुका है। देखो कितनी जल्दी इंस्टॉल हुआ WordPress, देखा आप लोगों ने कितनी जल्दी इंस्टॉल हुआ। तो मैं इस पासवर्ड को भी सेव कर देता हूँ एडमिन एडमिन को, और अब लॉगिन करते हैं। तो यहाँ पर एडमिन एडमिन बाय डिफॉल्ट, क्योंकि मैंने सेव किया पासवर्ड यहाँ पर आ रहा है। रिमेंबर मी भी कर दूंगा, ये मेरा ही तो कंप्यूटर है यार, क्योंकि ये कंप्यूटर तो किसी और का है नहीं। लॉगिन करता हूँ मैं, आ गया इस डैशबोर्ड पर। अब मैं आप लोगों को एक बात बहुत ईमानदारी से बताता हूँ। एक टाइम पर क्या हुआ था कि जब मैंने WordPress सीखना स्टार्ट किया था कुछ सालों पहले, तब ये ये डैशबोर्ड से मैं डर गया था। मुझे लगता था यार नहीं मुझसे नहीं हो पाएगा, और मैं कहीं पे भी जाता था सीखने के लिए तो लोग ना इसको बड़े आराम से यूज़ करते थे और बताते नहीं थे क्या चीज़ क्या है। तो मैं आप लोगों को बताऊंगा कि क्या चीज़ क्या है और कितनी चीज़ों को आपको इसमें से समझना है और कितनी चीज़ें आप लोगों को टाइम के ऊपर छोड़ देनी है, यानी कि टाइम के साथ आप खुद सीख जाओगे, तो आप लोगों को टेंशन नहीं लेनी है, ठीक है, उस चीज़ की। सबसे पहली चीज़ आप लोगों को जो ध्यान में रखनी है वो ये रखनी है कि आपकी वेबसाइट जो है वो खड़ी हो चुकी है, यानी कि आपकी वेबसाइट तैयार हो चुकी है। आपको इतनी जल्दी, यही कमाल है WordPress का। देखो आप यहाँ कोड स्मैशर्स पे क्लिक करो, ये विजिट साइट पे क्लिक करो और इसको नई टैब में खोलने के लिए right click open in new tab कर लो, नहीं तो आप लोग क्या करो कि इसको जो बीच वाला माउस व्हील होता है ना उसको दबाओगे तो भी नई टैब में खुलेगी, कैसे भी कर लो आप। तो ये देखो यहाँ पर एक बड़ी घटिया सी वेबसाइट जो कि अजीब सी दिख रही है, जस्ट अनदर WordPress साइट, जो कि मुझे अच्छी भी नहीं लग रही है अभी टू बी ऑनेस्ट, ये यहाँ पर आ गई है, ठीक है। तो ये वेबसाइट तो हमें नहीं चाहिए, अच्छी नहीं है ये वेबसाइट। लेकिन हाँ एक चीज़ मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि ये ब्लॉग आपका तैयार हो चुका है। अब आप कहोगे यार ये ब्लॉग तो अच्छा लग नहीं रहा है, लेकिन हाँ ये ब्लॉग तैयार हो चुका है, ये एक ब्लॉग है। यहाँ पर आप क्या कर सकते हो, एक ब्लॉग में क्या होता है, ब्लॉग में आप पोस्ट लिखते हो। अगर कोई भी WordPress का एक ब्लॉग बना रहा है और वो बहुत सारी कंटेंट को लिखकर पैसे कमाना चाहता है तो ऑब्वियसली वो एक चीज़ करेगा, क्या करेगा वो, वो पोस्ट लिखेगा। तो यहाँ पर देखो नेक्स्ट स्टेप में ये कह रहा है write your first blog post. ये मैं कहूँगा भूल जाओ पूरा डैशबोर्ड, जो मैं बोल रहा हूँ वो आप लोग देखो। आप लोग यहाँ पोस्ट्स में आओ और यहाँ पर ऑल पोस्ट में क्लिक करो। अब आप लोग कहोगे कि यार ये बड़ा ओवरवेलमिंग सा लग रहा है डैशबोर्ड, बिल्कुल कुछ समझ नहीं आ रहा है। मुझे भी लगा था जब मैंने पहली बार सीखा था WordPress टू बी ऑनेस्ट। लेकिन यहाँ पर अभी सिर्फ पोस्ट को देखो, चिड़िया की आंख को देखो अर्जुन की तरह, बाकी चीज़ें मत देखो, सिर्फ पोस्ट को देखो, ठीक है। आप अर्जुन हो, चिड़िया की आंख देखो सिर्फ, और यहाँ पर हम जो है मारेंगे चिड़िया की आंख में, ठीक है। तो देखो यहाँ पर posts all new, hello world एक बाय डिफॉल्ट पोस्ट है, मैं ऐड न्यू पे क्लिक करूंगा। मैं कहूँगा मैं एक नया पोस्ट ऐड करना चाहता हूँ। ये कह रहा है वेलकम टू ब्लॉग एडिटर, ऐसे ऐसे आप एडिट कर सकते हो। मैं कहूँगा धन्यवाद, गेट स्टार्टेड। मैं यहाँ पर मान लो एक लिखने वाला हूँ पोस्ट पाइथन प्रोग्रामिंग के ऊपर, ठीक है। और मैं पाइथन प्रोग्रामिंग का जो कंटेंट है उसको इंटरनेट से लेकर आऊँगा। तो पाइथन प्रोग्रामिंग मान लो मैं यहाँ से लेकर आ रहा हूँ, कुछ मुझे एक ऐसी चीज़ चाहिए जो कि मुझे बताए यार, डॉक्यूमेंटेशन पे जाऊँगा, मुझे थोड़ा कंटेंट चाहिए यार, कोई ऐसी जगह पर मुझे लेकर जाओ जहाँ पर मुझे कंटेंट मिले। हाँ यहाँ पर कॉपी किया मैंने इसको, और एक चीज़ देखना, जब मैं पेस्ट करूँगा यहाँ पर कंटेंट तो ये देखो ये इस तरह से पेस्ट हो गया, बिल्कुल उसी फॉर्मेट में पेस्ट हुआ जिस फॉर्मेट में मैंने कॉपी किया था। देखो ये जो लिंक है ये इंटैक्ट है, फॉन्ट इसका सब कुछ इंटैक्ट रहेगा। और यहाँ पर आप लोग एक चीज़ और देखो कि अगर मैं इमेज मान लो इंसर्ट करना चाहता हूँ यहाँ पर, तो वो भी मैं कर सकता हूँ। तो देखो यहाँ पर बहुत सारे ब्लॉक्स आ गए हैं, और अगर मान लो मैं इस तरह से इसको डुप्लीकेट करना चाहता हूँ तो मैं डुप्लीकेट भी कर सकता हूँ, इंसर्ट आफ्टर कर सकता हूँ, इंसर्ट बिफोर कर सकता हूँ। एक टिपिकल पोस्ट में क्या होता है, जनरली एक टेक्स्ट होता है, कुछ लिंक्स होते हैं, आप कोई कोई चीज़ें बोल्ड इटैलिक अंडरलाइन करना चाहोगे, जैसे मान लो मैं पाइथन एलिगेंट सिंटेक्स को बोल्ड करना चाहता हूँ तो मैं बड़े आराम से ऐसे बोल्ड कर सकता हूँ। मान लो मैं किसी चीज़ को सेंटर अलाइन करना चाहता हूँ, मान लो मैं सिर्फ एक पैरा को सेंटर अलाइन करना चाहता हूँ तो यहाँ से मैं अलाइनमेंट चेंज कर सकता हूँ। हालांकि ये अच्छा नहीं लग रहा है, मैं इसको वापस से लेफ्ट अलाइन कर दूंगा।
सिमिलरली अगर आप इसको इटैलिक करना चाहते हैं इटैलिक कर सकते हैं। मान लो आप डायनामिक टाइपिंग को एक लिंक देना चाहते हैं जिसमें आप डालना चाहते हैं W W W dot dynamic title dot com, मान लो जस्ट एज्यूम it, और ओपन करना चाहते हैं इसको नए टैब में तो ऐसे कर दो। तो देखो कितना आसान हो गया आप लोगों के लिए। तो डायनामिक टाइपिंग पर एक लिंक आ गया है, मैंने यहाँ पर लिंक लगाया कि नहीं मुझे देखना है, मैंने नहीं लगाया link. H T T P S मान लो dynamic typing dot com, enter, ठीक है, आ गया, देखो लिंक आ गया। अब कोई भी डायनामिक टाइपिंग पे क्लिक करेगा तो डायनामिक टाइपिंग खुलेगा नए टैब में, ठीक है। तो मैं इसको पब्लिश जब तक नहीं करूंगा तब तक ये पोस्ट पब्लिश नहीं होगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पर पब्लिश पे क्लिक करता हूँ और पब्लिश पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर ये पोस्ट मेरा पब्लिश हो गया है। पोस्ट क्या है, बिल्कुल उसी तरह पोस्ट है जिस तरह फेसबुक पे आप पोस्ट करते हो, जिस तरह ट्विटर पे पोस्ट करते हो, इंस्टाग्राम पे भी करते हो, आजकल तो लोग टिकटॉक पे भी करने लग गए हैं। तो रिलोड करो आप लोग और यहाँ पर पोस्ट आपने कर दिया है अपना मामला। और ये देखो यहाँ पर आपका, इसको आप खोल के बड़ा करके भी पढ़ सकते हो, कोई भी इंसान यहाँ पर आपको रिप्लाई कर सकता है, हे नाइस पोस्ट करके। ये सारा ऑटोमेटिकली कॉन्फ़िगर्ड है। देखो यहाँ पर नाइस पोस्ट करके जितने बजे उसने किया था ये सब कुछ आ गया है। और बड़े आराम से आप लोग जो है यहाँ पर कमेंटिंग करवा सकते हो, कंटेंट को चेंज कर सकते हो, उसी के साथ साथ एक फीचर्ड इमेज लगा सकते हो। अब आपको फीचर्ड इमेज क्या होता है, तो देखो यहाँ पर ये पोस्ट है, इस पर मैं इस तरह से करूँगा और यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि मैं चेंज कर सकता हूँ। जैसे कि जैसे कि यहाँ पर देखो ऊपर लिखी हुई है बहुत सारी चीज़ें, विजिबिलिटी, पब्लिश कब करना है इसको। अगर मैं यहाँ पर स्टेटस एंड विजिबिलिटी में जाऊँ और इसको पब्लिश कब करना है, एक डेट चुन लूँ फ्यूचर की, तो फ्यूचर की डेट में पब्लिश हो जाएगा, ठीक है। तो मैं अभी सिर्फ आपको पोस्ट के बारे में बता रहा हूँ, मैंने आपको बताया ही नहीं है मेन्यू के बारे में, उस पर पीछे चल के आपको बताऊंगा। अभी मैं सिर्फ आपको ये बता रहा हूँ कि कैसे कंटेंट ऐड करना है बहुत सारा। ज़रा सोचो, अगर मैं इस ब्लॉग को ऐसे ही छोड़ दूँ और इसमें कंटेंट लिखता रहूँ तो भी मेरे हिसाब से ये एक ठीक ठाक ब्लॉग है, इसको लोग यूज़ कर पाएंगे, ठीक है। तो आराम से बहुत सारे पोस्ट इसमें आ सकते हैं। हालांकि ये अच्छा नहीं दिख रहा है हमें मालूम है, लेकिन और ये जस्ट अनदर WordPress Site ये भी हटाना है हमको, सैम्पल पेज हटाना है, ये सब चीज़ें हटाना है, बट अभी के लिए हम इसमें कंटेंट ऐड कर पा रहे हैं। तो मैं जो कंटेंट स्पेसिफिक चीज़ें हैं वो आपको पहले बता रहा हूँ। विजिबिलिटी आप शेड्यूल कर सकते हो, पब्लिश कब करना है ये सब लिख सकते हो, विजिबिलिटी इसकी प्राइवेट कर सकते हो, वो सब काम आप कर सकते हो कि यार ये विजिबिलिटी सिर्फ मुझे दिखे, ये पोस्ट में कुछ गलत लिख दिया मैंने, मुझे नहीं लिखना चाहिए था, मैं इसको प्राइवेट कर सकता हूँ फ्यूचर में। परमा लिंक, इसके यूआरएल का स्लग क्या आप रखना चाहते हो, मान लो पाइथन प्रोग्रामिंग बाय हैरी रखना चाहता हूँ मैं अगर इसको, तो ये जो यूआरएल है इसका, जहाँ पर जैसे मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ तो अभी यहाँ पर पाइथन प्रोग्रामिंग लिख कर आ रहा है, बाद में क्या लिख कर आएगा पाइथन प्रोग्रामिंग बाय हैरी। तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, अगर मैंने इसको अपडेट किया यहाँ पर और मैं कोड स्मैशर्स के होम पे गया और मैंने इसको वापस से खोला तो यहाँ पर देखो पाइथन प्रोग्रामिंग बाय हैरी लिख कर आ रहा है। तो यूआरएल में हमें चेंज करना है अगर, तो हम इस तरह से कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पर कैटेगरीज, कैटेगरीज क्या होता है, कैटेगरीज वही होता है जो कि शब्द बता रहा है। कैटेगरी का मतलब क्या होता है कि एक कैटेगरी में आप इसको डाल सकते हो। आपको कि क्या बोल रहे हो ये, देखो मान लो आप पाइथन के पोस्ट लिख रहे हो, ठीक है, पाइथन से रिलेटेड बहुत सारे पोस्ट आपने लिखे, आपने जावा से रिलेटेड भी पोस्ट लिखे, फिर आपने किसी और प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के जैसे पीएचपी वगैरह से रिलेटेड पोस्ट लिखे। अब मान लो आप at the same time SEO के बारे में भी बताते हो, एसईओ के बारे में आपने पोस्ट लिखे, तो आपने अलग अलग तरह की ऑडियंस के लिए एक तरह से पोस्ट लिख दिए, तो आप उसको कैटेगरी में डालना चाहते हो कि भाई जिसको पाइथन सीखना है इस कैटेगरी में आओ, जिसको एसईओ सीखना है और प्रोग्रामिंग से कोई मतलब नहीं है वो इस कैटेगरी में आ जाओ, और जिसको मान लो कोई और काम करने है वो इस कैटेगरी में आ जाओ। तो बाय डिफ़ॉल्ट क्या होता है, ये अनकैटेगराइज्ड होता है। तो मैं एक नई कैटेगरी बनाऊंगा यहाँ पर और इसका नाम रखूंगा पाइथन, और इसकी पेरेंट कैटेगरी कुछ नहीं होगी, और ऐड न्यू कैटेगरी कर दूंगा और इसको अनकैटेगराइज से हटा दूंगा। तो अब मेरा ये पोस्ट पाइथन कैटेगरी के अंदर आ चुका है, ठीक है। सुनते रहना मेरी बात को, वापस से लेके जाऊंगा अभी WordPress के डैशबोर्ड पे, वहाँ पर बताऊंगा और चीज़ें भी। अभी के लिए सिर्फ पोस्ट बता रहा हूँ, एक चीज़ पे फोकस कर रहा हूँ एक एक करके। पोस्ट में और क्या होता है, इसको बंद कर देते हैं कैटेगरीज को। टैग्स होता है, टैग्स क्या है, आप यहाँ पर टैग ऐड कर सकते हो पाइथन प्रोग्रामिंग और सिमिलरली पाइथन लर्न पाइथन। तो इससे क्या होगा कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन में काम आएंगे ये टैग आप लोग डाल सकते हो यहाँ पर। टैग का मतलब कि ये जो टैग्स हैं ये लिंक हो जाएंगे आपके पोस्ट से, यानी कि कोई भी सर्च करे अगर ये तो ये आए, तो एक तरह से टैग्स आप लोग डाल दो यहाँ पर। फीचर्ड इमेज, ये मेरा फेवरेट है। फीचर्ड इमेज में क्या होता है कि आप यहाँ पर एक इमेज फीचर कर सकते हो, जहाँ पर आपको वाइट दिख रहा है वहाँ पर अगर एक इमेज आ जाए पाइथन की तो कितना मजा आएगा, ये पोस्ट कितना अच्छा लगेगा, मजा ही आ जाएगा, है ना। हाँ, सेट फीचर्ड इमेज करता हूँ, सेलेक्ट फाइल्स करके या तो कोई फाइल अपनी ले लूँ मैं, या तो कोई फाइल डाउनलोड करके ले लूँ, ये बेस्ट ऑप्शन रहेगा आप लोगों के लिए। या फिर मीडिया लाइब्रेरी में आके अगर कोई इमेजेस हैं आपकी यहाँ पर ऑलरेडी आपने कभी कर रखी हो इंपोर्ट, तो उनमें से सेलेक्ट कर लो। मैंने कोई इंपोर्ट नहीं कर रखी है तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर फाइल को अपलोड ही करूँगा। तो मैं देख रहा हूँ कि क्या मेरे पास कोई फाइल है जिसको मैं इस्तेमाल कर सकता हूँ। तो यहाँ पर क्या था कि एक इमेज था मेरा बड़ा घटिया सा, वो मैं इस्तेमाल कर रहा हूँ, फीचर्ड इमेज लगा रहा हूँ। और हाँ यार, आप अच्छा सा इमेज लगा लेना कोई, मैंने ये लगाया, आप कोई अच्छा सा इमेज लगा लेना। मैं एक काम करता हूँ, इसको रिप्लेस ही कर देता हूँ यार। तो मैं इंटरनेट से कोई इमेज यहाँ पर लेकर आता हूँ, मैं यहाँ पर डाउनलोड करता हूँ एक इमेज, पाइथन इमेज। आप लोग बहुत सारे रिसोर्सेज यूज़ कर सकते हो, पेक्सेल्स डॉट कॉम यूज़ कर सकते हो, पेक्सेल्स डॉट कॉम, और पेक्सेल्स डॉट कॉम पर आपको इमेज मिल जाएंगे। मान लो मैंने कोडिंग लिखा यहाँ पर, तो मैं ये वाली उठाऊंगा सीधे से, इसको यहाँ पर डाउनलोड करूँगा मीडियम साइज़ की, ज़्यादा बड़ा साइज़ भी डाउनलोड मत करना वरना दिक्कत आ जाएगी। और ये मेरा आ चुका है डाउनलोड्स न्यू में, सेलेक्ट फाइल्स करूँगा, उसी के साथ साथ डाउनलोड्स न्यू में जाऊँगा और यहाँ पर देखो मेरी ये इमेज आ चुकी है और ये इमेज मैंने सेलेक्ट कर ली है। अब मैं क्या करूँगा, इसको सेट कर दूंगा as a featured image. Update पे क्लिक करूँगा और देखना यहाँ पर क्या होगा।
मैं रिलोड करूँगा जब इस पेज को, तो यहाँ पर देखो ये एज अ फीचर्ड इमेज आ गई। तो ये इमेज मैंने फीचर्ड इमेज के तौर पे लगाई है और ये देखो यहाँ पर ये इमेज ऐसे आ गई। अब इसकी हाइट आप छोटी भी कर सकते हो इमेज की और उसके बाद इसको अपलोड कर सकते हो। वो सारे काम आप लोग कर लेना। मैंने थोड़ी लंबी इमेज लगा दी, शायद मुझे थोड़ी छोटी लगानी चाहिए थी, बट ठीक है यार, पाइथन प्रोग्रामिंग बाय एडमिन ये भी अच्छा लग रहा है, ठीक है। तो वो तो आपके टेस्ट पे डिपेंड करेगा। और इस तरह से कोई भी इंसान यहाँ पे आके ब्लॉग पढ़ सकता है और कमेंट करके जा सकता है, ठीक है। चलो बढ़िया। इसके बाद क्या है, एक्सर्प्ट। एक्सर्प्ट का मतलब छोटा सा कोई आपका एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन। तो मैं यहाँ पर इसको कॉपी करता हूँ और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, आ जाऊँगा वापस से डॉक्यूमेंट में और यहाँ पेस्ट कर दूंगा इसको, ठीक है। और उसके बाद देखो ये बोल रहा है learn more about manual excerpt, कि इससे होता क्या है, ये लिंक भी दे रहा है, कह रहा है नहीं पता अगर आप लोगों को तो देख लो यहाँ पर। तो ये बता रहा है is an optional text associated to a post और it is use as a post summary, आपकी पोस्ट समरी के तौर पे ये यूज़ होता है। तो एक छोटा सा डिस्क्रिप्शन मैंने यहाँ पर डाल दिया है, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ पर डिस्कशन है, अलाउ करना है कमेंट आपको या नहीं करना है, और, और भी एडवांस स्टफ जिसको आप छोड़ सकते हो, लेकिन बस यहाँ से आप लोग अगर अलाउ नहीं करना चाहते हो, कमेंट चाहते हो कोई कमेंट बाजी ना करे इस पोस्ट पे, तो इसको डिसेबल कर दो, ठीक है। उसके बाद पोस्ट एट्रीब्यूट्स में टेम्पलेट कौन सी यूज़ करना चाहते हो, एक थीम आपको बहुत सारे टेम्पलेट्स प्रोवाइड कर सकता है। अभी के लिए हम इसको डिफ़ॉल्ट रखेंगे। आप कवर टेम्पलेट और फुल विड्थ टेम्पलेट ट्राई करके इसकी अपीयरेंस को देख सकते हो कैसे बदलेगी, ठीक है। तो इसकी अपीयरेंस उसी हिसाब से जो है बदल जाएगी। तो ये था हमारा पोस्ट, और हम पोस्ट में बहुत सारे पोस्ट यूज़ कर सकते हैं। और आपको ये चीज़ I hope समझ में आ गई होगी कि हम लोग बड़े आराम से पोस्ट वगैरह यूज़ कर सकते हैं एंड ऑल that, ठीक है। बढ़िया। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसको अपडेट करेंगे। सबसे पहले जो चीज़ें चेंज कर रही हैं हमने, और हमारा ये पोस्ट देखो कितना अच्छा लग रहा है, एकदम प्रोफेशनल लग रहा है, एक्सेप्ट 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 ये, ठीक है। तो यहाँ पर देखो मेरा एक्सेप्ट यहाँ पर आ गया है, और ये चीज़ मुझे यहाँ पर अभी ठीक करनी है, बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही है ये चीज़। तो एक्सेप्ट यहाँ पर आ गया है, Python programming, Python is an easy है। फिर उसके बाद यहाँ पर एक इमेज आ गई है फीचर्ड, फिर मैं यहाँ पर नीचे ऐसे कर सकता हूँ, यहाँ पर कंटेंट आ गया है, और एडिट का ऑप्शन सिर्फ मेरे लिए है, ठीक है। ये एडिट का ऑप्शन सिर्फ मेरे लिए है। आप अगर इसी को खोलोगे इनकॉग्निटो में तो यहाँ पर देखो एडिट का ऑप्शन नहीं आएगा, यानी कि कोई भी अगर आके आपकी वेबसाइट पर आ रहा है, मान लो कमेंट लिखना चाहता है दिस इज़ अ कमेंट और Rohan Das at the rate Rohan dot com, ठीक है, save my name email and website in the browser for the next time, मतलब कि अगर आप लोग वापस से कमेंट करेंगे उसी नाम से तो आप कर सकते हो, आपसे पूछेगा नहीं वो, ठीक है। तो आपके ब्राउज़र में ये चीज़ें सेव हो गई हैं और डायरेक्टली आप लोग कर सकते हो नाइस पोस्ट, इस तरह से कमेंट, ठीक है। मान लो रोहन टू के नाम से मैं कर रहा हूँ पोस्ट कमेंट, और ये कह रहा है you are posting too quickly slow down, तो इतनी जल्दी जल्दी आप पोस्ट नहीं कर सकते। ये सारी प्रोटेक्शन है WordPress के अंदर, तो ऐसा भी नहीं कि कोई इंसान आपके ब्लॉग पर बहुत सारे कमेंट एक बार में कर दे, स्पैमिंग करना चालू कर दे, वो भी नहीं कर सकता वो। तो यार ये सारी चीज़ें WordPress आपको फ्री में प्रोवाइड कर रहा है, और क्या चाहिए ज़िंदगी में आप लोगों को। तो I hope कि ये समझ में आ गया, एक पोस्ट लिख लिया और यार कितना अच्छा लग रहा है। देखो कुछ भी किया नहीं हमने, सिंपली WordPress डाउनलोड किया, कोई कोडिंग नहीं करी, कुछ नहीं किया, ये पोस्ट हमारा यहाँ पर आ गया है। इनकॉग्निटो को बंद कर दूंगा अभी मैं यहाँ पर, ठीक है। चलो जी बढ़िया, तो यहाँ पर सब कुछ हमने कर लिया है, बस ये चीज़ खटक रही है। वापस से WordPress के डैशबोर्ड में आ जाते हैं। अभी तक इस डैशबोर्ड में मैंने आप लोगों को सिर्फ एक चीज़ बताई है, पोस्ट, कि आप अलग-अलग तरह के पोस्ट ऐड कर सकते हो। जैसे कि ये ऐड किया मैंने पाइथन प्रोग्रामिंग, एक हेलो वर्ल्ड बाय डिफ़ॉल्ट आया था पोस्ट में, तो इसको यहाँ से खोल सकते हो आप लोग। एक हेलो वर्ल्ड नाम से पोस्ट था और यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट एक कमेंट पड़ा हुआ था, ये WordPress के थीम के साथ आया था, बट यहाँ पर एक पोस्ट मैंने मैनुअली भी लिखा। अब मैं आपको लेकर जाना चाहता हूँ पोस्ट के बाद अपीयरेंस में, ठीक है। अपीयरेंस में आपके पास होते हैं Themes, Themes डिसाइड करते हैं कि आपकी वेबसाइट कैसी दिखेगी। लेकिन यहाँ पर उससे भी पहले हम सेटिंग्स में जाएंगे और सेटिंग्स में देखो यहाँ पर जनरल सेटिंग्स खुल जाएंगी। इसमें आपकी साइट का टाइटल क्या है ये आप चेंज कर सकते हो, और यहाँ पर learn coding, learn coding for free, ठीक है, मैंने ऐसा रख दिया लर्न कोडिंग फॉर फ्री। और यहाँ पर सारी डिटेल्स हैं, आप लोग समझ रहे होंगे क्या क्या है, वर्ड, आपकी WordPress website का एड्रेस, आपकी साइट का एड्रेस, सारी चीज़ें यहाँ पर लिखी हुई हैं। आप लोग इसको सेव कर दो, ठीक है, सेव कर दिया। अब यहाँ पर राइटिंग में आप लोग जाओगे तो आपको और चीज़ें मिलेंगी, देख रहे हो आप लोग सब कुछ यहाँ पर आप लोगों को एडवांस सेटिंग्स मिल रही हैं। लेकिन मैं अभी यहाँ पर आप लोगों को सजेस्ट करूँगा इनको ना देखो। सेटिंग्स पे अभी आपको एज अ बिगिनर सिर्फ जनरल में आकर अपनी साइट टाइटल और टैगलाइन चेंज करनी है, वो मैंने कर दी है। Code smashers, learn coding for free, और कोड स्मैशर्स पे क्लिक करूँगा यहाँ पर तो ये देखो ये मेरा होम पेज आ गया है जहाँ पे सारे पोस्ट मेरे दिखाई पड़ रहे हैं। अभी मेरे होम पेज पर सारे पोस्ट यहाँ पर दिखाई पड़ रहे हैं, पाइथन का ये पोस्ट, पाइथन कैटेगरी का ये पोस्ट, फिर उसके बाद एक अनकैटेगराइज कैटेगरी है उसका ये पोस्ट, और अभी हमारी वेबसाइट इसी तरह स्ट्रक्चर्ड है, ठीक है। तो हमने देखा पोस्ट क्या होते हैं, हमने देखा सेटिंग्स में जर्नल में हम लोग साइट का टाइटल और टैगलाइन चेंज कर सकते हैं। अभी तक सिर्फ दो ही बातें बताई हैं मैंने आप लोगों को। अब तीसरी इंपॉर्टेंट बात आप लोगों को बताना चाहता हूँ और वो है थीम, और बहुत ज़रूरी है वो थीम, ठीक है। तो अपीयरेंस में अगर आप लोग Themes में जाएंगे तो ये Themes आप लोगों को यहाँ पर दिखाई पड़ रहे हैं। बाय डिफ़ॉल्ट WordPress में 2020, 2019, 2017 ये सारे के सारे Themes आते हैं, ठीक है। हमें करना क्या है कि ये जो सारे के सारे Themes हैं ये हमें नहीं चाहिए, क्योंकि ये बाय डिफ़ॉल्ट आते हैं Themes, बिल्कुल अच्छे नहीं दिखाई देते हैं। इनको यूज़ तो किया जा सकता है लेकिन हम करेंगे नहीं क्योंकि हमारे पास और Themes उपलब्ध हैं। हम वापस आएंगे इस पेज पर और थीम को डाउनलोड करेंगे। अगर WordPress की कोई वेबसाइट है, जैसे मान लो कोई WordPress ब्लॉग्स कोई WordPress का ब्लॉग मैं यहाँ पर देख रहा हूँ, अगर किसी ने बनाया हो तो 45 amazing WordPress blogs you should follow. तो यहाँ पर W P explorer visit the site. अब ये एज्यूमिंग ये WordPress पे लिखा हुआ है, इन्होंने यहाँ पर क्या किया हुआ है, एक थीम यूज़ किया है और वो थीम जो है इनको प्रोवाइड कर रहा है अपनी वेबसाइट को इस तरह से स्ट्रक्चर करने में, ठीक है। ये वेबसाइट हमारी वेबसाइट से जो कि बाय डिफ़ॉल्ट हमको WordPress प्रोवाइड कर रहा है उससे दस गुना ज़्यादा प्रोफेशनल लग रही है, लेकिन हम अपनी वेबसाइट को भी प्रोफेशनल बनाएंगे, आप चिंता मत करना। अभी हम सिर्फ बेसिक्स सीख रहे हैं, अभी हम रास्ते में हैं, we are on the way to build an awesome website, ठीक है। तो हम अभी रास्ते में, हम भी पहुँचेंगे डेस्टिनेशन पर। तो आप लोग समझ गए होंगे कि थीम क्या होता है। थीम इस तरह का आप लोगों को अलग अलग स्टाइल्स देता है, जैसे कि ये थीम है, इसमें आप लोग थीम डिटेल्स में जाकर देखो ये बता रहा है कि भाई ऐसे दिखाई देता है सब कुछ। फिर मान लो आप लोग इस थीम में जाते हो तो ये कह रहा है भाई देखो ये ऐसा दिखाई देता है, फिर आप इस थीम में जाते हो तो ये कह रहा है ये ऐसा है। तो थीम आप चेंज कर सकते हो एंड बिलीव मी WordPress में थीम को चेंज करना सिर्फ इतना आसान होता है। कितना आसान होता है? इतना आसान। मैंने क्लिक किया है सिर्फ एक्टिवेट में, इससे ज़्यादा कुछ नहीं किया है और मेरा 2017 एक्टिवेट हो गया है। मेरी पूरी साइट की जो स्ट्रक्चर थी वो चेंज होकर ऐसी हो गई है। तो थीम चेंज हो गया है, बाकी सब कुछ वैसे के वैसे ही है। तो इस थीम में अभी क्या लिखा हुआ है, इस थीम में लिखा है कि भाई एक यहाँ पर फुल इमेज दिखाओ, फुल विड्थ की फुल हाइट की इमेज दिखाओ, यहाँ पर साइट का नाम और इसकी जो टैगलाइन है वो दिखाओ, फिर नीचे सारे पोस्ट दिखाना स्टार्ट कर दो, which is not a good idea मेरे हिसाब से, क्योंकि आप सारे पोस्ट एक साथ दिखाने लग जा रहे हो, वो अच्छा नहीं लग रहा है, वो भी उसका सारा सारा कॉन्टेंट। तो हम लोग यहाँ पर अभी करेंगे क्या कि थीम नए इंस्टॉल करेंगे, लेकिन उससे भी पहले हम लोग प्लगइन्स के बारे में बात करेंगे। तो Themes आपको पता चल गया क्या होता है, आपको पोस्ट पता चल गया क्या होता है। पोस्ट कुछ नहीं होता है, सिंपली पोस्ट आपका जो आप कंटेंट ऐड करोगे वेबसाइट में, करते जाओगे करते जाओगे करते जाओगे, और आप पोस्ट वाले टैब को सबसे ज़्यादा खोलोगे आ आकर यहाँ पर, क्योंकि आप डेली में भी एक पोस्ट लिखोगे या वीकली तीन पोस्ट लिखोगे, तो आप यहीं पर आकर पोस्ट लिखोगे। यही वो जगह है जहाँ पर आप आओगे और पोस्ट ऐड करोगे। फिर अपीयरेंस में Themes में जाओगे तो यहाँ पर आप लोग Themes ऐड कर सकते हो, एक्टिवेट कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो, वो सब कर सकते हो, ठीक है। तीसरी चीज़ है प्लगइन। प्लगइन क्या होता है, प्लगइन का नाम क्या कह रहा है, प्लग इन। और यहाँ पर देखो ये इमेज क्या आपको दिखा रहा है, ये प्लग आपके घर में है या नहीं मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। मेरे तो टेबल फैन का प्लग एकदम ऐसा ही दिखाई देता है, और इसका मतलब यही है प्लग इन, यानी कि एक ऐसी चीज़ जिसको आप प्लग करके अपनी चीज़ की जो आपकी एग्जिस्टिंग चीज़ है उसकी खूबियों को बढ़ा सकते हो। जैसे कि एक एग्जाम्पल देता हूँ, मान लो आपने घर खरीदा एक 25 करोड़ का, 25 करोड़ ज़्यादा हो गए, 25 लाख का मान लो, ठीक है। अब आपने ये घर खरीदा, क्या इसके अंदर आप लोगों को चीज़ें मिलेंगी रखी हुई? मोस्ट प्रॉब्ली नहीं मिलेंगी। तो आप क्या करते हो, बाहर से वॉशिंग मशीन लेकर आते हो, आपने दस हज़ार रुपये की वॉशिंग मशीन ला के डाल दी घर में, ठीक है, दस हज़ार रुपये की वॉशिंग मशीन आपने प्लग कर दी, तो वो वॉशिंग मशीन एक प्लगइन है आपके घर के अंदर। आपके घर है WordPress Website और ये जो वॉशिंग मशीन है वो प्लगइन है, जिसने क्या किया, आपके घर की खूबी को बढ़ा दिया। अब आपका घर एक घर नहीं है, अब आपका घर एक घर है और एक स्थान है जहाँ कपड़े धुल सकते हैं। सिमिलरली आपने टेबल और चेयर डाल दी, अब आपका घर घर नहीं है, आपका घर घर भी है और ऑफिस भी है। सिमिलरली आपने एक फ्रिज ला के डाल दिया, फ्रिज आपका एक प्लगइन है और आपका घर अब घर नहीं है, एक घर भी है और उसी के साथ साथ आइसक्रीम बनाने का समाधान भी घर में है, आपकी, आपका घर एक आइसक्रीम की दुकान भी कह देता हूँ उसको मैं, वो बन चुका है, ठीक है। तो कुछ जो आपके प्लगइन्स हैं वो बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर देखो इनेबल्ड रहते हैं। अब मेरे केस में ये दो इनेबल्ड हैं प्लगइन्स, लेकिन मैं आप लोगों को ना एक बात बता रहा हूँ, क्या होता है ना कि जब भी आप लोग जाते हो किसी वेबसाइट होस्टर के पास, जैसे कि मान लो गोडैडी, होस्टिंगर, बहुत सारी कंपनियां हैं यार, मैं नाम सबके नहीं ले रहा हूँ यहाँ पर, आ, बहुत ही सारे हैं। आप यहाँ पर अगर देखोगे WordPress होस्टिंग लिखोगे तो आपको इतने सारे मिलेंगे ये लोग, GoDaddy, theme forest, blue host, Hostinger और भी पता नहीं तमाम कौन कौन से, Namecheap, A two hosting, B two hosting, C two hosting, फलाना होस्टिंग, ढिमाका होस्टिंग। आपने करना क्या है कि आप लोगों को ये क्या बोलेंगे, ये बोलेंगे भाई एक काम करो, कुछ थीम जो है, सॉरी कुछ प्लगइन्स जो हैं वो ऑलरेडी रख लो। अब इससे क्या फ़ायदा है, हर प्लगइन पेड भी होता है और फ्री भी होता है। जैसे कि मान लो ये प्लगइन, अब आप कहोगे मैं बहुत सारे प्लगइन ऐड कर लेता हूँ, क्या नुकसान है मेरा? नुकसान ये है कि कुछ प्लगइन्स आपकी वेबसाइट को स्लो भी बना सकते हैं, तो आपको फालतू प्लगइन्स नहीं रखने हैं। ये प्लगइन वाले प्लगइन क्यों बनाते हैं, क्योंकि ये कुछ पेड फंक्शनैलिटी भी देते हैं प्लगइन के अंदर, और आपसे पैसे लेने के लिए, जो कि गलत नहीं है, अगर आपको ज़रूरत पड़ी तो आप कोई प्लगइन खरीद भी सकते हो, लेकिन मेरे हिसाब से एज अ बिगिनर खरीदने की कोई ज़रूरत नहीं है। एक बार आप अपने ब्लॉग से तीन चार लाख रुपए महीना कमाने लगो, अब आप कहोगे तीन चार लाख रुपए महीना, मैं जानता हूँ लोगों को जो कमा रहे हैं, और एक दो को नहीं बहुत सारे लोगों को जानता हूँ। तो अगर आप उतने पैसे कमाने लगे और कोई प्लगइन है आठ सौ रुपये का, दस डॉलर का, बीस डॉलर का, तो आप तो दे ही दोगे। आप कहोगे यार मेरी तीन चार लाख रुपए महीने का धंधा चलता है इससे, मैं क्या छः सौ रुपये खर्च नहीं करूँगा इस पर? आप डेफिनेटली करेंगे। लेकिन अभी ये जो प्लगइन्स हैं मैं इनको डिलीट कर रहा हूँ, मुझे नहीं चाहिए, तो मैं करूँगा यहाँ पर बल्क एक्शन में डिलीट और अप्लाई, और ये सारे प्लगइन्स मेरे डिलीट हो जाएंगे, मुझे नहीं चाहिए ये प्लगइन्स, ठीक है। कौन से प्लगइन्स इंस्टॉल करने हैं वो मैं अभी आपको थोड़ी देर में बताऊंगा। प्लगइन्स मुझे इंस्टॉल नहीं करने हैं, ठीक है। आ जाते हैं वापस से Themes में, ठीक है। तीन चीज़ों के बारे में बात करी अभी तक हमने, पोस्ट के बारे में बात करी, हमने थीम के बारे में बात करी, और उसी के साथ साथ हमने प्लगइन्स के बारे में बात की। इसके अलावा चौथी चीज़ पर मैं गया ही नहीं हूँ अभी तक। तो यहाँ पर आप लोग देखो 2017 ये तीन, तीन Themes हैं। अब एक आप लोगों को मज़े की बात बताता हूँ मैं। आप लोग यहाँ पर अगर थीम डिटेल्स में जाएँ और उसके बाद यहाँ पर देखो बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, अलग-अलग Themes यहाँ पर आ रहे हैं, तो एक डिलीट का ऑप्शन दिख रहा है, मैं इस थीम को डिलीट कर दूंगा, मुझे नहीं चाहिए थीम ये। आप कहोगे क्यों?
मैं कहूँगा मुझे नहीं चाहिए थीम ये, मैं अच्छे वाले थीम डाउनलोड करूँगा। तो मैं यहाँ पर ऐड न्यू पे क्लिक करूँगा और फ्री WordPress के कुछ Themes हैं जिनको मैं डाउनलोड करूँगा। अब देखो यहाँ पर पॉपुलर के अंदर कुछ Themes हैं जो कि आप यूज़ कर सकते हो। अब ये 2020, 2019, 2017 ये पॉपुलर इसलिए हैं क्योंकि ये बाय डिफ़ॉल्ट आते हैं, तो इनके ट्रैप में मत पड़ना। नीचे देखो कुछ अच्छे अच्छे Themes भी हैं। मान लो ये ओशियन वीपी यूज़ कर रहा हूँ मैं, ओशियन डब्ल्यूपी रैंडमली इंस्टॉल कर लिया मैंने एक थीम, मैं देख भी नहीं रहा हूँ कैसा है। एक ये हैस्टिया करके है, ये भी ठीक लग रहा है, ये भी हम कर सकते थे, लेकिन चलो ये ओशियन डब्ल्यू पी कर लेते हैं, थोड़ा टाइम ले लेता है ये इंस्टॉल होने में, ठीक है। इसको टाइम देते हैं इंस्टॉल होने का, कभी कभी ज़्यादा भी ले सकता है, कभी आप अगर लाइव बना रहे हो वेबसाइट अपनी तो वहाँ और स्लो हो जाता है। तो देखो जो होस्टिंग होती है ना, वो एक ऐसी चीज़ है जो एक बहुत बड़ा बिजनेस भी है, आपको बहुत दिमाग से खरीदनी है। तो आगे होस्टिंग कैसे खरीदनी है ये भी बताऊंगा इस वीडियो में। एक्टिवेट पे क्लिक कर दो, इस थीम को एक्टिवेट भी कर लेते हैं हम लोग। अब मेरी वेबसाइट ओशन डब्ल्यू पी नाम के इस थीम पे चल रही है और अब मैं रिलोड करूंगा तो एकदम काया इसकी बदल जाएगी। तो देखो ये ओशन डब्ल्यू पी नाम के थीम पे मेरी वेबसाइट जो है वो चल रही है, ठीक है। यहाँ पर मैं इंट्रोड्यूस करना चाहूँगा पेजेस को। ये जो पेजेस वाला कॉलम है, हमने पोस्ट के बारे में पढ़ा। अब पोस्ट और पेजेस में डिफरेंस होता है। पोस्ट का मतलब क्या होता है? पोस्ट का मतलब होता है वो कंटेंट जो कि आपकी वेबसाइट में है। अगर मेरी वेबसाइट एसईओ के बारे में तो उसमें एक पोस्ट होगा व्हाट इज़ एसईओ के नाम से, एक पोस्ट होगा how to do SEO के नाम से, एक पोस्ट हो सकता है how to get started with SEO websites, how to get started with doing SEO, इस तरह के पोस्ट हो सकते हैं। और पोस्ट क्या होगा? टाइटल होगा, मेनली कंटेंट होगा, ठीक है, उसमें इमेजेस होंगी, हमने देखा था अभी थोड़ी देर पहले। तो ये पेजेस क्या चीज़ है, पेजेस क्या चीज़ है मैं बताता हूँ। पेजेस के अंदर क्या होता है कि आप अपना डिज़ाइन बना सकते हो, ठीक है। अब इस बात का क्या मतलब है? इस बात का ये मतलब है कि आप एक होम पेज रख सकते हो। जैसे इस इस ब्लॉग की बात करते हैं तो ये एक पेज है, इन्होंने एक पेज बनाया हुआ है जिसके अंदर इन्होंने ये लगाया है, ये लगाया है, ये लगाया है, ये सारी ये मेन्यू लगाई है एक पूरी। फिर उसके बाद नीचे यहाँ पर इन्होंने अपने पोस्ट लगाए हुए हैं, मे बी ये सारी कैटेगरीज हैं इनकी, इन कैटेगरीज में इन्होंने क्या किया है, इसको रखा हुआ है अपने पोस्ट को और उस हिसाब से ये डिस्प्ले करा रहे हैं, ठीक है। और फाइनली यहाँ पर मोर आर्टिकल्स पे आप क्लिक करोगे तो ये कुछ और शो कर रहे हैं, ठीक है। तो बेसिकली एक पेज है, ठीक है। और सिमिलरली यहाँ पर थीम से एक पेज हो सकता है, प्लगइन से एक पेज हो सकता है, फ्री थीम से एक पेज हो सकता है। तो अलग अलग पेज आपकी वेबसाइट के, और उनमें से एक पेज आपका ब्लॉग होगा जिसमें मोस्ट प्रोबेबली आपके पोस्ट होंगे। क्या होंगे? पोस्ट होंगे। तो ब्लॉग में मोस्टली आपके पोस्ट होंगे, जैसे कि जो आपने लिखा है, और ये आपका पोस्ट पेज होगा इस तरह का, जैसे इनका पोस्ट पेज है। तो जनरली ये बिल्कुल इसी तरह से दिखाई देता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो कमेंट्स हैं, आप यहाँ पे कमेंट कर सकते हो। फिर उसी के साथ साथ और भी चीज़ें यहाँ पर हैं। तो सिंपली आप लोग इसको जो है अभी बंद कर दो और वापस से यहाँ पर आ जाओ और एक पेज बना के आपको दिखाता हूँ, फिर पता चलेगा क्या होता है।
तो मान लो मैं इस पेज का नाम रखना चाहता हूँ होम, ठीक है, और यहाँ पर मान लो मैं यूज़ करना चाहता हूँ एक इमेज, और मैं यहाँ पर मीडिया लाइब्रेरी में से ये वाली इमेज यूज़ करना चाहता हूँ, और इसका नाम मैं रखना चाहता हूँ मान लो होम नहीं अबाउट अस रखना चाहता हूँ मान लो, ठीक है। और मैंने अबाउट अस रखा, और उसके बाद यहाँ पर मैं और चीज़ें ऐड कर रहा हूँ। मान लो मैं कोट यूज़ कर रहा हूँ और मैं लिख रहा हूँ this is the best website, ठीक है। और मैंने मिटा दिया गलती से वेबसाइट, और उसके बाद यस it is, ठीक है, ये लिख के मैंने पब्लिश कर दिया मान लो, ठीक है, पब्लिश। अब ये जो पेज है मेरा यहाँ पर कहीं नहीं दिखेगा आपको, यार ये क्या, ये तो पेज दिख ही नहीं रहा है यहाँ पर, ये क्या हुआ? तो आप लोग ये बोल सकते हो, और आपका बोलना सही भी होगा। क्यों? क्योंकि यार देखो ये पेज अभी हमने कहीं लिंक नहीं किया है, ठीक है, तो मुझे इस पेज को लिंक करना पड़ेगा। और अगर मैं इस लिंक को खोलूँ अभी तो ये पेज मेरा दिख रहा है यहाँ पर, मैंने अबाउट अस करके एक पेज बनाया हुआ है, और यहाँ पर देखो मैंने ये एक इमेज डाली है, this is the best website, yes it is करके एक पेज मैंने बिल्ड किया हुआ है। अब एक एलिमेंटर करके प्लगइन होता है जिसकी मदद से आप बहुत ब्यूटीफुल पेजेस बहुत कम टाइम में आसानी से बिल्ड कर सकते हो, उसकी बात हम बाद में करेंगे, लेकिन अभी हम ये समझते हैं कि इस तरह का पेज आप बना सकते हो। अबाउट अस करके एक पेज बना दिया मैंने, और यहाँ पर अपने बारे में लिख दिया मान लो। अब मान लो मैं ये नहीं चाहता हूँ, ये साइड बार जो आ रहा है मैं नहीं चाहता हूँ उस पेज में, तो मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ पर जाऊँगा और नीचे यहाँ पर देखो बहुत सारी चीज़ें हैं। डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट हटा के अगर मैं लैंडिंग पेज इसको कर दूँ और अपडेट करूँ, इसको रिलोड करूँ, सॉरी अबाउट पेज को मैं रिलोड करूँगा, और ये देखो ये फुल विड्थ में आ गया है। पहले ये इसमें एक साइड बार भी था, तो अगर आप चाहते हो साइड बार आए तो आप क्या करो, इसको डिफ़ॉल्ट टेम्पलेट करके अपडेट कर लो। अब रिफ्रेश करोगे तो यहाँ पर साइड में आ जाएगा ये बार। हटाना चाहते हो तो हटा लो, जैसे चाहते हो आप कर सकते हो। इस साइड बार को भी कस्टमाइज़ कर सकते हैं, उस पर भी आएंगे अभी, ठीक है। लेकिन अभी के लिए हम सिर्फ पेजेस की बात कर रहे हैं। अबाउट अस करके मैंने एक बहुत ही घटिया सा पेज बनाया, और आप यहाँ पे बना सकते हो उसकी मदद से भी। इमेजेस डालो, ये गैलरी डालो, ये कॉमन ब्लॉक्स का यूज़ करो, लिस्ट का यूज़ करो, वीडियो डाल दो कोई यहाँ पर, और इंसर्ट फ्रॉम यूआरएल करके वीडियो चला दो एक, आप कर सकते हो। आप मालिक हो अपनी मर्ज़ी के, इसको छोटा बड़ा भी कर सकते हो, इमेज को इस तरह से छोटा बड़ा कर सकते हो। और यहाँ पर और भी ऑप्शंस आते हैं, राउंडेड कर सकते हो इस इमेज को, और क्या क्या है ऑप्शन इसमें, काफ़ी ऑप्शंस हैं, ठीक है। तो आप कर सकते हो, काफ़ी काम कर सकते हो। मैंने छोटा कर दिया इमेज को और इसको मैं अपडेट करूँगा, रिलोड करूँगा तो ये छोटी हो गई इमेज मेरी। काफ़ी काम पॉसिबल है यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर ये आप लोग देख सकते हो कि इसको मैं बड़ा कर सकता हूँ, छोटा कर सकता हूँ, फिर अलाइन सेंटर कर सकता हूँ, अपडेट करके इसको वापस से रिलोड करूँगा, सेंटर में आ गई। तमाम काम आप लोग कर सकते हो, ठीक है। लेकिन अभी मैं कंसर्न नहीं हूँ इस चीज़ को लेकर, मैं भी कंसर्न हूँ यहाँ पर और पेजेस बनाने के लिए। तो मैंने इसको अपडेट करके क्या करूँगा, वापस से पेजेस में जाऊँगा और एक पेज और बना लूँगा जिसका नाम मैं रखने वाला हूँ अर्थ सर्विसेज, ठीक है। और यहाँ पर मैं सिंपली ये लिखूंगा this is our services page, और आप लोग बना लेना इस पेज को, ठीक है। मैं अभी यहाँ पर सिर्फ आप लोगों को बेयर मिनिमम दिखाना चाहता हूँ। और ये आवर सर्विसेज वाला पेज अगर आप खोलोगे तो ये यहाँ पर आ गया, ठीक है। और मैं इसको साइड बार मान लो चाहता हूँ उसमें कि आए मेरा। फिर मान लो सिमिलरली मैं एक और पेज यहाँ पर रखना चाहता हूँ। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एक नया पेज ऐड करूँगा और यहाँ पर इसका नाम मैं रखूँगा कॉन्टैक्ट अस, ठीक है। अब मैं यहाँ पर मान लो कुछ भी डाल दूँ, काफ़ी चीज़ें मैं डाल सकता हूँ यहाँ पर, ठीक है। मैं सर्च भी कर सकता हूँ यहाँ पर, जैसे मान लो मैंने फॉर्म करके सर्च किया तो मुझे काफ़ी चीज़ें बता रहा है फॉर्मेटिंग के अंदर, क्लास एक ये टेबल, मान लो मैं टेबल डालना चाहता हूँ मान लो, ठीक है, और क्रिएट टेबल, ठीक है, दिस और उसके बाद that that that, इस तरह की टेबल डाल दी मैंने, कैप्शन लिख दिया। काफ़ी चीज़ें उपलब्ध हैं यहाँ पर। आप आराम से यहाँ पर एक अच्छा सा पोस्ट लिख सकते हो, पेज बिल्ड कर सकते हो अपना, और ये आपका यहाँ पर आ जाएगा। विजिट पेज में करूँगा तो ये देखो यहाँ पर ये पेज आ गया। बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा मुझे मालूम है, बट अभी के लिए इतना ही रखते हैं, इसको ऐसे ही रखते हैं, ठीक है। सो, ये पेज तो अच्छी बात है हमारा आ गया, लेकिन अब आप लोग ये कहोगे कि यार हमारी ये जो WordPress website के होम पेज पर हम आएंगे तो तो यही दिख रहा है, तो फ़ायदा क्या हुआ? आप कहोगे यार फ़ायदा क्या हुआ, यहाँ पर कहाँ है अबाउट, कहाँ है कॉन्टैक्ट, और आपकी बात भी सही होगी।
सो गाइज अभी कुल मिलाकर बात यह है कि हमने दो दो पेज बनाए, इतने सारे पेज ऐड किए, कॉन्टैक्ट अस पेज ऐड किया, अबाउट पेज ऐड किया। मैं काम करता हूँ यार, यहाँ पर सारी टैब्स को बंद कर देता हूँ फालतू। और उसके बाद जब मैं यहाँ पर आया, मैंने अपनी साइट खोली तो मुझे क्या मिला, कुछ भी नहीं। यहाँ पर ये पेज था ही नहीं, ना ही अबाउट था ना कॉन्टैक्ट अस था। तो मुझे अब करना क्या है, यहाँ पर मुझे सिंपली यहाँ पर अपने पेजेस को ऐड करना है और यही होती है मेन्यू। अब देखो हमने क्या क्या देख लिया यहाँ पर, देख लेते हैं। पोस्ट मैंने आपको बताया क्या होता है। पोस्ट का मतलब होता है कि जो आप कंटेंट डालोगे। पेजेस क्या होते हैं, पेजेस होते हैं जो कि आप बनाओगे पेजेस, जैसे कि होम एक पेज हो गया, अबाउट एक पेज हो गया। पेज का मतलब जो एक लिंक होगा और एक पेज होगा। इसमें से एक पेज आपका हो सकता है ब्लॉग का और वो आपका पोस्ट पेज होगा जिसमें आपके पोस्ट शो करेंगे। तो अभी एक काम करते हैं, जो सैम्पल पेजेस को डिलीट करता हूँ मैं यहाँ पर, यहाँ पर मैं मूव टू ट्रैश करूँगा और अप्लाई कर दूंगा और ये चला गया। और ये प्राइवेसी पॉलिसी है, ये भी मैं हटा देता हूँ, ये पेज मैं डिलीट कर देता हूँ। और मैं अभी यहाँ पर रखूँगा सिर्फ about us, contact us, our services, और मैं एक और पेज ऐड कर रहा हूँ जिसका नाम मैं रखूँगा होम, और मैं यहाँ पर सिर्फ इतना रखूँगा, इसको पब्लिश कर देता हूँ होम लिख के, और सिर्फ होम लिखूँगा यहाँ पर। अब मैं आप लोगों को यहाँ पर अगर इसको रिलोड करके दिखाऊँ तो देखो यहाँ पर कुछ नहीं बदला, क्योंकि यहाँ पर मैंने अगर मैं सेटिंग्स और जनरल में जाऊँ यहाँ पर और उसके बाद यहाँ पर मैं रीडिंग में क्लिक करूँ तो आप लोग देखो यहाँ पर क्या है।
ये कह रहा है आपका होम पेज क्या डिस्प्ले करता है। मैं कहूँगा एक स्टैटिक पेज डिस्प्ले करता है। होम पेज क्या होगा मेरा, मैं होम को होम पेज कर देता हूँ। और पोस्ट पेज क्या होगा मेरा, मैं एक पोस्ट का या तो पेज बना दूँ या फिर मैं एक काम करूँ और सर्विसेज में ही मैं पोस्ट डाल दूँ, ठीक है। और मैं इसके बाद यहाँ पर सेव कर दूंगा चेंजेस। यहाँ पर ऑप्शन है कि आपके ब्लॉग में एटमोस्ट कितने पोस्ट आने चाहिए उसका ऑप्शन, और भी नीचे बहुत सारे ऑप्शन है, लेकिन मैं अभी यहाँ पर सेव चेंजेस पे क्लिक करूँगा। और यहाँ पर अगर आप लोगों को दिखाऊं रिलोड करके तो चेंज हो चुका है अभी यहाँ पर आ, मेरा जो सीन है, होम है यहाँ पर मेरा होम पेज, और मैंने अपने जो मेरे जो पोस्ट हैं वो कहाँ पर डिस्प्ले होंगे, वो मेरे डिस्प्ले होंगे कहाँ पर, मैंने यहाँ पर दिया हुआ है सर्विसेज वाले पेज में। तो अगर मैं अपने पेजेस को नई टैब में खोलूँ और और सर्विसेज वाला जो पेज है उसको मैं व्यू करूँ तो यहाँ पर देखो मेरे जो सारे ब्लॉग पोस्ट हैं वो यहाँ पर डिस्प्ले हो रहे हैं। इस बात का मतलब ये कि अब मेरी सर्विसेज वाले पेज में मेरे जो ब्लॉग पोस्ट हैं वो डिस्प्ले हो रहे हैं। एक काम करते हैं, इसको सर्विसेज ना करके ब्लॉग ही बोलते हैं, क्योंकि अगर इसको ब्लॉग बोलेंगे ना तो थोड़ा ज़्यादा अच्छा रहेगा। और उसी के साथ साथ अगर मैं यहाँ पर इसको और सर्विसेज इसका परमालिंक चेंज करना चाहूँ तो मैं इसको ब्लॉग कर दूंगा और अपडेट कर दूंगा यहाँ पर, ठीक है। तो अब मैं यहाँ पर और सर्विसेज को रिलोड करूँगा तो ये पेज 404 दिखाएगा, क्योंकि मैंने इसको ब्लॉग करके रिनेम कर दिया है। अभी मैंने क्या किया है, अपनी इस WordPress साइट में मैंने सिर्फ बहुत सारे पेजेस बनाए, ठीक है, पेजेस बनाए मैंने और मैंने पोस्ट भी लिखे हैं, लेकिन इन सबको मिलाकर एक वेबसाइट का स्ट्रक्चर अभी तक मैंने नहीं दिया है। एक बात और यहाँ पर पॉइंट आउट करना चाहूँगा, क्योंकि मैं लोकल एनवायरनमेंट में हूँ इसलिए मेरा लोकल होस्ट स्लैश WordPress मेरा होम वेबसाइट है। ये चीज़ आपकी रिप्लेस हो जाएगी आपके वेबसाइट के यूआरएल से, जैसे कि डब्ल्यू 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 डॉट से कोड स्मैशर्स डॉट कॉम या फिर कोडिंग थंडर डॉट कॉम या फिर CodeWithHarry dot com, Python programming dot com, hello Python programming dot com, इस तरह के यूआरएल से रिप्लेस हो जाएगी, ठीक है। I hope कि ये चीज़ समझ में आ गई होगी आप लोगों को। लेकिन अब यहाँ पे मुझे नेविगेशन नहीं मिल रहा है, तो नेविगेशन के लिए मुझे एक मेन्यू बनानी पड़ेगी। तो चलो चलते हैं और मैं आप लोगों को यहाँ पर दिखाता हूँ कि मेन्यू कैसे बनाते हैं। तो अगर आप लोग यहाँ पर आ जाओ अपीयरेंस में और देखो यहाँ पर मेन्यू का ऑप्शन आ रहा है, तो आप इस पर क्लिक कर दो अपीयरेंस और फिर उसके बाद मेन्यू, ठीक है। और अपीयरेंस मेन्यू पे जैसे ही आप लोग क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखो कोई मेन्यू नहीं बनी हुई है। अब ये चीज़ आप लोगों को ऐसा लगेगा कि यार क्या चल क्या रहा है यहाँ पर, मेन्यू क्या है, मैं कंफ्यूज हो गया। तो देखो मैं आपको शुरू से एक बार और जल्दी से क्विकली आपको रिवाइज करवाता हूँ। पोस्ट के अंदर वो चीज़ें हैं जो कि आपने मैनुअली लिखी हैं और आप लोग और ऐड करोगे। जैसे कि एक पोस्ट हुआ आपका, अगर आपका एक फैशन ब्लॉग है तो एक पोस्ट हो सकता है आपका फेयर एंड लवली के ऊपर, एक पोस्ट हो सकता है आपका से किसी क्रीम के ऊपर, तीसरा पोस्ट हो सकता है किसी लिपस्टिक के ऊपर, चौथा हो सकता है कि कैसे पेंट पहने इसके ऊपर। तो इस तरह के बहुत सारे पोस्ट हो सकते हैं और उसमें अलग अलग इमेजेस, अलग अलग कंटेंट और उस पर यूज़र कमेंट कर सकते हैं। जैसे कि हमने बनाया था यहाँ पर एक मैंने पोस्ट बनाया था पाइथन प्रोग्रामिंग के ऊपर, ये पोस्ट होते हैं, ठीक है। और यहाँ पर आप ऐड कर सकते हो, रिमूव कर सकते हो, शेड्यूल कर सकते हो, ये सब हमने देखा।
फिर बात आई पेजेस की। आपकी वेबसाइट में लिमिटेड नंबर ऑफ पेजेस होंगे, जैसे कि पाँच पेज की वेबसाइट हो गई, छः पेज की वेबसाइट हो गई, उनमें से एक पोस्ट पेज होगा। जैसे कि यहाँ पर देखो एक पोस्ट पेज दिखा रहा है, क्योंकि मैंने ब्लॉग को पोस्ट पेज बनाया है। ये वो पेज है जहाँ पर मेरे सारे पोस्ट दिखाए जाएंगे और बाकी के जो मेरे स्टैटिक पेजेस हैं उनको मैं डिज़ाइन करूँगा और अपने तरीके से मैं डिज़ाइन कर सकता हूँ, लेकिन उनको मैं नॉर्मली वो मेरे नॉर्मल पेज होंगे जो कि स्टैटिक कंटेंट दिखाएंगे, ठीक है। और ये जो ब्लॉग होगा मेरा वो डायनामिक कंटेंट दिखाएगा, यहाँ से उठाएगा कंटेंट सारा का सारा, ठीक है। उसके बाद ये दोनों मैंने बताए थे। उसके बाद मैंने आप लोगों को यहाँ पर बताया था कि थीम क्या होता है। थीम वही है, मैंने काफ़ी बात की थीम के बारे में कि लुक जो होता है वो आपकी लुक एंड फील जो है वेबसाइट की वो थीम होता है और आप कभी भी इसको बदल भी सकते हो। प्लगइन्स की बात की थी कि आपकी फंक्शनैलिटी को बढ़ाते हैं, अभी तक हमने कोई प्लगइन नहीं डाला बट हम डालेंगे, ठीक है। उसके बाद यूज़र्स को अभी छोड़ दो, टूल को भी छोड़ दो अभी। सेटिंग्स में जनरल में आके मैंने बताया था आप लोगों को यहाँ पर आप साइट टाइटल और टैगलाइन चेंज कर सकते हो। फिर मैंने बताया था रीडिंग में आके आप लोग ये चेंज कर सकते हो कि आपका होम पेज कौन सा और आपका पोस्ट पेज कौन सा। होम पेज मतलब कि जब आपकी वेबसाइट पर कोई विजिट करता है तो वो पहली चीज़ क्या देखता है आपके यूआरएल को डालकर, वो होम पेज है। पोस्ट पेज क्या होता है? पोस्ट पेज वो पेज होता है जिस पे कि आपके सारे के सारे पोस्ट दिखेंगे, जो कि मेरे केस में अभी मैंने क्या बनाया है, स्लैश ब्लॉग करके कुछ बना रखा है जो कि मैंने अभी खोला हुआ नहीं है। और अब मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, एक और बात जो मैंने आपको बताई वो है मेन्यू। मेन्यू क्या करेगी, एक मेन्यू बना देगी यहाँ पर, और वो मैं यहाँ पर बनाऊंगा। मेरे हेडर के अंदर आएगी एक मेन्यू, यहाँ पर शो करेगी और उसमें सारे पेजेस का नेविगेशन होगा ताकि मैं एक पेज से दूसरे पेज में जा सकूँ। अभी मैंने सिर्फ पेज बनाए हैं और पेज में जाने के लिए मुझे मैनुअली उस पेज का यूआरएल कॉपी करना पड़ता है, लेकिन मैं नहीं चाहता मुझे हर बार ऐसा करना पड़े। मैं चाहता हूँ कि मेरा यहाँ पर आए होम सर्विसेज ये सब लिख के और मैं क्लिक करके नेविगेट करूँ, ठीक है। तो चलो वो करते हैं। मेन्यू का नेम मैं रखता हूँ मेन मेन्यू, और मेरी हमेशा से आदत है मैं ये मेन मेन्यू करके रखता हूँ इसका नाम। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मैं यहाँ पर सबसे पहले तो सारे के सारे जो पेजेस हैं मेरे उनको डालूंगा। मैं होम को डालूंगा, ब्लॉग को डालूंगा, अबाउट अस को, सबको डाल के ऐड टू मेन्यू कर दूंगा। और ये देखो home, blog, about us, contact us, ये सारे के सारे मैंने डाल के इनको मैंने सेव मेन्यू कर दिया यहाँ पर, और ये मेन्यू मेरी जो है वो सेव हो चुकी है। अब यहाँ पर देखो मैनेज लोकेशंस लिख कर आ रहा है, ये क्या है? ये कह रहा है आप टॉप बार में कौन सी मेन्यू रखना चाहते हैं। क्या आप एक मेन्यू लगाना चाहते हैं टॉप बार में? नहीं, मैं नहीं लगाना चाहता। क्या मेन मेन्यू के तौर पर आप कोई चुनना चाहते हैं? हाँ, मैं मेन मेन्यू के तौर पर ये मेन मेन्यू नाम से जो मैंने बनाई है वो चुनना चाहता हूँ। सिर्फ इतना अगर मैं आप लोगों को सेव चेंजेस करके दिखाऊँ और इसको रिलोड करूँ तो ये देखो यहाँ पर आ गई है और ये वेबसाइट हाँ वेबसाइट की तरह दिखाई पड़ रही है। तो आप लोग यहाँ पर देखो होम, ब्लॉग, अबाउट अस और कॉन्टैक्ट अस, ये चार हमारे आ गए हैं पेजेस। होम पे जाऊँगा तो ये होम पेज खुलेगा, ब्लॉग पे जाऊंगा तो ये ब्लॉग मेरा खुल जाएगा जिसमें सारा कंटेंट है मेरा, और यहाँ कंटिन्यू रीडिंग करके मैं कंटिन्यू कर सकता हूँ रीडिंग को। फिर सिमिलरली मेरा यहाँ पर अबाउट अस है, अबाउट अस का मैंने ये पेज बनाया है जो कि बहुत अच्छा नहीं दिख रहा है। फिर कॉन्टैक्ट अस का मैंने एक पेज बनाया है जो भी बहुत अच्छा नहीं दिख रहा है ऑब्वियसली। तो यहाँ पर ये मेरी वेबसाइट अभी बन चुकी है। Obviously it's not looking good, मैं इस बात को मानता हूँ, ये अच्छी नहीं दिख रही है। हम देखेंगे अच्छी कैसे करना है, लेकिन इस वेबसाइट की मदद से हमने WordPress के बेसिक कॉन्सेप्ट्स को सीखा, ठीक है। तो यहाँ पर एक चीज़ और दिखाता हूँ आपको। अगर आप ये कस्टमाइज देख रहे हो ऊपर, बाय द वे जो ब्लैक वाली स्ट्रिप है ये सिर्फ आपको दिखाई दे रही है, सिर्फ आपको, ये हर किसी को दिखाई नहीं देगी। और यहाँ पर ब्लॉग, अबाउट अस, मैं अगर यहाँ पर किसी पोस्ट में जाऊँ तो यहाँ पर आप लोग देखो इस पोस्ट का जो लिंक है वो कैसा दिखाई दे रहा है, 2020, 6, 13, ये इस तरह से दिखाई दे रहा है। तो एक बात मैंने जो आपको बताई वो ये है कि जो ब्लैक वाली स्ट्रिप है ये हर किसी को दिखाई नहीं देगी, ये सिर्फ एडमिन को दिखाई देगी। अगर आप लॉग्ड इन है तो आपको दिखाई देगी। अगर आप इसको इनकॉग्निटो में खोलोगे, ये देखो, तो यहाँ पर देखो इनकॉग्निटो में खोलकर ये आपको यहाँ पर वो काली स्ट्रिप नहीं दिखाई दे रही है, एकदम वेबसाइट की तरह दिखाई दे रही है। लेकिन ना एक प्रॉब्लम है यहाँ पर। प्रॉब्लम पता है क्या है कि ये मुझे जो यूआरएल है ये अच्छा नहीं लग रहा है, ये प्रोफेशनल नहीं लग रहा है। अगर आप किसी भी ब्लॉग में जाते हो तो वहाँ पर क्या होता है, जो वेबसाइट का नाम है स्लैश इस तरह का कुछ यूआरएल होता है। तो मैं इसको चेंज करने के लिए जाऊँगा वापस से सेटिंग में, और सेटिंग में जाने के बाद मैं जाऊँगा आपका परमा लिंक्स के अंदर, ये परमा लिंक्स आपको दिख रहा है, इसमें जाऊँगा और मैं इनमें से चूज़ कर लूँगा ये वाला, ये चूज़ कर लूँगा पोस्ट नेम। ये क्या है, परमा लिंक का क्या मतलब है कि कोई भी पोस्ट अगर आपका दिखाया जा रहा है तो वो जो पोस्ट है आपका उसका यूआरएल क्या होगा। अभी क्या था यूआरएल, ऐसा। अगर आपको ये यूआरएल चाहिए तो दैट्स फाइन. कभी-कभी कुछ लोग चाहते हैं कि उनको ऐसा यूआरएल दिखे, लेकिन यार मैं पसंद नहीं करता हूँ ऐसा यूआरएल टू बी ऑनेस्ट। मैं अपनी वेबसाइट को ऐसा दिखाना चाहता हूँ क्योंकि इससे साफ पता चलता है वेबसाइट WordPress में बनी है और उसको ईयर के हिसाब से स्ट्रक्चर किया है। तो अगर मेरा पोस्ट पुराना हो गया तो हो सकता है लोग सोचें बहुत पुराना पोस्ट है, हालांकि मैं अपडेट भी करता रहूँ उसको, उसके बाद भी लोग सोच सकते हैं और कन्फ्यूजन हो सकता है और थोड़ा सा ये मॉडर्न नहीं दिखता है, ठीक है। तो इसलिए मैंने इसको पोस्ट नेम करके चुन के सेव चेंजेस कर देना है और उसके बाद आपको दिखाऊंगा कि क्या चेंज आएगा हमारी वेबसाइट में। तो मैं यहाँ पर जाऊँ अगर होम पेज पर, अब कोई भी मैं पोस्ट खोलूंगा तो देखो कैसा दिखाई दे रहा है। बाय द वे मैं फिर से एक बात को रिपीट कर रहा हूँ कि ये जो मैंने सेलेक्ट किया अभी लोकल हो स्लैश WordPress, ये चेंज हो जाएगा आपका किससे, ये चेंज हो जाएगा आपकी वेबसाइट के यूआरएल से। तो आपकी जो वेबसाइट का यूआरएल है वो यहाँ पर आएगा और उसके बाद पाइथन प्रोग्रामिंग बाय हैरी करके जो मेरा परमालिंक मैंने पोस्ट कर दिया है वो आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ऐसे हो सकता है कि W W W dot code smashers dot com slash Python programming by Harry, और आप एक पोस्ट में पाइथन प्रोग्रामिंग समझा सकते हो, ऐसा कुछ लिख सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से जो है आप लोग ये चीज़ चेंज कर सकते हो। अब ये जो मेरा WordPress का डैशबोर्ड है, इसके अंदर dashboard, post, media, pages, comment, ये सारी चीज़ें, इसमें कई चीज़ें हैं, लेकिन मैंने आप लोगों को सिर्फ वो बताई हैं जो कि मेन है। तो मैंने आप लोगों को यहाँ पर सिर्फ मेन चीज़ें बताई हैं। आप ऐसे कोलैप्स कर सकते हो, इस मेन्यू को ऐसे खोल सकते हो। और एक और बात जो मैं बोलूँगा आपसे वो ये है कि WordPress अपडेट होता रहता है, ठीक है, लेकिन कोई मेजर चेंज ज़्यादा बड़ा नहीं आता है, बट मैं बता रहा हूँ WordPress अपडेट होता रहता है और छोटे मोटे चेंजेस आपको देखने को मिल सकते हैं। हो सकता है परमालिंक्स आपको यहाँ पर दूसरे नंबर पर मिल जाए फ्यूचर में, तो उससे घबराना मत। और एक और बात मैं बता रहा हूँ कि WordPress चलाने के लिए आपको पूरा सारे फंक्शनैलिटी नहीं चाहिए, जितना मैंने बताया है सिर्फ उतना चाहिए, ठीक है। और बहुत ही कमाल की चीज़ है यार, क्योंकि अगर आप कोडिंग की टेंशन सर से बाहर करना चाहते हो तो बड़े आराम से आप लोग यहाँ पर इसको आ, इस तरह से कर सकते हो, ठीक है, आराम से बना सकते हो वेबसाइट। कोड स्मैशर के होम पे आऊँगा, अब मैं आ गया हूँ ब्लॉग में, अब मैं आ गया हूँ अबाउट अस में, अब मैं आ गया हूँ कॉन्टैक्ट अस में। अब ब्लॉग में मुझे इमेज थोड़ी बड़ी दिख रही है तो मैं ब्लॉग वाले पेज की इमेज को थोड़ा छोटा करूँगा। तो मैं ऑब्वियसली मेरी ये अभी इतना अच्छा नहीं दिख रहा है, मुझे पता है मुझे, मेरा ये ब्लॉग इतना अच्छा नहीं दिख रहा है, तो मैं यहाँ पर आऊँगा और उसके बाद मैं अपने अबाउट अस में आऊँगा और ये जो इमेज यहाँ पर मैंने रखी हुई है इसको मैं बड़ा छोटा कर सकता हूँ इस तरह से। देखो ड्रैग एंड ड्रॉप करके ही मैं इसको बड़ा छोटा कर सकता हूँ, इतना बड़ा मैंने कर लिया इसको, अब मैं अपडेट कर सकता हूँ। और यहाँ पर अबाउट अस में मेरी इमेज अपडेट हो गई, देखो थोड़ी बड़ी कर ली मैंने। अब ऑब्वियसली अच्छी नहीं दिख रही है, आई एक्नॉलेज that, लेकिन अभी आप लोगों को एक वेबसाइट बेसिक बनाना आ गई कि देखो भाई पेज क्या होता है और हमारा पोस्ट क्या होता है WordPress में, और उसके बाद हमारा यहाँ पर किस तरह से हम ये जो स्ट्रक्चर ये चेंज करते हैं, डेट वगैरह ना आए ऊपर कोई भी पोस्ट अगर खोलें तो, तो वो सारी चीज़ें आप लोगों को पता चल गई। और ये जो थीम है ना, टू बी ऑनेस्ट उतना अच्छा नहीं है, ठीक है, तो वो चीज़ भी हम लोगों को ध्यान में रखनी है। अब देखो यहाँ पर सर्च में अगर मैं पाइथन लिखूँ और एंटर मारूँ तो देखो पाइथन प्रोग्रामिंग वाला मेरा एक सर्च रिजल्ट में आ गया है। तो आप इस ब्लॉग को एज it is use कर सकते हो जाके, सर्च वर्च सब चलेगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर मैं एक चीज़ आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि अगर मैं यहाँ पर जाऊँ ब्लॉग वाले पेज में तो ये इमेज थोड़ा बड़ा दिख रहा है मुझे, थोड़ा इसकी लंबाई थोड़ी ज़्यादा दिख रही है इमेज की, तो मैं क्या कर सकता हूँ इसको ठीक करने के लिए, मैं इसको ठीक करने के लिए आ सकता हूँ यहाँ पर अपने पोस्ट में और पाइथन प्रोग्रामिंग वाले पोस्ट में यहाँ पर फीचर्ड इमेज को रिप्लेस इमेज कर सकता हूँ, फिर उसके बाद यहाँ पर एडिट इमेज कर सकता हूँ इसको, फिर उसके बाद यहाँ पर मैं या तो क्रॉप कर सकता हूँ इस इमेज को, अगर मैं इतनी चाहता हूँ, मान लो ऐसे चाहता हूँ इतनी, तो मैं इसको क्रॉप करके इस तरह से ऐसे कर सकता हूँ। और मैंने ये क्रॉपिंग कर ली अपनी, मैं यहाँ पर इसको स्केल कर सकता हूँ, यहाँ पर क्रॉप पे क्लिक करना पड़ेगा, सॉरी मुझे नॉट स्केल, यहाँ क्रॉप पे क्लिक करना पड़ेगा, क्रॉप करने के बाद और फिर सेव पे क्लिक करना पड़ेगा। तो ये करके मैं सेट फीचर्ड इमेज करूँगा और यहाँ पर मैं रिमूव फीचर्ड इमेज करके वापस से इस वाली फीचर्ड इमेज को लगा दूंगा, ठीक है। और सेट फीचर्ड इमेज कर दिया मैंने, और यहाँ पर मैंने क्योंकि इसको सेव कर दिया इमेज को, अब मैं रिलोड करूँगा तो देखो ये थोड़ी छोटी पड़ गई, ठीक है। तो मुझे ऐसे ही चाहिए इमेज, थोड़ी सी मुझे रेक्टेंगुलर इमेज चाहिए, क्योंकि ज़्यादा बड़ी भी होगी ना अगर इमेज मेरी तब भी क्या होगा, प्रॉब्लम पड़ेगी मुझे। तो अभी हाँ ये पोस्ट मेरा बिल्कुल सही सही दिख रहा है, एक इमेज है, फिर पोस्ट है, फिर एक इमेज अगर हेलो वर्ल्ड की है तो वो होगी, पोस्ट होगी। अगर मैं रिमूव कर दूँ फीचर्ड इमेज तो भी मतलब it depends, ठीक है, आपको जैसा अच्छा लगे आप वैसा कर सकते हो, ठीक है।
तो इस तरह से आपकी यहाँ फीचर्ड इमेज है, यहाँ नहीं है हेलो वर्ल्ड वाले में, तो डिपेंड करता है, आप जैसे चाहो उसको कर सकते हो। और कैटेगरीज बना बना के आप लोग अलग अलग कैटेगरीज में यहाँ पर डाल सकते हो, ठीक है। सो आई होप कि ये चीज़ समझ में आप लोगों को आ गई होगी। अच्छा जी, ये हमने किया। अब यहाँ कस्टमाइज़ ये दिख रहा है, इसको ज़रा एक्सप्लोर करते हैं। अगर आप ऊपर यहाँ कस्टमाइज़ पे क्लिक करते हो तो आप इसको डायरेक्टली कस्टमाइज़ कर सकते हो और यहाँ पर तमाम ऑप्शंस आप लोगों को मिलते हैं। एक एडवाइस देना चाहूँगा आप लोगों को, कभी भी ना आप परेशान मत हो जाना इसको देख कर कि यार मुझसे नहीं होगा, क्योंकि मैं बता रहा हूँ मेरी अर्ली स्टेज की सबसे बड़ी गलती ये थी कि मैंने WordPress का ये डैशबोर्ड देखकर मैं भाग गया था। आप मत भागना, ठीक है। मैं भाग गया था, मैं पीछे मुड़ गया था, मैंने कहा नहीं होगा यार मेरे से। और एक और बात मैं बताऊँ, मुझे कुछ ऑनलाइन ट्यूटोरियल अच्छा नहीं मिला था, मैंने बहुत खोजा था, मुझे कुछ ऐसी कोई चीज़ नहीं मिली थी जो मुझे सिखा दे WordPress, तो मैं पीछे मुड़ के भाग गया था, मैंने कहा नहीं होगा मुझसे। मुझे क्या करना चाहिए था, मुझे सिर्फ वो ऑप्शंस एक्सप्लोर करने चाहिए थे जो कि मुझे चाहिए, लेकिन मुझे किसी ने पोस्ट पेज के बीच में जो अंतर है वो नहीं बताया, मुझे किसी ने प्लगइन्स और इस सब चीज़ों के बारे में नहीं बताया। लेकिन उसके बाद मैंने खुद टाइम स्पेंड करके, गलतियाँ करके, पीछे पढ़ के इस चीज़ के सीखा, पंद्रह बीस तीस वेबसाइटें बनाई WordPress में, तो खुद ही समझ में आ गया टाइम के साथ साथ कि अच्छा ये ये होता है, इतनी छोटी सी बात थी, ऐसे करके मुझे समझ में आया, ठीक है। तो वही चीज़ कोशिश है कि मैं आप लोगों को बता दूं जल्दी से। एनीवेज हम यहाँ पर भी इस कस्टमाइजेशन को देखते हैं क्या क्या हो सकता है। तो देखो साइट टाइटल और टैगलाइन यहीं पर आप कस्टमाइज़ कर सकते हो, फिर आप साइट आइकन चूज़ कर सकते हो जो कि यहाँ पर आता है। तो चलो साइट आइकन भी डाल देते हैं। मान लो मैं यही रखना चाहता हूँ साइट आइकन, तो मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ और क्रॉप कर लेता हूँ इमेज को, और ये देखो यहाँ पर साइट आइकन आ गया। आप कुछ अच्छा सा साइट आइकन डाल लेना, ये थोड़ा अजीब लग रहा है, लेकिन मैं सिर्फ अभी यहाँ पर आपको बता रहा हूँ, एक और वेबसाइट अभी हम बताएंगे। और हाँ, सबसे इंपॉर्टेंट, पब्लिश पर क्लिक करना मत भूलना, क्योंकि यहाँ क्लिक आपने नहीं किया ना अगर, तो आपके चेंजेस सेव नहीं होंगे। फिर से बैक जाओ, फिर यहाँ पर देखो कलर्स में आ जाओ, फिर हेडर टेक्स्ट का कलर यहाँ पर आप चेंज कर सकते हो इस तरह से। देखो यहाँ पर ये कह रहा है कि हेडर टेक्स्ट का कलर आप क्या रखना चाहते हो, मैं ब्लैक ही रखना चाहता हूँ यार, इसको मैं नहीं छेड़ना चाहता। अगर जैसे मान लो मैंने ये कर दिया इसको ऐसे, और उसके बाद मैं यहाँ पर इसको कर दूँ पब्लिश, तो ये चेंज हो गया देखो। लेकिन यार मैं नहीं करना चाहता इसके साथ छेड़खानी, मुझे ब्लैक ही सही लग रहा है। उसके बाद आपके पास मेन्यूज़ में है कि करंटली सेट टू मेन, आपकी जो मेन मेन्यू है ये वाली, वो आपने मेन मेन्यू के नाम से बनाई थी जो वो सेट कर रखी है, ठीक है। आप नई मेन्यू बनाकर उसको लगा सकते हो, ऊपर आप मेन्यू लगा सकते हो, फुटर में भी मेन्यू होती है वो लगा सकते हो, तो वो भी बताऊंगा मैं आप लोगों को। तो वो सारी चीज़ें, ठीक है। अब यहाँ पर मैं बैक करूँगा, विजेट्स में आऊँगा और यहाँ पर आप विजेट्स वगैरह लगा सकते हो। अभी मैं रिकमेंड नहीं करता हूँ आप इसको देखो ज़्यादा। और भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं टाइपोग्राफी में, साइज़ वगैरह चेंज कर सकते हो आप। जैसे कि अगर मैं जनरल में आ जाऊँ और बॉडी में आ जाऊँ तो ये देखो यहाँ पर इसका फॉन्ट साइज़ अगर मान लो मैं इसको 199 कर दूँ, किस चीज़ का हो गया साइज़, इसका साइज़ बड़ा हो गया देखो, तो ये साइज़ आप छोटे बड़े कर सकते हो। 19 पिक्सल मैंने कर दिया, थोड़ा बड़ा अगर आपको विजिबल रखना है इस चीज़ को वो कर सकते हो आप लोग। तो वो सब चीज़ें आपके ऊपर डिपेंड करती हैं, ठीक है।
फिर और चीज़ें हैं यहाँ पर, जैसे कि फॉन्ट वेट है, फॉन्ट फैमिली है, text transform, font size, line height, ये देखो लाइन हाइट आप इसको चेंज कर सकते हो, फॉन्ट कलर चेंज कर सकते हो। फ़ोन में देखो आपका ये ऐसे दिख रहा है, आपका ये ऐसे दिख रहा है, मेन्यू आपकी ऐसे दिखेगी। तो ये सारी की सारी चीज़ें जो है आपको ऑलरेडी थीम में मिलती हैं। मैं इसको बैक करूँगा और उसके बाद मैं यहाँ पर सिमिलरली और चीज़ें जो है उसमें मैं आ जाऊँगा, जैसे कि आप लोगों को अगर मैं दिखाऊँ मेन मेन्यू के अंदर आप कस्टमाइजेशन कर सकते हो, साइड बार विजिट में कस्टमाइजेशन कर सकते हो। तो ये सारे ऐसे ऑप्शन हैं जो कि शायद आपको याद भी ना रहें और याद रहने भी नहीं चाहिए। खुद ब खुद आप एक्सप्लोर करो, बहुत सारी चीज़ें हैं, टॉप बार, साइड बार, ये वो सब चीज़ें आप लोग यहाँ से डाल सकते हो। फॉन्ट साइज़ को ज़्यादा बढ़ा के देखो किस चीज़ का बदल रहा है, पता चल जाएगा आपको किस चीज़ का ये है फॉन्ट साइज़। एक्सप्लोर करो इसको, कस्टमाइजेशन वाली टैब को, ठीक है। चलो अभी के लिए मैं इसको पब्लिश कर देता हूँ जितना भी हुआ है, और डायरेक्टली भी क्लिक करके आप कर सकते हो इसको। यहाँ पर क्लिक करोगे तो इसको ऊपर नीचे कर सकते हो, सर्च को नीचे जैसे मैं करना चाहूँ रीसेंट पोस्ट के बाद, हालांकि ऊपर ही सही लग रहा है। और उसके बाद रीसेंट कमेंट अगर हटाना चाहते हो तो इसको आप रिमूव कर सकते हो विजिट को। इसे मैं रीसेंट कमेंट नहीं दिखाना चाहता, यहाँ पर हटा दूंगा, सिर्फ सर्च और रीसेंट पोस्ट दिखाना चाहता हूँ, पब्लिश कर दूंगा। यहाँ पर मेरा जो है ये इस तरह से चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो आप लोग जो है आराम से इसको कर सकते हो। अब जैसे ये मुझे छोटा लग रहा है ये जो है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पर ढूंढूंगा ये कहाँ पर है। जो मेरी मेन्यूज़ हैं इसमें मैं मेन मेन्यू को चूज़ करूँगा और इसका मुझे बेसिकली फॉन्ट साइज़ चाहिए। तो मैं फॉन्ट साइज़ इसका कहाँ से देखूँगा, मुझे जाना पड़ेगा टाइपोग्राफी में, उसके बाद मेन मेन्यू में, और उसके बाद यहाँ पर मैं इसको करने की कोशिश करता हूँ 17 पिक्सल्स। आई थिंक 17 में छोटा लग रहा है मुझे, मैं थोड़ा और बड़ा करना चाहता हूँ इसको, मुझे चाहिए 19 पिक्सल्स। इनफैक्ट अगर मैं 20 कर दूँ तब भी सही लग रहा है ये, क्योंकि ये मेरी मेन मेन्यू है, ये अच्छी दिखनी चाहिए, ठीक है। तो अभी मैं इसको पब्लिश कर दूंगा, ठीक है। और ये कोड स्मैशर जो मेरा लिखा हुआ है, जो कि मेरा क्या है, मेरा लोगो है, उसके साइज़ को भी अगर मैं 28 कर दूँ तो शायद थोड़ा सही रहेगा। हाँ, पब्लिश कर दिया मैंने अभी, ठीक है। तो ये करके मैं क्या कर सकता हूँ, इसको बंद कर सकता हूँ इस तरह से, और मेरा जो ब्लॉग है वो यहाँ पर देखो चेंज होके आ गया है। जो जो मैंने किए थे चेंजेस वो हो गए। तो home, blog, about us, contact us, ये सारी की सारी चीज़ें आप बना सकते हो आराम से। आपकी WordPress website तैयार है। होम पे आप कुछ भी मन चाहे लगा सकते हो, कोई यहाँ पर इमेज वगैरह लगा दो, यहाँ पर कुछ लिख लगा दो। अब यहाँ पर डायरेक्टली शायद आप लोग ज़्यादा ना कर पाओ। अच्छा एक चीज़ यहाँ पर, ये जो copyright ocean W P theme by Nick लिखा हुआ है, इसको ज़रा सा चेंज करते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो कस्टमाइज़ पे जाएंगे हम लोग, और कस्टमाइज़ पे जाने के बाद हम लोग क्या करेंगे, फुटर बॉटम पे जाएंगे, उसके बाद इसको चेंज करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिखूँगा कॉपीराइट, और क्या लिखूँ यहाँ पर कॉपीराइट लिख देता हूँ अपना कोड मैशर्स डॉट। अच्छा मैं अगर कंट्रोल जी करूँ यहाँ पर तो ओशन डब्ल्यू पी डेट की जगह पे मैं क्या करूँगा, यहाँ पर लिख दूंगा 2020 और यहाँ पर लिख दूंगा Code smashers dot com, simple, एकदम सिंपल सा फुटर, सिंपल ही अच्छा लगता है। बंद किया इसको और यहाँ पर देखो कोड स्मैशर्स डॉट कॉम, इसको मैंने ऐसे किया, देखो कोड स्मैशर्स डॉट कॉम, कुछ भी यहाँ पर निक विक कुछ लिखा हुआ नहीं आ रहा है, जो कि पहले लिख कर आ रहा था, जो थीम का होता था उसका नाम लिख कर आ रहा था, तो यहाँ पर देखो वो लिख कर अब नहीं आ रहा है। आपने कस्टमाइज़ कर लिया थीम। अब आप और पोस्ट डालोगे अगर इसमें तो कितने पोस्ट दिखेंगे यहाँ पर आपके, मैं दिखाता हूँ आप लोगों को और पोस्ट ऐड करके। तो यहाँ पर अगर आप जाएँ सेटिंग्स में और उसके बाद रीडिंग में जाएँ तो यहाँ पर एक ब्लॉग में कितने पोस्ट दिखने चाहिए, ये यहाँ पर मैं वन करूँ अगर, तो यहाँ पर देखो सिर्फ एक पोस्ट दिख रहा है और यहाँ पर नंबर लिख के आ गए, दूसरे पेज पे दिखेगा अब दूसरा पोस्ट। तो ऐसा वैसे जनरली आप करोगे नहीं, एक पेज पे कम से कम दस पोस्ट दिखाओ, दस नहीं तो सात आठ तो दिखाओ, उसके बाद पेजिनेशन लगा दो, इसको पेजिंग बोलते हैं, और ये ऑटोमेटिकली आता है थीम के साथ, तो आपको करने की ज़रूरत नहीं है। सर्च ऑटोमेटिकली आता है थीम के साथ, आपको करने की ज़रूरत नहीं है। देखो हेलो वर्ल्ड यहाँ पर खुल गया। तो इस तरह से सर्चिंग आती है थीम के साथ, सब चीज़ें थीम के साथ आती हैं, ठीक है। तो अनकैटेगराइज्ड वाला मैं ये पोस्ट तो डिलीट ही कर दूंगा, बट अभी के लिए रख रहा हूँ, ठीक है। यहाँ से सर्च कर सकते हैं, यहाँ से कॉन्टैक्ट अस कर सकते हैं, अबाउट अस कर सकते हैं, ब्लॉग, होम, सब कुछ एकदम रेडी है, ठीक है। I hope कि आप लोगों को ये चीज़ यार क्लियर हो गई होगी अब। सो गाइस अब काफ़ी चीज़ें हमने कर ली हैं, लेकिन यहाँ पर मुझे एक चीज़ और चाहिए। देखो होम पेज तो यहाँ पर मैं बना लूँगा, कुछ ना कुछ करके सेट करके बना लूँगा, एक सिंपल वेबसाइट में खड़ी करना चाहता हूँ एक्चुअली। होम पेज बन जाएगा, ब्लॉग पेज बन चुका है। अच्छा ब्लॉग पेज में अगर ये इमेज मुझे हटानी है सिर्फ ब्लॉग पेज के लिए तो भी बताता हूँ आपको। कस्टमाइज में जाना, उसके बाद ब्लॉग में जाना, खुल जाए एक मिनट ये। अब ये चीज़ें ना आप लोग सोच रहे हो कि मुझे कैसे याद है कि ब्लॉग में जाना है और फिर उसके बाद यहाँ पर ब्लॉग एंट्रीज में जाना है और यहाँ पर फीचर्ड इमेज की जो आंख है इसको क्लिक करोगे तो ये गायब हो जाएगा। टाइटल तो आप ऑब्वियसली चाहोगे दिखे, तो इसको हटाना मत। फिर यहाँ पे मेटा में भी क्या क्या रखना है क्या क्या नहीं रखना है वो आप दिखा सकते हो। जैसे किसने लिखा है मैं नहीं दिखाना चाहता यहाँ पर, ठीक है, तो मैं यहाँ पे ऑथर को हटा दूंगा, कमेंट्स कितने वो हटाना चाहता हूँ वो कर सकता हूँ। तो यहाँ पर चीज़ें मैं उसको कर लूँगा आराम से और फिर पब्लिश कर दूंगा मैं अगर यहाँ पर, तो देखो यहाँ पर ये पब्लिश हो गया है। अब यहाँ पर फीचर्ड इमेज हटी नहीं है, ये मत समझ लेना कि फीचर्ड इमेज हट चुकी है। फीचर्ड इमेज सिर्फ यहाँ के लिए हटी है क्योंकि थोड़ी अजीब लग रही थी। अब ये खोलूंगा तो ये फीचर्ड इमेज यहाँ पर है, ये ब्लॉग पेज है मेरा, यहाँ पर है, ठीक है। तो ये सारे ऑप्शंस आपको कस्टमाइज में मिलेंगे। कस्टमाइज एक ऐसी चीज़ है जिसके ऑप्शंस अच्छों अच्छों को याद नहीं रहते हैं, जो कि रोज़ चलाते हैं ना WordPress दिन में दस दस बार, वो भी भूल जाते हैं, तो उनको भी ढूंढने पड़ जाते हैं कभी कभी। तो ये चीज़ें एक्सपीरियंस से आती है, याद नहीं करना ये चीज़ें। कॉन्सेप्ट समझो, ये समझो कि क्या पोस्ट है क्या पेज है। अंतर मैंने बता दिया, पेज जो होते हैं वो लिमिटेड होते हैं, पोस्ट होते हैं वो रोज़ ऐड होते हैं। पेज एक बार ऐड होके वेबसाइट बन जाती है, ठीक है। पेज और पोस्ट में ये डिफरेंस है। फिर उसके बाद कमेंट्स होते हैं जो यूज़र करते हैं, फिर उसके बाद थीम होता है कैसी वेबसाइट दिख रही है, फिर उसके बाद प्लगइन होते हैं जो कि फंक्शनैलिटी को बढ़ा देते हैं। अभी करवाता हूँ एक प्लगइन इंस्टॉल, लेकिन उससे पहले यहाँ पर आ जाते हैं। फिर सेटिंग्स के अंदर रीडिंग में क्या दिखाना चाहते हो होम पेज पे, क्या दिखाना चाहते हो पोस्ट पेज पे। फिर जनरल में आके आप लोग यहाँ पर साइट का टाइटल, टैगलाइन, ये सब चीज़ें बदल सकते हो। परमालिंक्स में आके डेटे वेटे दिखें या फिर आपकी ये चीज़ दिखे, क्या दिखे, इस चीज़ को आप लोग कर सकते हो। तो वो सारी चीज़ें जो है आपके कंट्रोल में है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ बाकी के ऑप्शन बेकार है, बाकी के ऑप्शन को भी एक्सप्लोर करना, लेकिन मेरे हिसाब से इतने से चालू हो जाओगे आप और फिर उसके बाद पैसे वैसे कमाओगे ना, खुद इंटरेस्ट आने लगेगा WordPress में, खुद ही करोगे आके आप लोग। चलो अब एक काम करते हैं, यहाँ पर सब कुछ सही चल रहा है, ये जो फालतू के पेजेस हैं इनको बंद करता हूँ, साइट के होम पेज पर आता हूँ। ये आप डिज़ाइन खुद करना, हटाना वो साइड बार हटा लेना, लगाना है तो लगा लेना, ठीक है। ब्लॉग भी मेरा बिल्कुल सही आ गया है यहाँ पर। अब हाँ यार एक चीज़ करना है यहाँ पर, मैंने आपको सिर्फ बताने के लिए बताया था, यहाँ पर रीडिंग में जाऊँगा और इसको नंबर ऑफ पोस्ट को सात करूँगा, कम से कम एक पेज पर सात पोस्ट तो दिखे, एक पोस्ट का तो कोई मतलब ही नहीं है, यहाँ पर सात पोस्ट दिखे। कंटिन्यू रीडिंग कोई करे फिर पढ़े, वो उसकी मर्जी है, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर अबाउट अस में आप बता देना कि मैं जो है एक बहुत अच्छा इंसान हूँ और ये वो सब आप लिख सकते हो यहाँ पर। और उसके बाद कॉन्टैक्ट अस में मुझे चाहिए एक फॉर्म, कोई मुझे अगर संपर्क करना चाहता है तो वो कैसे करेगा, ये एक मेरे लिए बहुत ज़रूरी चीज़ है, ठीक है। तो एक काम करते हैं, कॉन्टैक्ट अस को एक फॉर्म देने से पहले एक प्लगइन इंस्टॉल करते हैं। प्लगइन्स में आप जाओ और बाय द वे अगर आप लोग यहाँ पर अपीयरेंस और Themes में जाओ तो यहाँ पर ये कह रहा है this theme recommends following plugins, Elementor, Ocean Extra और डब्ल्यू पी फॉर्म्स। ये तीन प्लगइन्स इंस्टॉल मांग रहा है ये थीम, मतलब रिकमेंड करता है, ज़रूरी नहीं है रिकमेंड करता है कि भाई कर लो। तो आप एक काम करो, यहाँ पर बिगिन इंस्टॉलिंग प्लगइन्स, ठीक है, ये करके इन सारे के सारे प्लगइन्स को कर लो आप लोग इंस्टॉल, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करूँगा मैं, इनको करूँगा सेलेक्ट और यहाँ पर इंस्टॉल और अप्लाई, ठीक है, इन सबको कर लूँगा मैं इंस्टॉल। अब ये इंस्टॉल होना चालू हो गए प्लगइन, ठीक है। तो ये क्या है प्लगइन? प्लगइन क्या है कि इंटरनेट से ये डाउनलोड कर रहा है। मेक श्योर कि आप इंटरनेट से कनेक्टेड रहें, अगर इंटरनेट नहीं है तो पड़ जाएगी प्रॉब्लम आपको, चाहे आप थीम डाउनलोड कर रहे हैं, चाहे आप लोग ये इस तरह से ये डाउनलोड कर रहे हैं, आप लोगों को दिक्कत पड़ सकती है। बाय द वे अगर मुझे आपको बताना हो, जितनी देर में ये प्लगइन इंस्टॉल हो रहे हैं उतनी देर में मैं एक काम करता हूँ, आप लोगों को यहाँ पर दिखाता हूँ कि ये जो हमारा Themes हैं कहाँ पर इंस्टॉल होते हैं। तो ये XAMPP के एच टी डॉक्स के अंदर अगर आप लोग आओ और WordPress के अंदर आओ, फिर उसके बाद डब्ल्यू पी कंटेंट में आओ और थीम में आओ, तो ये देखो यहाँ पर ये दो थीम हमारे इंस्टॉल है। एक तो 2017 इंस्टॉल कर रखा है हमने और एक ओशन डब्ल्यू पी कर रखा है। अब अगर आप लोगों को किसी भी पॉइंट पे ये थीम बाहर से डाउनलोड करना है, जैसे कि WordPress dot O R G से Themes अगर आप लोगों को डाउनलोड करने हैं, आप यहाँ Themes में जाओ और यहाँ पर आप लोग डाउनलोड कर सकते हो थीम। तो आप यहाँ पर डाउनलोड पे क्लिक करोगे अगर तो ये थीम डाउनलोड हो जाएगा यहाँ पर, ठीक है। मेरे को नहीं चाहिए अभी, मैं कैंसिल कर रहा हूँ, लेकिन यहाँ से भी आप डाउनलोड कर सकते हो इन Themes को। और इन Themes को डाउनलोड करने के बाद आप क्या करोगे कि आराम से इन Themes को इस्तेमाल कर सकते हो, एक्सट्रैक्ट करके यहाँ पर बिखेर देना इनको। यहाँ पर जैसे कि ये ओशन डब्ल्यू पी यहाँ पर है, उस जिप फाइल को एक्सट्रैक्ट करके यहाँ डालोगे तो एक तरीका ये भी है Themes का। लेकिन वही बात आ गई ना कि ऐसे क्यों करना है, अगर यहाँ कोई प्रॉब्लम आए तब आप कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर ये कह रहा है प्लग इन एक्सपेक्टेड, अब यहाँ पर ये एरर इसलिए आ रहा है क्योंकि देखो क्या है ना कि मैंने ऑलरेडी जो हेडर है उसको मॉडिफाई कर दिया था इसके, ठीक है, तो ये उसको ओवरराइट नहीं कर पा रहा है, तो कोई एरर आ रहा है। तो अगर मैं थीम को इंस्टॉल करने के बाद ही सारे प्लगइन्स को इंस्टॉल करता तो शायद ये एरर नहीं आता। तो एक प्लगइन हमने मिस कर दिया इस थीम के लिए, और मुझे चाहिए भी नहीं यार, मैंने अपनी वेबसाइट को बेसिक रखना है क्योंकि मैं एक और वेबसाइट अभी बनाने वाला हूँ, वहाँ पर मैं सारी तोप मारूंगा। अभी के लिए मैं इसको रहने देता हूँ। तो अगर मैं आऊँ यहाँ प्लगइन्स पर क्लिक करूँ तो देखता हूँ कौन कौन से मेरे प्लगइन यहाँ पर इंस्टॉल हो चुके हैं। तो इंस्टॉल्ड प्लगइन्स में कौन कौन सा है, मेरा एक तो एलिमेंटर आ गया है, एक ओशन एक्स्ट्रा आ गया है और एक डब्ल्यू पी फॉर्म लाइट आ गया है, ठीक है। तो ये ओशन एक्स्ट्रा मुझे वैसे नहीं चाहिए प्लगइन क्योंकि मेरी जो वेबसाइट है वो ऑलरेडी सही दिखाई दे रही है। तो यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ कि इसको डीएक्टिवेट कर देता हूँ ओशन एक्स्ट्रा को, मुझे ये नहीं चाहिए। और ये चीज़ आप लोग बाद में एक्सप्लोर करना है, प्लगइन क्या करता है, इसकी डिटेल्स और अलग अलग प्लगइन्स बहुत सारे होते हैं, लेकिन मैं इस प्लगइन को अभी यूज़ नहीं कर रहा हूँ। मैं यूज़ करने वाला हूँ एलिमेंटर को और मैं यूज़ करने वाला हूँ उसके बाद डब्ल्यू पी फॉर्म्स लाइट को, ठीक है। तो डब्ल्यू पी फॉर्म्स लाइट क्या है, इसको कैसे यूज़ करना है, तो देखो यहाँ पर जैसे ही प्लगइन इंस्टॉल हुआ यहाँ पर एक डब्ल्यू पी फॉर्म्स करके आ गया, ये बन के आ गया। मैं क्या करूँगा, इसको स्किप चैलेंज करता हूँ मैं और एक ऐड न्यू फॉर्म करता हूँ और इस फॉर्म का नाम होगा कॉन्टैक्ट अस। देखो एकदम ईजी टू यूज़ है, ठीक है, सिंपल कॉन्टैक्ट फॉर्म, एकदम सिंपल कॉन्टैक्ट फॉर्म मुझे बनाना है और इस टेम्पलेट को मैं रखूँगा और मे बी मैं यहाँ पर एक नई फील्ड ऐड करूँगा। मैं एक सिंगल टेक्स्ट फील्ड ऐड करूँगा यहाँ पर और मैं कहूँगा कि आ, मैं इसका नाम रखूँगा टेल अस अबाउट योरसेल्फ और ये रिक्वायर्ड भी है, ठीक है। तो रिक्वायर्ड में स्टार आ जाएगा कि अगर आपने नहीं भरा तो फॉर्म सबमिट नहीं होगा, ठीक है। सिंपल सा फॉर्म बनाया, सेव कर दिया इस फॉर्म को मैंने, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, अब मैं इसको बंद करूँगा यहाँ पर क्रॉस पे क्लिक करके और मैं आ जाऊँगा अपने पेज में। अब मैं आ जाऊँगा कॉन्टैक्ट अस वाले पेज में। अब यहाँ पर ये टेबल तो मैं हटा दूंगा, इस टेबल को मैं यहाँ से हटा देता हूँ, रिमूव ब्लॉक करता हूँ और यहाँ पर मैं एक ऐड ब्लॉक करूँगा प्लस पे क्लिक करके और यहाँ पर मैं लिखूँगा डब्ल्यू पी फॉर्म्स और यहाँ पर मैं कॉन्टैक्ट अस वाला फॉर्म जो है सेलेक्ट कर लूँगा। सिंपल सी कहानी है, ठीक है। और इसको अपडेट कर दूंगा और अब मैं अगर इसको रिलोड करूँगा तो देखो यहाँ पर मेरा सिंपल सा फॉर्म आ गया है। तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा हैरी और उसके बाद Harry at the rate of Harry dot com, I am good और comment you are the best, ठीक है। ये करके मैं सबमिट करूँगा तो ये कह रहा है दिस इज़ रिक्वायर्ड, ठीक है। सबमिट किया मैंने, ये कह रहा है सेंडिंग और ये देखो कह रहा है thanks for contacting us, we will be in touch with you shortly, ठीक है। अब इस टेक्स्ट को भी आप चेंज कर सकते हो। ऑलराइट गाइस, तो आप यहाँ पर डब्ल्यू बी फॉर्म्स में अगर एंट्रीज में जाओगे तो आप लोगों को बोलेगा कि पैसा देकर खरीदो और आप लोगों को वो नहीं करना है। आप लोग को रादर करना क्या है, आना है यहाँ पर एस एम टी पी पे क्लिक करना है और W P mail S M T P यहाँ पर इंस्टॉल करने के लिए बोलेगा, उस पर क्लिक करना और आपका इंस्टॉल हो जाएगा। जैसे कि मेरा यहाँ पर इंस्टॉल हो गया है। फिर आप लोग यहाँ पर setup W P mail S M T P इस पर क्लिक करो और यहाँ पर देखो मैंने फ्रॉम ईमेल अपना डाल दिया है, फ्रॉम नेम डाल दिया है, सब कुछ यहाँ पर मैंने दे दिया है। और ये करने के बाद मैं क्या करूँगा, इसको सेव सेटिंग्स कर दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं सेव सेटिंग कर दूंगा और यहाँ पर ये कह रहा है thanks for using W P mail S M T P to complete the plugin setup and start sending emails. आपको अपना मेलर जो है वो कॉन्फ़िगर करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं जीमेल को सेटअप करूँ तो यहाँ पर देखो ये क्लाइंट आईडी क्लाइंट सीक्रेट मांग रहा है। यहाँ पर मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहता हूँ कि ये जो आपका मेलर है, अगर आप डिफ़ॉल्ट चुन रहे हो, पीएचपी चुन रहे हो, तो ये काम नहीं करेगा आपका लोकल होस्ट में, आपकी वेबसाइट पे जाकर काम करेगा। और ये जो डब्ल्यू पी फॉर्म्स है, इसकी जो एंट्रीज़ हैं वो अगर आप देखना चाहते हो यहीं के यहीं तो वो पेड है। तो और भी प्लगइन्स हैं लेकिन ये सिंपलेस्ट मुझे लगता है मेरे हिसाब से। अगर आप स्टार्ट कर रहे हो तो आप लोग यहाँ पर डिफ़ॉल्ट ये चूज़ करके अपने ईमेल पर रिसीव कर सकते हो जो आपका ये है, आपकी जो एंट्रीज़ हैं वो आप ईमेल पर रिसीव कर लेना और बाद में जब आप पैसे कमा लो तो कोई पेड प्लगइन लगा लेना या फिर और कोई सॉल्यूशन देख लेना। जैसे जैसे नॉलेज आपकी बढ़ेगी आप जो कॉम्प्लेक्स प्लगइन्स हैं वो भी यूज़ करना सीख जाओगे। ये थोड़ा स्ट्रेट फॉरवर्ड है इसलिए मैंने ये यूज़ किया है, ठीक है। तो अभी हमारे पास यहाँ पर कॉन्टैक्ट अस में एक कॉन्टैक्ट फॉर्म भी आ गया है जिसका कॉन्टेंट हमको तब मिलेगा ईमेल पर जब हम लोग होस्टिंग करेंगे। अभी मैंने होस्टिंग करी नहीं है इस वेबसाइट की। और यहाँ पर ये हमारा होम पेज है जो कि मैंने नहीं बनाया है। यहाँ पर आप इमेजेस लगा सकते हो, यहाँ पर कोई कंटेंट डाल सकते हो, आप इसको पेज बिल्डर से बना सकते हो जो कि मैं अभी थोड़ी देर में आपको बताऊंगा। आप ब्लॉग यहाँ पर जो है आपका एकदम सेटअप हो चुका है। अबाउट अस में आप कुछ लिख सकते हो अपने बारे में, कॉन्टैक्ट अस में आप कुछ लिख सकते हो अपने बारे में। अब जैसे होम है मेरा ये, अगर मैं पेजेस में जाऊँ, इसको मैं लीव कर देता हूँ अभी। आप लोग वो जो डब्ल्यू पी फॉर्म्स का प्लगइन था, W P forms S M T P वाला, उसको डिफ़ॉल्ट जब आप चुनोगे तो आपको ईमेल आने लगेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अभी क्या करूँगा कि ब्लॉग पेज नहीं, मुझे चाहिए था about page, in fact home page से स्टार्ट करता हूँ, ठीक है। तो मैं पाइथन डॉट ऑर्ग से थोड़ा कंटेंट उठाने वाला हूँ। ओके, तो यहाँ से करूँगा इस तरह से, इसको अपडेट करता हूँ। और यहाँ पर कहाँ गई मेरी वेबसाइट, प्रीव्यू, ये रहा प्रीव्यू। और यहाँ पर रिलोड करूँगा तो देखो Python programming is a very welcome to, ऐसे कुछ लिख देता हूँ, एक बड़ी सी हेडिंग लगा देता हूँ यहाँ पर। और यहाँ पर मैं कुछ ऐसे लिखूँगा वेलकम टू. तो मैं एक काम करूँगा, यहाँ पर इंसर्ट बिफोर करूँगा और यहाँ पर लिखूँगा वेलकम टू दी, क्या नाम था मेरा, कोड स्मैशर्स, ठीक है। और मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि यहाँ पर कुछ बड़ा सा लगाता हूँ यार, कुछ ऐसी चीज़ जो कि थोड़ी बड़ी हो। तो एक वीडियो लगा सकता हूँ मैं, मैं यूट्यूब पे जा सकता हूँ, यूट्यूब पे जाके एक मैं यहाँ पर कोडिंग वीडियो लिख देता हूँ और यहाँ पर इसी को यूज़ कर लेता हूँ जो पहला आया मेरा। और यहाँ पर क्या करूँगा मैं, इसको लगा दूंगा, मैं कहूँगा इंसर्ट फ्रॉम यूआरएल और इंसर्ट फ्रॉम यूआरएल करके मैं यहाँ पर इसको एम्बेड कर लूँगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखो बहुत सारे ऑप्शंस हैं इसके, ग्रुप है और ये है लाइन सेंटर है और अभी के लिए इसको ऐसे ही रहने देता हूँ, ठीक है। मैंने सिंपल अपना लगा दिया ये और अपडेट कर देता हूँ इसको। ऑलराइट, सो मैंने इसको रिफ्रेश किया तो ये बिल्कुल सही हो गया। अब अगर आप लोग चाहते हो कि इसका साइज़ वगैरह बड़ा हो जाए तो आप इसको एडिट एज HTML भी कर सकते हो। तो अगर आप वो चाहते हो तो वो भी कर लेना। अब जैसे मैं अगर यहाँ से स्ट्रॉन्ग हटा दूँ, इसको सिर्फ एच वन टैग के अंदर रखूँ तो वो भी कर सकते हो। लेकिन अगर आप लोग एक कोडर नहीं हो कोई बात नहीं, चलेगा, बिना इसके भी काम हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अपडेट कर दूंगा इसको, ये अपडेट हो गया और मैं इसको यहाँ पर रिलोड करूँगा तो यहाँ पर ये वेलकम टू कोड स्मैशर्स लिख कर आ गया है। And I think we are good यार, बहुत सही है अभी तक। यहाँ पर थोड़ा और कंटेंट डाल देता तो शायद ठीक रहता है, ये कोई भी देख सकता है, मान लो कोड स्मैशर्स का इंट्रो वीडियो होता है ये, बट मैंने एक रैंडम वीडियो डाल दिया है। ब्लॉग के अंदर मेरा ब्लॉग है, अबाउट अस के अंदर मेरा यहाँ पे कंटेंट मैं और डाल सकता हूँ, और कॉन्टैक्ट अस के अंदर मेरा एक फॉर्म है। आई थिंक हमारी ये वेबसाइट कंप्लीट हो चुकी है। तो जल्दी से इसको कंप्लीट करने के लिए मैं जो मेरा अबाउट वाला पेज है उसको भी एडिट कर देता हूँ। तो यहाँ पर देखो अबाउट अस जो है उसको मैं यहाँ पर क्या करूँगा, क्या मैं वीडियो लगाऊँ? नहीं, वीडियो नहीं लगाता हूँ, मैं इसको हटा देता हूँ, रिमूव ब्लॉक, और मैं यहाँ पर हैरी कर देता हूँ, ठीक है, ऐसे लिख देता हूँ प्लैनेट। और उसी के साथ साथ मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि सिंपली इसको थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ, और इसको बड़ा करने के साथ साथ मैंने और भी चीज़ें इसमें करी हैं, डिफ़ॉल्ट रखता हूँ इसके स्टाइल को। और अगर आप लोग चाहो तो कुछ और लगा दो यहाँ पर मीडिया वगैरह, मैं भी इसको सिर्फ इतना ही रखता हूँ और आप लोग बाकी कंटेंट डाल लोगे, मुझे पता है, ठीक है। तो ये हमारी वेबसाइट अभी मेरे हिसाब से हो चुकी है कंप्लीट, और डेफिनेटली ये बहुत अच्छी वेबसाइट नहीं है, बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही है। लेकिन इस वेबसाइट ने हमें क्या सिखाया, इस वेबसाइट ने हमको WordPress सिखाया। WordPress में इसने हमें दिखाया कि पेज क्या होता है, हमें सिखाया पोस्ट क्या होता है। ये पोस्ट है, पाइथन प्रोग्रामिंग पोस्ट है, हेलो वर्ल्ड एक पोस्ट है, ये पूरा एक पेज है। एक दो तीन चार, चार पेजेस हैं इस वेबसाइट में। अगर मैं आप लोगों को यहाँ पर लेकर चलूँ पेजेस में तो ये चार पेजेस हैं यहाँ पर, एक दो तीन चार, ठीक है। About us, blog, contact us और होम, ये चार पेजेस से मिलकर बनी हुई वेबसाइट जो है ये हम लोगों को यहाँ पर इस तरह से रेंडर होकर दे रही है, ठीक है। तो इसको मैं बंद कर देता हूँ अभी, और ये वेबसाइट बिल्कुल सही है। अब आप लोगों को आ चुके हैं WordPress के बेसिक कॉन्सेप्ट्स, आपको आ गया है WordPress क्या है। अब हम बनाएंगे तगड़ी वाली वेबसाइट, और अब हम बनाएंगे एक ऐसी वेबसाइट जो कि मज़ेदार आप लोगों को मज़ा देगी, कि आप लोगों को भी लगेगा हाँ यार वेबसाइट कुछ बनाई है। अब यहाँ पर देखो एक एरर यहाँ पर आ रहा है, ये कह रहा है email delivery error, the plugin W P mail S M T P जो है ये नहीं सेंड कर पाया ईमेल, क्योंकि आपका जो लोकल है उसमें मेलर सेटअप नहीं है। तो छोड़ दो अभी इसको, हम लोग जब डिप्लॉय करेंगे तब मैं आपको दिखाऊंगा कैसे करना है। और हमने डब्ल्यू पी फॉर्म्स यहाँ पर यूज़ किया, लेकिन डब्ल्यू पी फॉर्म्स पेड है और थोड़ा महंगा है, तो डब्ल्यू पी फॉर्म्स आप इनिशियली यूज़ करना और उसके बाद आप बाकी कोई प्लगइन सर्च करना जो कि आप लोगों को फॉर्म्स जो है उसके डेटा को रिटेन करने में मदद करे। बहुत सारे प्लगइन्स हैं। डब्ल्यू बी फॉर्म्स एक बहुत ही स्ट्रेट फॉरवर्ड था इसलिए मैंने बताया, लेकिन बिल्कुल भी मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप पैसे दे दो डब्ल्यू बी फॉर्म्स को, चार पाँच सौ डॉलर है वैसे भी, इतने डॉलर्स कौन देगा यार, मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा पैसा है यार ये एक फॉर्म के डेटा को रिटेन करने का। तो हम लोग कोई और प्लगइन देखेंगे और ईमेल से ही काम चलाएंगे कुछ टाइम तक। तो I hope कि आप लोग जो है बिल्कुल इस चीज़ को समझ गए होंगे। अब यहाँ पर ये वेबसाइट हमारी जो है वो तैयार हो चुकी है, ठीक है। अब बनाएंगे हम एक और दूसरी वेबसाइट। ऑलराइट गाइस, तो अब तक जो भी हमने किया है वो था WordPress को समझने के लिए, लेकिन अभी मैं यहाँ पर आप लोगों को एक बात बताना चाहता हूँ कि ये ब्लॉग आप लोग शायद नहीं बनाएंगे, इससे अच्छा बनाएंगे और मैं बताऊँगा कैसे बनाएंगे, लेकिन इससे आप लोगों के बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर हुए होंगे, ये बात आप लोग जो है बिल्कुल भी डिनाई नहीं कर सकते, ठीक है। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, आप लोगों को बताऊंगा किस तरह से एलिमेंटर की मदद से आप लोग ड्रैग एंड ड्रॉप करके बहुत ही धमाकेदार वेबसाइट्स बना सकते हैं और हम लोग एक वेबसाइट्स बनाएंगे भी। तो यहाँ पर आप लोगों को क्या करना है कि सबसे पहले तो मैं ये जो WordPress है पूरा वापस से इंस्टॉल करूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो कुछ भी मैंने किया अभी तक उस सबको मैं हटा दूंगा और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, राइट क्लिक करके close tabs to the right कर दूंगा और जो मैंने WordPress डाउनलोड किया है उसका मैं क्या करूँगा, वापस से उसको मैं यहाँ पर क्या करूँगा, एक्सट्रैक्ट करूँगा, ठीक है। एक्सट्रैक्ट हेयर मैंने कर लिया यहाँ पर और ये कह रहा है कि ऑलरेडी आपने एक्सट्रैक्ट कर रखा है, तो मैं कैंसिल करूँगा इसको क्योंकि मैंने ऑलरेडी एक्सट्रैक्ट कर रखा है। मैं इसको कॉपी करूँगा जो कि मेरा फ्रेश WordPress का डाउनलोड है, इसको मैं करूँगा कॉपी और इसको कॉपी करने के बाद मैं आ जाऊँगा अपनी लोकल डिस्क सी में और उसके बाद आ जाऊँगा मैं वापस से XAMPP में, एच टी डॉक्स में और यहाँ पर इस बार मैं क्या करूँगा, ये WordPress ना रख के इसका नाम कुछ और रख दूँगा। से मैं इसका नाम रख देता हूँ, आ, क्या रखूँ मैं, मान लो कंट्रोल we अगर करूँ यहाँ पर, तो यहाँ पर एक मिनट इसके अंदर ये एक्सट्रैक्ट कर रहा है I guess. तो मैं एक काम करूँगा, यहाँ पर मैंने WordPress को कॉपी किया है, मैं यहाँ पर एक नया फोल्डर बना लेता हूँ और यहाँ पर उसका नाम लगा देता हूँ वर्ड टू। देखो साइट का नाम कुछ भी हो सकता है, ठीक है। यहाँ पर मैं इसको पेस्ट कर रहा हूँ WordPress को और ये सारा का सारा यहाँ पर पेस्ट हो गया है। और अब मैं क्या करूँगा, ये जो कंटेंट है इसके अंदर का, इसको मैं ले आऊँगा बाहर, ठीक है, और ये WordPress वाले फोल्डर को कर दूंगा डिलीट। तो बेसिकली मैंने कुछ नहीं किया, घबराना मत आप लोग, ये मत सोचना क्या किया मैंने। मैंने वो WordPress वाला फोल्डर है उसको रिनेम करके यहाँ पर पेस्ट करना था बस, ठीक है। तो वर्ड टू के नाम से ये दोनों फोल्डर ऑलमोस्ट सेम ही है, ये भी WordPress का इंस्टॉलेशन है, ये भी WordPress का इंस्टॉलेशन है। तो अब मैं क्या करूँगा, आऊँगा लोकल होस्ट स्लैश, अब मैं यहाँ पर लिखूँगा वर्ड टू, ठीक है। और डेफिनेटली मुझे वापस से WordPress को इंस्टॉल करना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये वर्ड टू खुल रहा है और ये वर्ड टू क्या करेगा, मुझे वापस से एक फ्रेश WordPress इंस्टॉलेशन दिखाएगा। मैं ओके करूँगा, let's go करूँगा और इसका नाम वर्ड टू ही रख देता हूँ, डेटाबेस का नाम, और एक डेटाबेस बना लेता हूँ वर्ड टू के नाम से। तो मैं यहाँ पर डेटाबेसेस में जाऊँगा, ये हमने ऑलरेडी कर लिया इसीलिए मैं इतना फास्ट कर रहा हूँ उसको, टाइम वेस्ट नहीं करना ना आपका बिल्कुल भी। तो वर्ड टू के नाम से बना दिया डेटाबेस, यूज़र नेम में डालना है रूट, पासवर्ड में डालना है ब्लैंक, बाकी सब कुछ ऐसे ही छोड़ के आप लोगों को रन द इंस्टॉलेशन कर देना है, ठीक है।
और यहाँ पर ये आपसे मांग रहा है साइट टाइटल, और मैं यहाँ पर कोड स्मैशर्स ही रखने वाला हूँ क्योंकि मैं कोड स्मैशर्स ही बनाऊँगा। और confirm the use of weak password और ईमेल भी डाल दिया, सब कुछ करके मैं इंस्टॉल WordPress करूँगा। ये सारे ऑप्शंस मैंने बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करे थे वीडियो के स्टार्टिंग में, तो I hope कि आप लोगों को परेशानी बिल्कुल नहीं होगी। लॉग इन, लॉग इन, और मैं आ जाऊँगा अपने एक न्यूली फ्रेश WordPress Dashboard में। बहुत ही जल्दी से कुछ काम करेंगे। नंबर एक, हम क्या काम करेंगे कि ये जो प्लगइन्स हैं मेरे, ये डिलीट कर देंगे सारे के सारे जो फालतू प्लगइन्स हैं, मुझे नहीं चाहिए प्लगइन्स। मैं बाद में अगर मुझे कुछ करना ही होगा डाउनलोड तो मैं कर लूँगा। सिमिलरली यहाँ पर पेजेस में भी मैं सारे पेजेस को कर दूंगा डिलीट, मूव टू ट्रैश और अप्लाई। सारे पेजेस भी मेरे डिलीट हो गए। पोस्ट में मेरा एक हेलो वर्ल्ड का पोस्ट है, पड़ा रहने देता हूँ, उसको बाद में हटा दूंगा, ठीक है। अब देखना जो मैं यहाँ पर करने जा रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो पिछली वेबसाइट जो बनाई थी वो सिर्फ आप लोगों को समझाने के लिए बनाई थी। अब जो वेबसाइट बनाने जा रहा हूँ वो, वो वेबसाइट होगी जो कि शायद आप बनाओगे और खड़ी भी करोगे, होस्ट भी करोगे और बहुत अच्छी दिखेगी वो। करना क्या है आप लोगों को, अपीयरेंस Themes में जाना है और सबसे पहले तो क्या करना है कि ये सारे के सारे Themes डिलीट कर देना फालतू, क्योंकि हम हमारे पास फालतू स्टोरेज तो है नहीं, हम फालतू Themes जो रखें, सब Themes डिलीट कर देना। और यहाँ पर आप लोग एक थीम को इंस्टॉल करो जिसका नाम है एस्ट्रा, और काफ़ी पॉपुलर ये थीम है, एस्ट्रा नाम से थीम है। और मैं बताऊंगा इसकी खूबी आपको। आप इंस्टॉल पे क्लिक करो और एस्ट्रल मत करना, एस्ट्रा करना है आपको, ये वाला थीम इंस्टॉल करना है एस्ट्रा। और इसकी सबसे बड़ी खूबी ये है कि ये आपको कुछ बिल्ट इन स्टार्टर टेम्पलेट्स देता है जो कि बहुत धमाकेदार होती हैं, सारे पेज वेज इंपोर्ट हो जाते हैं और मुझे यार ये चीज़ बहुत अच्छी लगती है। तो यहाँ पर ये इंस्टॉल हो रहा है और ये एक्टिवेट भी मैं कर देता हूँ और ये एक्टिवेट भी हो गया। अब मैं कस्टमाइज़ पे क्लिक करूँगा। देखो मैं I hope तेज़ नहीं जा रहा हूँ, आप लोग ध्यान से सुनोगे तो आपको बिल्कुल सही पेस लगेगा। मेरे पास हर तरह के कमेंट आते हैं कि स्लो पढ़ा रहे हो, फास्ट पढ़ा रहे हो, मैं ऑप्टिमल रखने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पर मैं कस्टमाइज़ करके इसको इस तरह से चेंज कर सकता हूँ, लेकिन अभी मैं यहाँ पर ये नहीं करूँगा। मैं वापस से आ जाऊँगा अपने डैशबोर्ड में और यहाँ पर मैं करूँगा क्या, ये एस्ट्रा ऑप्शन दिख रहा है आपको, एस्ट्रा ऑप्शंस पे आ जाऊँगा, ठीक है। तो ये इस प्लगइन के स्पेसिफिक ऑप्शंस हैं, ये एस्ट्रा जो मेरा सॉरी थीम स्पेसिफिक ऑप्शंस है, जो एस्ट्रा थीम है मेरा, इसने कुछ स्टार्टर टेम्पलेट्स मुझे दिए हैं। मैं यहाँ पर करूँगा क्या कि ये कह रहा है कि import your favourite site in one click and start your project with style, install importer plugin. ये इंपोर्टर प्लगइन हमें इंस्टॉल करना है, इस पर क्लिक करना। यहाँ पर देखो ये एक्टिवेट हो रहा है, थोड़ा सा टाइम ले लेता है कभी कभी बस। और अगर मैं आप लोगों को दिखाऊं यहाँ पर लोकल हो स्लैश वर्ड टू, तो अगर मैं यहाँ पर आप लोगों को वर्ड टू दिखाऊं तो ये बिल्कुल एक सिंपल सी WordPress website है, जैसे कि पहले आपने देखा था, बिल्कुल भी बहुत अच्छी नहीं है, बस एक्स्ट्रा थीम हमने लगा रखा है। लेकिन अभी देखना क्या होगा। अब ये मुझसे पूछ रहा है पेज बिल्डर सेलेक्ट करो एक, मैं Elementor सेलेक्ट करूँगा, ठीक है। मैंने Elementor यहाँ पर सेलेक्ट किया और उसी के साथ साथ यहाँ पर इसने क्या किया, मुझे बहुत सारे स्टार्टर टेम्पलेट्स दे दिए। देखो यहाँ पर स्टार्टर टेम्पलेट्स का एक ऑप्शन आ गया। देखो ये कौन सी वेबसाइट आपको अच्छी लग रही है, आपकी मर्ज़ी है, अब आप देखो कौन सी अच्छी लग रही है, मैं तो उठा लूँगा कोई भी इसमें से। तो मेरी पसंद जो है थोड़ी सी ऐसे ही है, सबकी अपनी अपनी पसंद होती है, तो जो अच्छा लगे आप ले लो। ये डिटॉक्स वाली लेनी है तो ये ले लो, नहीं तो कुछ और लेना है तो कुछ और ले लो, कुछ भी थीम ले सकते हो। मैं एक काम करता हूँ, ये वाली ले लेता हूँ, आउटडोर एडवेंचर वाली। ये थीम मुझे बहुत अच्छी लगती है। देखो इसमें कितने पेजेस हैं, एक अबाउट पेज है, एक सर्विसेज पेज है इसमें, एक और प्रोजेक्ट्स पेज है, कॉन्टैक्ट अस पेज भी है इसमें। अब यार और क्या चाहिए आपको, मतलब समझ रहे हो आप क्या चाहिए और what else do you want. आप यहाँ पर इंपोर्ट कंप्लीट साइट पर क्लिक कर दो, ठीक है। मैं इंपोर्ट कंप्लीट साइट पर यहाँ पर क्लिक कर दूंगा और यहाँ पर ये पूछ रहा है क्या क्या आपको इंपोर्ट करना है। मैं यहाँ पर सब कुछ इंपोर्ट करूँगा, इसको ऐसे ही रहने दे के इंपोर्ट कर लूँगा। अब ये क्या करता है ना कि सारे प्लगइन्स को इंस्टॉल करेगा और जो भी इसको चाहिए खुद करेगा। बस आपको क्या करना है, चुपचाप कॉफ़ी पीना है, पानी पीना है। अगर कॉफ़ी नहीं पीते हो आप तो चाय पी लेना, जो मन चाहे आप लोग पी सकते हो। और थोड़ा सा इंतज़ार करो, पेशेंस रखो, मे बी आप बाहर घूम घाम के आ जाओ, थोड़ा एक दो पुशअप मार लो और आप वापस आओगे तो आपका यहाँ पर ये जो एस्ट्रा साइट है ये सक्सेसफुली इंपोर्ट हो गई होगी। लेकिन अभी ये थोड़ा सा टाइम ले रहा है। अब देखो यहाँ पर मैंने आप लोगों को जो कुछ पहले बताया था वो वेबसाइट मैंने हटाकर दूसरी वेबसाइट पे हूँ मैं, तो आप लोग ये बात को I hope समझ रख रहे होंगे इस बात की। अब क्या होगा, ये एस्ट्रा से क्या होता है कि आप स्टार्टर टेम्पलेट जब यूज़ करते हो एस्ट्रा की, तो ये पूरी वेबसाइट आ जाती है आपके पास, और एस्ट्रा के पास बहुत सारी और भी टेम्पलेट्स हैं। तो अगर इस तरह से आप लोग करोगे तो सबसे बड़ा फ़ायदा आप लोगों को ये होने वाला है कि ये सारे के सारे पेज आपको वापस से फ्रॉम scratch नहीं बनाने पड़ेंगे। और यार इतने अच्छे अच्छे Themes हैं, मेरे हिसाब से आप कुछ भी सोच रहे हो, आपके दिमाग में कुछ भी है वो ऑलरेडी यहाँ पर मौजूद होगा। एक और बात यह है कि इसमें बहुत सारे मीडिया इमेजेस भी आते हैं, तो मीडिया इमेजेस आप लोग यूज़ कर सकते हो, जैसे कि आउटडोर एडवेंचर। अगर मैं यहाँ पर सर्च करूँ आउटडोर एडवेंचर एस्ट्रा, तो एस्ट्रा थीम यहाँ पर देखो कहीं ना कहीं दिखा होगा। ये देखो फ्री डाउनलोड है यहाँ पर, और डेमो मुझे कहाँ मिलेगा इसका, ये मिल गया डेमो मुझे, तो ये डेमो है देखो इसका। तो ये इस तरह से ये पूरी वेबसाइट मेरी हो जाएगी, मेरी, वो भी फ्री में। मतलब समझ रहे हो आप कितनी अच्छी बात है ये। और इसको मैं अपने हिसाब से कस्टमाइज़ भी कर सकता हूँ। तो यार अगर ये वेबसाइट मुझे मिल गई तो मुझे क्या चाहिए ज़िंदगी में, और इसके अलावा तो कुछ चाहिए ही नहीं फिर, समझ रहे हो आप। तो यहाँ पर देखो ये काम अभी तक हो गया होगा, कह रहा है कि भाई आपकी वेबसाइट मस्त एकदम आ गई है, ये वेबसाइट अब आपकी हो चुकी है, आप ये एक्स्ट्रा पेस्ट्रा सब बंद करो, ये वेबसाइट अब आपकी हो चुकी है। तो आप समझ रहे हो ये कितनी मज़ेदार वेबसाइट मुझे मिल गई। क्या आप यकीन कर सकते हो कि ये वेबसाइट आपने बनाई है अगर आप एक बिगिनर हो तो? नहीं कर सकते। अगर मैं बिगिनर हूँ और मेरे पास ये वेबसाइट हाथ लग जाए तो मैं कहूँगा कि यार ये तो जैकपॉट है। अब डेफिनेटली हम अपनी WordPress स्किल्स को यूज़ करके इसको कस्टमाइज़ करेंगे, ठीक है। तो मैं बनाना चाहता हूँ एक कोडिंग ब्लॉग, और ये है एक आउटडोर एडवेंचर। ये चल क्या रहा है यहाँ पर, इसको हमें थोड़ा सा यहाँ पर ठीक करना है। एक और चीज़ जो आप लोग नोटिस कर रहे होंगे यहाँ पर वो ये होगा कि यहाँ पर एडिट विद एलिमेंटर लिख कर आ गया है अभी, और डब्ल्यू पी फॉर्म्स लिख कर भी आ गया है यहाँ पर। तो मैं एडिट विद एलिमेंटर जो है उसको यूज़ करूँगा।
और आप लोग देखना कितनी मज़ेदार बन के आएगी वेबसाइट। और एलिमेंटर जो है वो बहुत ही सिंपल सी चीज़ है, drag and drop website builder है, यही है drag and drop website builder. तो ये देख रहे हो आप लोग यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप करके आप वेबसाइट बिल्ड कर सकते हो। अब यहाँ से एट दिस पॉइंट, इस वीडियो के पॉइंट से एक नई चीज़ चालू हो रही है और वो है एलिमेंटर। एलिमेंटर क्या है? एक drag and drop website builder. बहुत आसान है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ मुश्किल है, ये मत समझना कि मुश्किल है। सबसे आसान पार्ट चालू हो गया है इस वीडियो का, ये समझ लो। और अब मज़ा आएगा आप लोगों को, अब मस्ती होगी इस वीडियो में। अभी तक तो पढ़ाई हो रही थी, अब मस्ती होगी, जिसे बोलते हैं स्पोर्ट्स का पीरियड चलता है ना जब, वो उस टाइप का कुछ होगा। उससे पहले मैं क्या करूँगा कि यहाँ पर आप लोगों को प्लगइन्स में लाकर एक प्लगइन इंस्टॉल करवाना चाहता हूँ जो कि आपकी ज़िंदगी को आसान बनाएगा। बाय द वे, एक और गलती जो बहुत बिगिनर्स करते हैं और बहुत ही सिली मिस्टेक है, बताता हूँ। आप एलिमेंटर वगैरह ये प्लगइन डिलीट मत कर देना। अब हमने इनिशियली प्लगइन्स डिलीट किए थे, उसके बाद जो प्लगइन्स एस्ट्रा ने इंस्टॉल किए हैं वो डिलीट मत करना गलती से भी, वरना साइट ब्रेक हो जाएगी, ठीक है। और अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, ऐड न्यू पे क्लिक करूँगा, प्लगइन पर एक प्लगइन इंस्टॉल करवा रहा हूँ आपको, और क्यों करवा रहा हूँ वही पता चलेगा आपको। और उसका नाम है लाइव मैश, ठीक है, लाइव मैश नाम से प्लगइन है। और यहाँ पर लाइव मैश में मुझे स्पेस नहीं देनी है, पता नहीं यार सर्च इसका ऐसा क्यों है, लाइव मैश फॉर एलिमेंटर करके आता है, किया है देखो, live mesh add ons for Elementor, install now, और ये इंस्टॉल हो जाएगा। और इसको इंस्टॉल होने देते हैं, अभी मैं वैसे भी यूज़ नहीं करूँगा इसको, तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। बट एक अच्छी प्रैक्टिस ये है कि कभी कोई इंस्टॉलेशन चल रहा है तो उसके बीच में कुछ मत करो, ये एक अच्छी प्रैक्टिस है। मैं ये गारंटी नहीं दे रहा हूँ आप लोगों को कि ब्रेक हो जाएंगी चीज़ें, बट एक बार ये प्लगइन इंस्टॉल हो रहा है तो रुक कर इत्मीनान से इसको इंस्टॉल होने दें। देखो हो गया इंस्टॉल, और एक्टिवेट भी कर लें इसको, क्योंकि हम यूज़ करेंगे एनीवे थोड़ी देर में, तो कर ही लेते हैं एक्टिवेट, ठीक है। और ये जो एस्ट्रा है ना, इसने मतलब इतनी ज़िंदगी को आसान करके रखा हुआ है ना कि मैं बता नहीं सकता आपको। अब देखो ये क्या कह रहा है, कह रहा है hey admin never miss an important update, opt in for a security feature update notification. ये मैं कर रहा हूँ उसको स्किप अभी के लिए, मुझे कोई नहीं चाहिए अभी के लिए, लेकिन मैं एक बिगिनर हूँ, ठीक है। सेव सेटिंग्स कर लिया, ठीक है, सेव कर ली सेटिंग मैंने, एलिमेंटर के एड ऑन सही है। अब यहाँ पर मैं आ जाता हूँ मेन मुद्दे पर, ठीक है। तो मेरी जो वेबसाइट है उसको भी खोल के रखते हैं यहाँ पर, लोकल होस्ट स्लैश वर्ड टू, ठीक है। इसको हम होस्ट करेंगे, चिंता मत करना आप लोग, ये मत सोचना कि मतलब क्या चल रहा है ये। तो एक कोडिंग ब्लॉग अगर मुझे बनाना है तो सबसे पहले तो मैं यहाँ पर कुछ कोडिंग से रिलेटेड डालूंगा। अब यहाँ पर अगर आप लोग चाहते हैं ये ऊपर ना लिखा हो नीचे लिखा हो, तो इतना ही आसान है, दिखाता हूँ कितना आसान है। आपको क्या करना है, इसको उठा के यहाँ से नीचे ले आना है, ऐसे यहाँ चाहते हो यहाँ आ जाएगा ये, लेकिन यार ये ऊपर ही अच्छा लग रहा है, let's be very honest with ourselves, ऊपर ही अच्छा लग रहा है ये, ठीक है। तो इसको मुझे नीचे लाना, ये वाली लाइन कभी कभी पकड़ने में मुश्किल हत्ते नहीं आती है ये लाइन, तो कोई बात नहीं। अब मुझे यहाँ पर सिर्फ क्लिक करना है और यहाँ पर लिख दूंगा learn coding for free with us, कोड स्मैशर्स, ठीक है। और यहाँ पर मैं लिख दूंगा, कुछ भी लिख सकता हूँ, जैसे कि अभी मैं सिर्फ इसका जो टेक्स्ट है वो चेंज कर रहा हूँ, लर्न नाउ, स्टार्ट नाउ, ठीक है। अब यहाँ पर मैं कुछ कॉन्सेप्ट्स इसके बताता हूँ। देखो मुझे आता है ये, तो मैं तो बहुत जल्दी जल्दी यहाँ पर कोडिंग करके इसको कर ही लूँगा। कोडिंग नहीं, सॉरी, ड्रैग एंड ड्रॉप और ये सब चेंज करके मैं कर ही लूँगा। लेकिन मैंने जो देखा है ज़्यादातर लोग करते हैं वो खुद बनाते रहते हैं वेबसाइट, बताते नहीं है कैसे कर रहे हैं। तो मैं यहाँ पर बताऊँगा आप लोगों को कि मैं कैसे कर रहा हूँ। देखो learn coding for free with us, यहाँ पर एक क्या है, मैं इस पर अगर क्लिक करूँ, देखो मैंने क्लिक किया तो ये कह रहा है एडिट हेडिंग, ये एक हेडिंग है, ठीक है। अब यहाँ पर मैं कुछ नेविगेशन के बेसिक्स बताता हूँ आपको एलिमेंटर के अंदर। ये दिख रहा है आपको, ये इसको जो भी बोल लो, डायल पैड बोल लो, नौ कॉलम रो की ये बोल लो, टेबल बोल लो, जो भी बोलना है, इस पर जैसे ही आप क्लिक करोगे आप एलिमेंटर के सबसे आउटर जिसको बोलते हैं मेन्यू में चले जाओगे और उसमें आप लोगों को कुछ चीज़ें मिलेंगी, जैसे कि inner section, heading, image, text editor, video डालना है तो वो, बटन डालना है तो वो, जैसे बटन मैंने यहाँ पर ऐसे करके ड्रैग करके मैं यहाँ पर ले आया तो एक बटन आ गया यहाँ पर, ठीक है। कंट्रोल जेड करोगे तो चला जाएगा, बिल्कुल जैसे आप एम एस वर्ड में करते हो। फिर उसके बाद divider, spacer, Google map, icon, icon यहाँ पर आप आराम से ऐसे डाल सकते हो और इसको चेंज कर सकते हो। यहाँ पर काफ़ी चीज़ें हैं, इसके बारे में देखेंगे, लेकिन अभी के लिए कंट्रोल जेड करता हूँ। लेकिन यहाँ पर जैसे आप क्लिक करोगे आप आउटर मोस्ट मेन्यू में आ जाओगे, ठीक है। अब यहाँ पर दो चीज़ें होती हैं, देखो ये ये एक सेक्शन है, ठीक है। जैसे मैंने इस पर क्लिक किया तो लिख कर आ रहा है यहाँ पर एडिट सेक्शन। ये जो सेक्शन है, सेक्शन के अंदर होते हैं एलिमेंट्स, ठीक है। एलिमेंट्स क्या क्या हो सकते हैं, हेडिंग हो सकती है, एलिमेंट मेरी एक बटन हो सकता है, तो जो भी एलिमेंट होगा उसका नाम यहाँ लिख कर आएगा। जैसे कि बटन पे क्लिक किया तो एडिट बटन लिख कर आ रहा है, यहाँ पर ये हेडिंग है तो एडिट हेडिंग लिख कर आ रहा है, यहाँ पर ये हेडिंग है तो वापस से हेडिंग लिख कर आ रहा है, और उसी के साथ साथ ये सेक्शन है तो सेक्शन में आप लोग यहाँ पर कर सकते हैं चीज़ें, और यहाँ पर आप लोग क्या कर सकते हो, हेडिंग, जो भी एलिमेंट्स हैं इसके जो कि हमने यहाँ से ट्रैक किए थे उनको आप एडिट कर सकते हो, ठीक है। तो आई होप कि यहाँ तक क्लियर हो गया होगा सबको। अब एक बात और सुन लो क्विकली कि ये बेसिक वाले यूज़ करने हैं क्योंकि इसके लगते हैं पैसे प्रो वाले के, और हमने जो लाइव मैश इंस्टॉल किया ना प्लगइन, उसकी मदद से हम ऑलमोस्ट सब कुछ कर पाएंगे और प्रो की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। बट हाँ, कुछ चीज़ें ऐसी हो सकती हैं जो कि सिर्फ प्रो से ही और हमें यूज़ करने की वो ज़रूरत नहीं है, मैं बता रहा हूँ सब फ्री में हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर देखो learn coding for free with us मैंने किया, कोड स्मैशर्स यहाँ पर लिखा, स्टार्ट नाउ यहाँ पर लिखा। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पर आपको सबसे पहले एडिट सेक्शन करके दिखाऊंगा। जब मैं सेक्शन को एडिट करता हूँ, अब ये कह रहा है कि राइट क्लिक करके भी आप यहाँ पर चीज़ें ला सकते हो, डिलीट कर सकते हो सेक्शन, इसको सेव कर सकते हो एज अ टेम्पलेट, वो बताऊंगा अभी थोड़ी देर में। अगर मैं एडिट सेक्शन करता हूँ तो यहाँ पर मेरे पास तीन कॉलम्स हैं, तीन यहाँ पर सब मेन्यूज आ गई इस एडिट सेक्शन की, जो कि है लेआउट, स्टाइल और एडवांस्ड।
लेआउट के अंदर क्या है, ये मुझसे पूछ रहा है कॉन्टेंट विड्थ क्या होनी चाहिए, फुल विड्थ होनी चाहिए, बॉक्स्ड होनी चाहिए। बॉक्स्ड में क्या होगा, यहाँ स्पेस आएगी, फुल विड्थ में क्या होगा कि यहाँ पर ये पूरी विड्थ ले लेगी, लेकिन ये बॉक्स्ड ही अच्छा लग रहा है तो उसको बॉक्स्ड ही रहने देते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद हाइट, या तो आप डिफ़ॉल्ट रख लें हाइट इसकी जो थीम दे रहा है, या मिन हाइट को चूज़ कर लें, जैसे कि इसको छोटा बड़ा आप करना चाहते हैं तो जो भी हाइट सेट करना चाहते हैं आप वो कर सकते हैं, ठीक है। तो ये देखो मैं इसको डिफ़ॉल्ट रखना ही पसंद करता हूँ, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर और भी ऑप्शन है जो कि आप लोग जो है खुद से एक्सप्लोर कर सकते हो। और यहाँ पर आप स्टाइल में जैसे ही जाओगे तो यहाँ पर मेन चीज़ इसकी है, इस सेक्शन की सबसे मेन चीज़ ये है कि एक तो ये बहुत सारे एलिमेंट्स कंटेन कर रहा है, उसी के साथ साथ इसकी एक बैकग्राउंड इमेज है। एक कोडिंग ब्लॉग के लिए मुझे एक ऐसी इमेज चाहिए जो कि दर्शाए कि एक कोडिंग ब्लॉग है। तो मैं क्या करूँगा, आपको एक फीचर दिखाता हूँ एलिमेंटर का। यहाँ पर चूज़ इमेज आप करोगे तो यहाँ पर आपको, जो कि हम पहले WordPress में कर ही पा रहे थे, ड्रॉप फाइल्स टू अपलोड, ये हम पहले कर ही पा रहे थे, ये तो आप कर ही पाओगे। मीडिया लाइब्रेरी आपकी यहाँ पर ऑलरेडी है, इस एस्ट्रा टेम्पलेट के साथ आई है, ये आप यूज़ कर सकते हो। लेकिन एक सबसे बड़ी चीज़ जो कि मैं कहता हूँ कि इनकी सबसे बड़ी खूबी है, वो है कि आप डायरेक्टली पिक्साबे से इमेज ला सकते हो। समझ रहे हो आप कितनी बड़ी बात है ये। जैसे कि मैं यहाँ पर अगर प्रोग्रामिंग लिखूँ और यहाँ पर मैंने प्रोग्रामिंग लिखा तो प्रोग्रामिंग से रिलेटेड इमेजेस आना यहाँ पर स्टार्ट हो गई। अब मान लो कि मैं ये वाली इमेज रखना चाहता हूँ और मैं प्रोग्रामिंग एप्पल मैक कर दूँ अगर यहाँ पर, तो शायद कुछ इमेज आएगी। और यहाँ पर लगता है सर्च ये हुआ नहीं या फिर कोई इमेज है नहीं सर्च टर्म से रिलेटेड। अभी देखो सर्च कर रहा है पिक्साबे को, और यहाँ पर देखो मुझे बहुत सारी इमेजेस मिल रही हैं। मैं एक काम करता हूँ यार, सिर्फ प्रोग्रामिंग लिखता हूँ और आप लोग जो है अपने हिसाब से किसी भी तरह की कोई भी इमेज लाकर यहाँ पर रख सकते हो। तो हो सकता है कि इमेज आपको बहुत अच्छी ना लगे जो मैं यूज़ करूँ, लेकिन मैं ये बोलूँगा कि आप कोई भी एक इमेज यहाँ से उठा लो और अपना काम कर दो चालू। मैं उठा लेता हूँ, मेरी पसंद को बुरा मत बोलना, बस मैं ये वाली उठा रहा हूँ इमेज, ठीक है। मुझे नहीं पता आपको कैसी लगेगी ये। तो मैंने क्या किया, इस इमेज को यहाँ पर मैंने सेव एंड इंसर्ट कर देता हूँ इसको, तो ये डाउनलोड करेगा पहले और फिर इसके बाद यहाँ पर लगा देगा। तो यहाँ पर कोड स्मैशर्स और ये हो गया। अब अगर आप इसको रिलोड करोगे तो ये चेंजेस बिल्कुल भी रिफ्लेक्ट नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि हमने सेव ही नहीं किया है। तो आप यहाँ अपडेट पे क्लिक करोगे तब चेंजेस रिफ्लेक्ट करेंगे, ठीक है। तो मैंने अपडेट पे क्लिक किया और इसको अब मैं रिलोड करूँगा तो यहाँ पर देखो learn coding for free with us, code smasher start now, यहाँ पर ये हमारा जो पेज है स्टार्टिंग वो आ गया है, ठीक है। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, मान लो मैं ये नहीं चाहता हूँ, ये कोट मुझे नहीं चाहिए, मैं डायरेक्टली यहाँ पर आ, ब्लॉग पोस्ट यहाँ पर अपने दिखाना चाहता हूँ मान लो, ठीक है। तब मैं क्या करूँगा कि ये जो सेक्शन है इसको डिलीट कर दूंगा। आप यहाँ तो यहाँ पर क्लिक करके, जैसे आप यहाँ क्लिक करोगे इन बिंदुओं पर जो कि यहाँ दिख रहा है आपको प्लस और कांटे के बीच में, अगर आप लोग इस बिंदु पर क्लिक कर दोगे, इन छः बिंदुओं पर, छः हैं ये छः ही हैं बिंदु, हाँ, इन पर क्लिक करोगे और फिर डिलीट की दबा दोगे तब ये डिलीट हो जाएगा। एक तो तरीका ये हो गया, इसको सेलेक्ट करके यहाँ पर मैं डिलीट दबा दूँ तो ये डिलीट हो जाएगा, और कंट्रोल जेड करूँगा तो वापस आ जाएगा, ठीक है। तो कंट्रोल जेड अगर आप कर दोगे, कहीं पर भी क्लिक करके देखो ये वापस आ गया, ठीक है। तो कंट्रोल जेड जैसे कि वर्ड होता है हमारा माइक्रोसॉफ्ट, उसकी तरह वेबसाइट यहाँ पर बन रही है एक तरह से। तो यहाँ पर मैं इसको भी नहीं चाहता हूँ इसको देखना, लेकिन यहाँ पर इसको रख ही लेते हैं, प्रोग्रामिंग कोड से एक ले लेते हैं। मुझे talk is cheap, show me the code, Linus Torvalds का बहुत अच्छा लगता है, बट मैं यहाँ पर सिंपली कोई ले लूँगा Java to JavaScript as what car is to carpet, लेकिन ये कोई uh, कोई सेंस नहीं बना रहा है यहाँ पर। क्या any fool can write code that come, ये बढ़िया है, देखो ये ये लिखेंगे हम यहाँ पर, और आप सच में भी लिख सकते हो यार इसको, मैं बता रहा हूँ बहुत सही कोड है ये, आप सच में भी लिख सकते हो। यहाँ पर मैंने इसको ऐसे करके पेस्ट किया। अब देखो यहाँ पर एक मैं आपको एक बात बताता हूँ, जब मैंने इसको पेस्ट किया ना, यहाँ पर देखो वाइट वाइट आ गया ये, तो ये क्या कर रहा है, सोर्स फॉर्मेटिंग को रख रहा है, ठीक है। तो आप क्या करो, इसको जब पेस्ट कर रहे हो यहाँ पर तो यहाँ पेस्ट करो इसको ऐसे करके, ठीक है। और यहाँ पर आप ऐसे करो और राइट क्लिक करो और उसके बाद पेस्ट करो, तब यहाँ पर देखो वाइट वाइट नहीं आया, वरना क्या होगा वो फॉर्मेटिंग भी लेके पेस्ट कर देगा, जैसे एम एस वर्ड में आप लोग करते हो ना पेस्ट, बिल्कुल वैसे ही ये उसी तरह का कुछ बिहेवियर दिखाता है। तो मैं यहाँ पर ऐसे कर दूंगा, और किसने ये बोला है उनको हमें क्रेडिट भी देना पड़ेगा यार, तो यहाँ पर हम लोग गलत नाम तो लिख नहीं सकते। तो यहाँ पर आप एडिट किया करो, सारे टेक्स्ट यहाँ पेस्ट किया करो, हाईली रिकमेंडेड, यहाँ मत किया करो, क्योंकि लोग क्या करते हैं पेस्ट कर देते हैं, फिर उसमें जो एच टी एम एल होती है उसकी वो आ जाती है और वो प्रॉब्लम क्रिएट करता है, इसलिए यहाँ पर करो। अब ये देखो ये जो टेक्स्ट एडिटर है, अब यहाँ पर अगर मैं आ जाऊँ एलिमेंटर की आउटर मोस्ट मेन्यू में, तो इनर सेक्शन है, हेडिंग है, टेक्स्ट एडिटर है। टेक्स्ट एडिटर तब यूज़ किया जाता है जब बड़े बड़े टेक्स्ट डालने पड़ते हैं। हेडिंग तब यूज़ किया जाता है जब एक हेडिंग टाइप का ऐसा लिखना है, जैसे ये लिखना है, ये लिखना है, तब, ठीक है। अब यहाँ पर मैं अगर इसको अपडेट कर दूँ इस तरह से, और उसके बाद मैं इसको रिलोड करूँ, मैं ये बंद कर देता हूँ प्रोग्रामिंग कोड्स, ज़्यादा टैब्स मैं खोल कर रखना नहीं चाहता हूँ क्योंकि क्रोम यार रैम खा जाता है बहुत सारी। तो यहाँ पर देखो आप लोग, अगर मैं इसको रिलोड करूँ तो ये आ गया मेरा, देखो any fool can write code that a computer can understand, good programmers write code that humans can understand, ठीक है। तो ये अभी बिल्कुल सही चल रहा है मेरा। यहाँ पर learn coding for free with us, code smasher, start now, सब बढ़िया है। अब अपकमिंग इवेंट्स की जगह मैं यहाँ पर अपने ब्लॉग पोस्ट लगाना चाहूँगा और मैं यहाँ पर लिख दूंगा लेटेस्ट पोस्ट्स, ठीक है। और इसको जो है हम अभी देखेंगे बाद में, अभी के लिए मैं क्या करूँगा, लेटेस्ट पोस्ट के अंदर यहाँ पर क्या करूँगा, इसको ऐसे ही रहने दूंगा। फिर नीचे मैं आऊँगा, यहाँ पर मैं क्या कर सकता हूँ कि कोडिंग इज़ लाइफ, ठीक है, और यहाँ पर ऑन कोडिंग, ठीक है। मैं यहाँ पर सिर्फ कुछ ऐसा लेना चाहता हूँ, कुछ भी लिखना चाहता हूँ, ठीक है। Everything do breaks but we fix it quickly on stage at TechCrunch. मैं कुछ ऐसा देख रहा हूँ जो कि मार्क ज़करबर्ग ने बोला हो और मैं उसको लिख लूँ यहाँ पर, तो मैं इसको कॉपी करता हूँ यहाँ पर और इसको यहाँ पेस्ट कर देता हूँ। कुछ ज़्यादा मैं इसको सेलेक्ट करूँ पहले क्लिक करके यहाँ पेस्ट कर दूँ, सिंपल, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हुआ कि ये रेड कलर में आ रहा है क्योंकि एक लिंक है, और अगर आप लोग चाहते हो उस लिंक को हटाना तो हटा भी सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर लिंक ऑप्शन है, तो मैं इस लिंक को यार हटाना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, रिमूव लिंक कर दूंगा। यहाँ क्लिक करूँगा, इसी क्लिक करके रिमूव लिंक कर दूंगा। अब कुछ चीज़ें यहाँ पर याद नहीं रहती हैं, बट आप लोग अगर यहाँ पर फेसबुक में फेसबुक डॉट कॉम का लिंक रखना चाहते हो तो आप फेसबुक डॉट कॉम करके ऐसे कर सकते हो। और अगर आप चाहते हो नई टैब में खुले तो आप एडिट करो और यहाँ पर अप्लाई करो, क्लिक करोगे आप अगर, तो यहाँ पर मैं इसको ज़रा अप्लाई करता हूँ। यहाँ पर कहीं ना कहीं ऑप्शन होना चाहिए ओपन विद न्यू टैब का लिंक ऑप्शंस में है, देखो open in a new tab update. तो ये सारे ऑप्शंस आपको एक्सप्लोर करके मिल जाएंगे। और यहाँ पर अगर कोई इमेज वगैरह आपको डालना है तो वो भी आप डाल सकते हो। अब यहाँ पर इन्होंने क्या किया, इस कॉलम को ब्लैंक छोड़ा है क्योंकि सब कुछ इधर शिफ्ट करना चाहते थे, तो इसलिए यहाँ पर एक कॉलम बना के इसको ब्लैंक छोड़ा हुआ है, ठीक है। कोडिंग इज लाइफ. अब यहाँ पर ये बटन अगर आप लोग रखना चाहते हो, learn with us, learn coding with us, let's go, इस टाइप से कुछ अगर रखना चाहते हो तो आप रख सकते हो। अब यहाँ पर देखो आप लोग, ये बटन का जो टेक्स्ट है मैं डायरेक्टली यहाँ पर एडिट कर पा रहा हूँ, ठीक है। तो मैं यहाँ पर आऊँगा, इसका जो टेक्स्ट है मैं डायरेक्टली यहाँ पर टाइप करूँगा। मैं यहाँ पर लिखूँगा लर्न विद अस, ठीक है। और यहाँ पर इतना मैं करूँगा और इसके बाद यहाँ पर अपडेट कर दूंगा इसको। तो आप, आपको ये बात तो पता चल गई कि कैसे करते हैं, ठीक है। ये टेम्पलेट आप पूरे खुद एडिट कर लोगे, ये मैं जानता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर home, about, services, projects, contact, take action की जगह लर्न नाउ और कुछ इस तरह से कॉल टू एक्शन में लगा दूंगा। अब यहाँ पर कोडिंग इज लाइफ में मैं ये नहीं रखना चाहता हूँ, मैं कोई ऐसी इमेज रखना चाहता हूँ जो कि आई थिंक ये भी सही है क्योंकि कोडिंग एक बंदा है और खड़ा हुआ है तो चलेगा यार वो भी। लेकिन अगर यहाँ पर कोई ऐसा बैकग्राउंड में लगा देता जो कि थोड़ा सा you know मज़ेदार लगता है, जैसे कि वीडियो बैकग्राउंड वगैरह, तब कितना मज़ा आता। तो मैं क्या करूँगा, इस सेक्शन को सेलेक्ट करूँगा, यहाँ पर इसके स्टाइल में जाऊँगा सेक्शन के, और स्टाइल में जाके मैं क्या करूँगा कि मैं यहाँ पर बैकग्राउंड में आकर यहाँ पर वीडियो सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पर यूट्यूब वीडियो का एक लिंक दे दूँगा। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, यहाँ पर आऊँगा और गेम प्ले सी एस गो, कुछ भी आप गेम प्ले डाल सकते हो। मैंने सी एस गो का ये वाला गेम प्ले डाल लिया है, इसको मैं कॉपी करूँगा यहाँ पर और यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा। तो यार कुछ भी आप लोग डाल सकते हो। मैं एक वीडियो बैकग्राउंड डालना चाहता हूँ अपने यहाँ पर, तो देखो कितना मज़ेदार लग रहा है यहाँ पर, ठीक है। और अगर आप चाहते हो ये चीज़ सेंटर में आ जाए तो इसको आप डिलीट कर सकते हो, ये जो एलिमेंट है मेरा इसको डिलीट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पर डिलीट की दबा के इसको डिलीट करूँगा तो ये इस तरह से आ जाएगा। अब मैं चाहता हूँ ये सेंटर हो जाए, कोडिंग इज लाइफ, तो मैं इसको सेंटर कर सकता हूँ। कैसे? मैं आऊँगा कॉन्टेंट में, अलाइनमेंट को यहाँ पर सेंटर सेलेक्ट कर लूँगा और ये सेंटर हो जाएगा। सिमिलरली मैं यहाँ पर वापस से जो अलाइनमेंट है इसका फिर से सेंटर कर दूंगा और ये देखो सेंटर हो गया ये। अब मैं अगर ये लर्न विद अस को भी सेंटर करना चाहता हूँ, ये भी सेंटर हो गया। और ये जो लाइन है मेरी ये सेंटर नहीं हुई है और अब ये भी सेंटर हो गई है। अब यहाँ पर देखो इस लाइन की विड्थ को मैं थोड़ा बढ़ाना चाहता हूँ क्योंकि मेरा कोडिंग इज लाइफ थोड़ा बड़ा है, और यहाँ पर मैं इसको ऐसे करके अपडेट पे क्लिक कर दूंगा। अब कोई भी इंसान मेरी वेबसाइट पर आएगा और मैं इसको रिलोड करके आप लोगों को दिखाता हूँ। कोई भी इंसान मेरी वेबसाइट पर यहाँ पर आएगा, सबसे पहले उसको ये दिखेगा, फिर वो नीचे आएगा और फिर फाइनली ये बैकग्राउंड में ये चल रहा होगा। तो देखो कितना अच्छा लग रहा है ये। आप लोग यहाँ पर कोई कोडिंग का बैकग्राउंड भी लगा सकते हो। मैं यहाँ पर एक काम करता हूँ, कोडिंग इज लाइफ की जगह गेम डेवलपमेंट ट्यूटोरियल्स लिख देता हूँ, या फिर जो भी आपका मतलब है, जो भी आपको लगाना है वो आप करके यहाँ पर कर सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर अपकमिंग टूर्स एंड डेस्टिनेशंस ये सब है, क्योंकि ये कोई ट्रैवल का कोई वेबसाइट है तो इसलिए इन्होंने उस हिसाब से बनाया है। मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि इसको ऐसे ही रहने दूंगा। ये एक काम करता हूँ, थोड़ी सी फ्रॉम scratch बिल्डिंग आप लोगों को सिखाता हूँ। मैं इसको डिलीट कर दूंगा, ठीक है। सेलेक्ट किया और यहाँ पर ये कभी कभी हैंग कर जाता है, मैंने इस इनर सेक्शन को सेलेक्ट करके डिलीट कर दिया। अभी ये एक सेक्शन है, सेक्शन के अंदर भी आप सेक्शन डाल सकते हो, उसको इनर सेक्शन बोलते हैं। मैं यहाँ पर क्या करूँगा, ये देखो एक सेक्शन बना हुआ है, इसके अंदर एक और सेक्शन था। अब सबसे पहले आप लोगों को एक सेक्शन बनाना पड़ेगा। अब ये भी सेक्शन मैंने डिलीट कर दिया। अब ये एक सेक्शन था, सेक्शन के अंदर एलिमेंट्स हैं, देखो ये है, ये है, ये है। तो मैं क्या करूँगा कि यहाँ पर एक सेक्शन बनाऊँगा। तो सेक्शन बनाने के लिए मैं यहाँ क्लिक करूँगा, आउटर मोस्ट मेन्यू में आऊँगा, एक सेक्शन में यहाँ पर ऐसे क्लिक करूँगा, इसको ड्रैग करूँगा तो ये देखो एक सेक्शन आ गया। तो इनर सेक्शन का मतलब क्या है? इनर सेक्शन का मतलब है कि एक सेक्शन और उसके अंदर दो कॉलम। अब यहाँ पर आप लोग क्या कर सकते हो कि अगर आप चाहते हो कि और कॉलम्स आ जाएं यहाँ पर, तब आप लोग एक काम कर सकते हो, यहाँ पर राइट क्लिक कर सकते हो, डुप्लीकेट कर सकते हो, एक और कॉलम ऐड हो गया। मान लो तीन कॉलम्स मैं यहाँ पर ऐड करना चाहता हूँ और यहाँ पर तीन लोगों की फ़ोटो लगाना चाहता हूँ कि और पार्टनर्स करके, और यहाँ पर मैं एक हेडिंग देना चाहता हूँ, तो मैं एक हेडिंग यहाँ पर ऐसे ड्रैग करूँगा सेक्शन के अंदर, जस्ट सेक्शन के अबव यहाँ पर, और मैं यहाँ पर लिखूंगा और पार्टनर्स। अगर आप लोग चाहते हो कि कैपिटल ना हो तो यहाँ पर इसके ऑप्शंस यहाँ पर होते हैं, दिखाता हूँ कहाँ पर। आप लोग यहाँ स्टाइल में आना और टाइपोग्राफी में आना और यहाँ पर इसका जो ट्रांसफॉर्म है उसको कैपिटलाइज कर दोगे तो ऐसे दिख कर आएगा, डिफ़ॉल्ट कर दोगे तो ऐसे लिख कर आएगा। फॉन्ट साइज़ आप बड़ा छोटा कर सकते हो इसका, अगर फॉन्ट साइज़ आपको जैसा करना है वैसा कर सकते हो। डिफ़ॉल्ट रखना है अगर तो डिफ़ॉल्ट भी रख सकते हो, ठीक है। तो ऐसा भी नहीं है कि आप लोग इसको अगर छोटा बड़ा करना ही चाहते हो तो आपको करना ही है, मैं डिफ़ॉल्ट रख रहा हूँ। लेकिन एक चीज़ मैं यहाँ पर करना चाहूँगा कि जो लेटेस्ट पोस्ट है ये, इसको मैं कैपिटलाइज करूँगा। मैं नहीं चाहता कि मैं इसको अपर केस में रखूँ, तो मैं क्या करूँगा, इसको सेलेक्ट करूँगा। जैसे मैं किसी भी एलिमेंट के अंदर क्लिक करूँगा, चाहे वो इनर सेक्शन हो चाहे वो हेडिंग हो, वो सेलेक्ट हो जाएगी। तो ये देखो ये एक हेडिंग है, यहाँ पर ये दिख कर आ रहा है आपको, ये कॉलम है इस सेक्शन के अंदर। इसको मैंने सेलेक्ट किया, मैं स्टाइल में गया, टाइपोग्राफी में गया और मैं यहाँ पर इसका जो ट्रांसफॉर्म है इसको कर दूँगा कैपिटलाइज। और अगर मैं चाहूँ इसके साइज़ को थोड़ा सा बढ़ाना तो मैं इसके फॉन्ट साइज़ को भी बढ़ा सकता हूँ, ये यूज़ करके इस तरह से ऐसे बढ़ा सकता हूँ, छोटा भी कर सकता हूँ। 44 में रख रहा हूँ, ये नंबर याद रखना क्योंकि कंसिस्टेंट होनी चाहिए वेबसाइट, ठीक है। अच्छा एक चीज़ मैं यहाँ पर आप लोगों को दिखाता हूँ, अगर मैं राइट क्लिक करके इसको कॉपी करूँ, इसको मैंने कॉपी किया राइट क्लिक करके, अब मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, नीचे आकर इसको, ये जो हेडिंग है इस पर राइट क्लिक करके पेस्ट स्टाइल करूंगा। अगर ये देखो इसका स्टाइल पेस्ट हो गया पूरा। तो इसके अंदर कहीं भी मुझे राइट क्लिक करके कॉपी करना है और उसके बाद नीचे आकर यहाँ पर कहीं भी राइट क्लिक करके पेस्ट स्टाइल कर देना है और वो स्टाइल पेस्ट हो जाएगा। अब यही पेस्ट स्टाइल अगर मैं यहाँ पर कर दूँ राइट क्लिक करके, तो ये जो कोडिंग इज लाइफ है इसको पूरा वही स्टाइल मिल जाएगा जो यहाँ पर था। अब ये देखो काला हो गया कोडिंग इज लाइफ क्योंकि ये भी काला था, ठीक है। तो मुझे यहाँ पर ये काम करना नहीं है, या फिर अगर मैं इसको ऐसे ही रखना चाहता हूँ तो मैं क्या करूँगा कि ये वाला जो मेरा हेडिंग है इसको सेलेक्ट करके इसके कलर को चेंज करूँगा स्टाइल में जाके, और ये जो टेक्स्ट कलर है इसको मैं बना दूंगा वाइट, ठीक है। तो देखो ये वाइट बन गया। और ऑब्वियसली मुझे अपडेट पे क्लिक करना पड़ेगा ताकि मेरा जो चेंज है वो रिफ्लेक्ट हो जाए। इसको मैं रिलोड करूँगा और यहाँ पर देखो कि जो चेंजेस है मेरे वो सब रिफ्लेक्ट हो गए हैं, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पर सारे चेंजेस रिफ्लेक्ट हो गए हैं, any fool can write a code और ये सब। यहाँ पर मेरे पोस्ट आएंगे, इनको मैं हटाऊंगा, इनफैक्ट मैं इसको हटा ही देता हूँ, जो चीज़ मुझे रखनी नहीं है उसको मैं क्यों रखूँ यहाँ पर। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, ये जो कांटा लगा हुआ है इस पर क्लिक करूँगा तो ये डिलीट हो जाएगा। देखो मैंने कांटा किया, ये डिलीट हो गया, तो ये इनर सेक्शन डिलीट हो गया। अब इस सेक्शन के अंदर मैं एक और सेक्शन डालूंगा पोस्ट वाला। अब आप लोग को याद होगा कि मैंने एक आपको प्लगइन इंस्टॉल करवाया था जिसका नाम था लाइव मैश। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, पोस्ट ग्रिड आप लोगों को यहाँ पर दिख रहा है, ये ये देखो यहाँ पर मिल गया आपको पोस्ट ग्रिड। आप लोग यहाँ पर इसको ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो। तो मैं क्या करूँगा, इस पोस्ट ग्रिड को यहाँ पर इसके अंदर डाल दूंगा, ठीक है। यहाँ पर मैंने डाल दिया देखो इसको पोस्ट ग्रिड को, और यहाँ पर सारे पोस्ट जो है वो शो होना अब स्टार्ट हो जाएंगे लेटेस्ट पोस्ट के अंदर। अब यहाँ पर ये जो पोस्ट है बहुत अच्छा दिखाई नहीं दे रहा है, बट हम इसको अभी बाद में कस्टमाइज़ कर लेंगे, ठीक है। इसमें एक आध पोस्ट डाल देंगे और यहाँ पर इसके अंदर फीचर्ड इमेज भी लगा देते हैं। इनफैक्ट ये काम कर ही लेते हैं, जाके पोस्ट में जाकर हेलो वर्ल्ड में एक फीचर्ड इमेज लगा देते हैं। और अगर एक हेलो वर्ल्ड में फीचर्ड इमेज लगा देंगे तो शायद कुछ हमारा हो पाए भला। तो यहाँ पर अगर मैं इसको कर दूँ एडिट, तो मैं परमा लिंक एडिट कर सकता हूँ, इस चीज़ को भी मैं एडिट कर सकता हूँ, काफ़ी काम मैं ऐसे ही एक साथ कर सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर ये टाइटल है पोस्ट का। अब यहाँ पर मैं अगर इसको सेंटर करना चाहता हूँ, अलाइन टेक्स्ट सेंटर कर सकता हूँ, बट नहीं करते हैं अलाइन टेक्स्ट सेंटर क्योंकि जो ब्लॉग पोस्ट होते हैं वो लेफ्ट अलाइंड ही होते हैं। अब यहाँ पर सेट फीचर्ड इमेज ये सब हमने ऑलरेडी कर लिया है। और यहाँ पर मैं वापस से कोड लिखूँगा और कोड लिखकर कोई भी इमेज यहाँ पर मैं ले लेता हूँ। मैं ये वाली इमेज ले लेता हूँ यार, ये अच्छी लग रही है। और एक काम करना आप लोग, इसको सेलेक्ट करके सेव एंड इंसर्ट करना पहले ताकि ये डाउनलोड हो जाए और उसके बाद अपडेट कर देना। फिर अब अगर मैं यहाँ पर इसको अपडेट करूँ और यहाँ पर इसको रिलोड करूँ तो ये देखो यहाँ पर ये फीचर्ड इमेज आ रही है और ये देखो हेलो वर्ल्ड अनकैटेगराइज लिख कर आ रहा है। मैं इसको एक नई कैटेगरी में मूव कर देता हूँ, इसका नाम मैं रख देता हूँ पाइथन ट्यूटोरियल इन हिंदी, ठीक है, कुछ इस तरह से मैं लिख देता हूँ, या फिर सिर्फ पाइथन ट्यूटोरियल लिख देते हैं यार, हिंदी लिखने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर मैं लिखूँगा, क्या लिखूँगा यहाँ पर मैं, यहाँ पर मुझे इसकी कैटेगरी चेंज करनी थी यार, कहाँ गई कैटेगरी इसकी, एक्सेप्ट वगैरह आप लोग डाल देना, कैटेगरीज ये आ गई। तो देखो मैं इस कैटेगरी को हटा के एक नई कैटेगरी ऐड कर रहा हूँ और इसको मैं रख रहा हूँ प्रोग्रामिंग। मान लो आप प्रोग्रामिंग नाम की कैटेगरी जो है वो सर्व करते हो अपने ब्लॉग पर, तो यहाँ पर रिलोड करेंगे तो अब यहाँ पर प्रोग्रामिंग लिख कर आएगा। देखो पाइथन ट्यूटोरियल प्रोग्रामिंग। अच्छा वो काम भी कर लेते हैं जो हमने करा था, अगर याद हो आपको तो। क्या काम करा था हमने, हम सेटिंग रीडिंग में गए थे। सेटिंग रीडिंग में जाने के बाद हम लोगों ने क्या किया था, सेटिंग रीडिंग नहीं, setting permalink, sorry setting permalink में जाकर इसको ऐसे कर दिया था कि जो हमारा पोस्ट है वो कुछ इस तरह से दिखे, सिर्फ पोस्ट का नेम आए, पोस्ट नेम करके सेव चेंजेस। इससे क्या होगा कि वो डेट वगैरह नहीं दिखेंगी, ठीक है। तो अगर मैं इसको करूँ रिलोड और यहाँ पर जाऊँ इस पोस्ट में, तो देखो यहाँ पर ये ऐसे दिखाई दे रहा है, अब बजाय दिखाई देने के कुछ अलग तरीके के। अब यहाँ पर ये बिल्कुल सही है मेरे हिसाब से, ये जो मेरा पोस्ट है बिल्कुल सही दिख रहा है और एकदम सही लग रहा है यार। अगर मैं होम पेज पर आऊँ तो मेरी वेबसाइट ऐसी दिख रही है, learn coding for free with us, code smashers, start now, और यहाँ पर लेटेस्ट पोस्ट प्रोग्रामिंग का ये है, ऑल ये है, और यहाँ पर जो लेटेस्ट पोस्ट है मेरे वो दिखाई पड़ेंगे। अब यहाँ पर अगर मैं आप लोगों को लेकर चलूँ, इस पर क्लिक करूँ तो ये देखो यहाँ पर ये कह रहा है पोस्ट पर पेज, कितने एक पेज में कितने पोस्ट चाहिए, तो ये आप यहाँ पर सेट कर सकते हो, ठीक है। तो उसके हिसाब से ये पोस्ट पर पेज भी दिखा देगा, ठीक है। ऑर्डर बाय क्या करना है, सब चीज़ें यहाँ पर आप लोगों को ऑप्शंस दे रहा है ये, ठीक है। तो इतना ही रखते हैं इसको। और, और पार्टनर्स में क्या करता हूँ, कुछ इमेजेस डाल देता हूँ, ठीक है। क्या इमेजेस डालूँ, सोच रहा हूँ कि इमेज डाल देता हूँ। यहाँ पर एक इमेज ये डाला मैंने, लगता है मैंने ड्रैग नहीं किया ठीक से इसको, मुझे इसके अंदर डालना इमेज। सिमिलरली मैं क्या करूँगा, इसको right click duplicate, right click duplicate, तो और इसको मैं डिलीट कर दूंगा। ये जो कॉलम है इसको यहाँ पर डिलीट की दबाई, सेलेक्ट किया, डिलीट की दबाई। अब यहाँ पर मैं इसको देखो क्या करूँगा, चूज़ इमेज करूँगा और यहाँ पर मैं एप्पल पे क्लिक करता हूँ, शायद एप्पल का लोगो मिल जाए मुझे, और नहीं मिला एप्पल लोगो लिखता हूँ यहाँ पर। I think Pixabay पे लोगो नहीं होते हैं, आप लोग डाउनलोड करके अपलोड कर लेना यहाँ पर, ठीक है। लेकिन मुझे मिल चुका है एक लोगो, तो मैं इसको कर लूँगा सेलेक्ट, सेव एंड इंसर्ट, और यहाँ पर देखो एप्पल का एक लोगो आ गया है। अब यहाँ पर एक चीज़ और मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, अगर आप लोग यहाँ पर चूज़ इमेज करोगे और उसके बाद जो एप्पल का लोगो है वो कहाँ गया, अभी यहीं तो मैंने डाउनलोड किया था। अपलोड फाइल्स, मीडिया लाइब्रेरी, अच्छा एक और भी मुझे एप्पल का लोगो मिल गया तो मैं ये लगा लेता हूँ। तो आपके ऊपर रहेंगी ये सारी चीज़ें। अब देखो ये मुझे थोड़ा सही लग रहा है, स्क्वायर इमेज भी है तो ये लगा लिया मैंने, ठीक है। और यहाँ पर मैं कुछ और लगा लूँगा, मैं यहाँ पर ये लगा लेता हूँ। तो डिपेंड करता है क्या लगाना चाहते हो आप, और पार्टनर्स में मोस्टली लोगो ही लगाओगे आप, बट मर्जी है यार आपकी, जो मन चाहे लगाओ। मैं यहाँ पर जल्दी जल्दी करके, मान लो आउटडोर एडवेंचर भी कोई है तो मैंने यहाँ पर लगा दिया आउटडोर एडवेंचर। अब यहाँ पर आप लोग देखो इसमें आप और क्या क्या कर सकते हो। जैसे एडवांस में जब आप जाओगे ना तो यहाँ पर देखो पोजिशनिंग में क्या कर सकते हो आप, इसकी पोजीशन एब्सोल्यूट या फिक्स्ड कर सकते हो, और यहाँ पर इसको इस तरह से आप हिला डुला सकते हो। अब देखो यहाँ पर आप लोग देखो कि इसको आप इस तरह से ऊपर नीचे ला सकते हो। तो मैं इसको यहाँ पर एकदम सेंटर पे रखना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, इसको ऐसे कर देता हूँ। सिमिलरली मैं इसके साथ भी यही काम करूँगा, एडवांस में जाऊँगा, पोजीशनिंग में जाऊँगा और इसकी पोजीशन को कर दूँगा एब्सोल्यूट, और यहाँ पर थोड़ा सा बढ़ा के इसको नीचे ले आऊँगा, और ये एक तरह से सेंटर हो गया, ठीक है। मुझे पता है बहुत अच्छा नहीं लग रहा है ये, but I think it looks good यार, मतलब टू स्टार्ट विद बहुत अच्छा है। अब ये अर पार्टनर्स जो है, अगर इसके नीचे थोड़ी स्पेसिंग देनी है आपको, जैसे कि मार्जिन पैडिंग वगैरह देनी है, तो यहाँ पर आप इस तरह से पैडिंग मार्जिन दे सकते हो। लेकिन ये चारों तरफ से दे रहा है आपको मार्जिन, तो आप इसको क्लिक करोगे तो अलग-अलग वैल्यूज़ भी दे सकते हो, टॉप राइट बॉटम और लेफ्ट की। सिमिलरली पैडिंग जो होती है वो अंदर से स्पेसिंग होती है। जैसे कि अगर आप लोगों को मुझे एग्जाम्पल देना पड़ा कि अगर ये जो आपको बॉक्स दिख रहा है अभी वाइट आउटलाइन से जो दिख रहा है, उसको अगर पैडिंग मिलेगी तो क्या होगा, उसको अंदर से स्पेसिंग मिलेगी, यानी कि उसको अगर मैं पैडिंग दे रहा हूँ तो, तो उसको अंदर से स्पेसिंग मिलेगी, यानी कि ये कोडिंग इज लाइफ को अंदर जाना पड़ेगा क्योंकि स्पेसिंग अंदर होगी। मार्जिन अगर मैं दूंगा तो स्पेसिंग बाहर होगी, तो अगर वो बढ़ा दी मैंने अगर, तो यहाँ पर इतनी स्पेस खाली रहनी चाहिए। तो पैडिंग और मार्जिन में यही डिफरेंस होता है कि मार्जिन बाहर से होती है स्पेसिंग और पैडिंग जो होती है वो अंदर से स्पेसिंग होती है। तो अगर मैंने इस वाइट वाले डब्बे में पैडिंग दे दी तो इन सबको अंदर जाना पड़ेगा, ये कोडिंग इज लाइफ को थोड़ा सा नीचे जाना पड़ेगा, लर्न विद अस को थोड़ा ऊपर आना पड़ेगा अगर इसको मैंने पैडिंग दे दी वाइट वाले बॉक्स को। तो, तो I hope समझ गए होंगे आप लोग मार्जिन और पैडिंग क्या होती है। वैसे टू बी ऑनेस्ट इन सब चीज़ों की ज़रूरत पड़ती नहीं है, पता है, जब हम लोग ये थीम से यूज़ करके वेबसाइट बना रहे हैं और आपको कोडिंग सीखनी नहीं है, सिर्फ आपको एक बार वेबसाइट बनानी है, तो मैं बता रहा हूँ कोई ज़्यादा प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। आराम से ये थीम को एडिट करो और मज़े करो, ठीक है। Home, about, services, projects, contact, एक चेंज करना चाहूँगा यहाँ पर पेजेस में जाऊँगा और ये जो प्रोजेक्ट्स हैं मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इस प्रोजेक्ट्स को मैं एक बार देख लेता हूँ मैं यहाँ पर इसमें क्या क्या है, अबाउट में क्या है, और फिर उसके बाद मेरा अबाउट में ये है who we are और मिशन, सर्विसेज में क्या है, सर्विसेज में सर्विसेज हैं हमारी, कुछ कुछ इमेजेस यहाँ पर रखी हुई हैं।
और मैं यहाँ पर चाहता हूँ प्रोजेक्ट्स के अंदर मैं प्रोजेक्ट को रीनेम करूँगा और उसमें मैं पोस्ट डालूँगा अपने सारे, ठीक है। तो मैं यहाँ पर पेजेस में आऊँगा और इस प्रोजेक्ट्स का नाम चेंज कर दूँगा और मैं यहाँ पर एडिट विद एलिमेंटर करता हूँ इसको। मैं बेसिकली क्या करूँगा, ये जो प्रोजेक्ट्स है इसका नाम चेंज करके मैं कर दूँगा और पोस्ट्स, ठीक है, ब्लॉग पोस्ट्स, ठीक है। और मैं यहाँ पर लिख दूँगा read our amazing blog posts और यहाँ पर लिख दूँगा कोड स्मैशर्स, ठीक है। और यहाँ पर मैं इसको थोड़ी सी स्पेसिंग देना चाहता हूँ, कहाँ से, मैं राइट से देना चाहता हूँ इसको, लेफ़्ट से और राइट से। तो मैं इसको ऐसे करूँगा और मे बी मैं ये जो चीज़ है इसको थोड़ा ऐसे कर दूँगा ताकि ऐसे आ जाए और इस तरह से मैं कर दूंगा, ठीक है। तो मेरे हिसाब से सही है, रीड और amazing blog post, coding content by code smashers. Similarly in images को चेंज कर देते हैं, तो मैं क्या करूँगा, इसको एडिट करूँगा और मैं इसको रिमूव कर दूंगा और यहाँ पर क्या करूँगा कि यहाँ पर कुछ फाइल्स मुझे चाहिए, मैं कैंसिल गैलरी कर दूंगा यहाँ पर। और यहाँ पर मैं बेसिकली क्या कर सकता हूँ, इस गैलरी को डिलीट कर सकता हूँ और यहाँ पर अपने पोस्ट डालूंगा। बेसिकली मैं यहाँ पर इन इमेजेस को चेंज भी कर सकता हूँ वैसे, और टाइम ऑफ नहीं, टाइम ऑफ नहीं, विन are कुछ ऐसे बोलता हूँ कि हमारे साथ बाहर के वर्ल्ड टूर पैकेजेस, फिर यहाँ पर लिख देता हूँ oops, solve a coding challenges and win exciting prizes, कुछ इस तरह से मैंने यहाँ पर लिख दिया। और यहाँ पर solve coding challenges and win exciting prizes and a free world tour, ठीक है। सिंपल ऐसे ही लिख दिया मैंने यहाँ पर क्योंकि वर्ल्ड टूर की इमेजेस थी। अब ये मैं डिलीट कर देता हूँ, ये थोड़ा ज़्यादा हो रहा है, मुझे सेक्शन नहीं चाहिए इस पेज पर। And I think we are good यार, यहाँ पर पोस्ट अगर मैं डाल दूँ तो मेरा काम हो जाएगा। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, रीसेंट पोस्ट ना डालकर पोस्ट क्रिएट डालूंगा, तो सारे पोस्ट मेरे यहाँ पर आ जाएंगे, ठीक है। तो सारे पोस्ट मेरे यहाँ पर आ गए हैं और मैं इसको अपडेट कर दूंगा। At the same time home page पर मुझे डालना था रीसेंट पोस्ट, मैंने गलती से सारे पोस्ट डाल दिए। I think ideal ये होगा अगर मैं रीसेंट पोस्ट डालूंगा, तो मैं आउटर मोस्ट मेन्यू में आऊँगा, रीसेंट पोस्ट को यहाँ पर ड्रैग एंड ड्रॉप करूँगा इस तरह से, और यहाँ पर रीसेंट पोस्ट मेरे इस तरह से आ जाएंगे। लेकिन मैं एक और काम कर सकता हूँ, क्या कर सकता हूँ कि अगर मैं ये रीसेंट पोस्ट को डिलीट करूँ और यहाँ पर लिमिट जो है इसमें नंबर ऑफ पोस्ट को तीन या चार कर दूँ तो वो यहाँ पर ऑर्डर बाय कर देगा पब्लिश डेट, तो वो रीसेंट पोस्ट ही हो जाएंगे पाँच, ठीक है। तो वहाँ पर आप लोगों को कोई प्रॉब्लम की ज़रूरत नहीं है, कोई टेंशन वेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर इसको आप अब कर दो अपडेट और यहाँ पर ये देखो हमारी वेबसाइट इस तरह से बन चुकी है, ठीक है।
अब अगर मैं आ जाऊँ यहाँ पर डैशबोर्ड में, अपने WordPress Dashboard में, सेटिंग्स में अगर मैं आऊँ यहाँ पर, ये टैगलाइन को चेंज करके मैं यहाँ पे कर देता हूँ लर्न कोडिंग फॉर फ्री, और यहाँ पर सारी सेटिंग्स आपकी एकदम बराबर होनी चाहिए, क्योंकि अगर वहाँ पर जस्ट अनदर WordPress Site आ गया और वो गलती से देख लिया किसी ने तो प्रॉब्लम हो जाएगी, राइट। तो हम लोग ऐसा नहीं चाहते हैं, ठीक है। तो I hope कि ये चीज़ समझ में आ गई होगी आप लोगों को। अब मैं अगर इस पेज को खोलूँ तो यहाँ पर ये ऐसे दिख रहा है और ये भी बिल्कुल बराबर एकदम मुझे दिख रहा है, कोई प्रॉब्लम वाली बात यहाँ पर है नहीं। अब जो पोस्ट पेज है मेरा यहाँ पर, जैसे कि ये दिख रहा है आप लोगों को, यहाँ पर कंटेंट नहीं है इसलिए ऐसा दिख रहा है, लेकिन मैं यहाँ पर क्या कर सकता हूँ, ऊपर कस्टमाइज़ पे क्लिक करके इसको कस्टमाइज़ कर सकता हूँ, ठीक है। तो अगर मैं चाहता हूँ रीसेंट पोस्ट ना दिखे तो मैं रिमूव कर दूंगा रीसेंट पोस्ट को, मैं आर्काइव को भी रिमूव करना चाहूँगा, मैं कैटेगरीज को रखना चाहूँगा, मेटा को मैं रिमूव कर दूंगा, ठीक है। और रीसेंट कमेंट्स भी नहीं रखना चाहूँगा मैं। और इतना करके मैं क्या करूँगा, पब्लिश कर दूंगा। I think this is good. और मैंने यहाँ पर सिंपली क्या किया था, इसको मैं काटता हूँ, मैंने ऊपर कस्टमाइज़ पे क्लिक किया था यहाँ पर, और मैं वापस से अगर जो भी मुझे कस्टमाइज़ करना मैं कर सकता हूँ यहाँ पर, ठीक है। तो कैटेगरीज यहाँ पर शो करेंगी और यहाँ पर मेरा ट्यूटोरियल शो कर रहा है, एंड I hope कि इतना जो है काफ़ी रहेगा, ठीक है। तो home, about, services, projects, contact. और जो प्रोजेक्ट्स है मेरा वो प्रोजेक्ट्स नहीं रहा, वो मेरा ब्लॉग पोस्ट हो चुका है। तो मैं एक काम और करता हूँ, पेजेस में जाकर, पेजेस में नहीं सॉरी मेन्यू में जाकर, अपीयरेंस मेन्यूज़, और मैंने बताया था मेन्यूज़ क्या है। तो जो मेरी ये अबाउट है, जो मेरा पेज है, मुझे उसको रीनेम करना पड़ेगा, और I think ये ऑटोमेटिकली जो है रीनेम हो जाएगा। तो प्रोजेक्ट्स को मुझे करना है क्या, प्रोजेक्ट का नाम चेंज करके मुझे करना है ब्लॉग, ठीक है। अपडेट, रिलोड किया और ये देखो यहाँ पर ब्लॉग आ गया अभी, ठीक है। तो ये ब्लॉग खुला है, blog post reader, amazing blog post. ये लाइन अच्छी नहीं लग रही यार मुझे। अगर मैं इस लाइन को नीचे ले आऊँ ना, एडिट विद एलिमेंटर करता हूँ, ये कोड स्मैशर्स के नीचे चाहिए लाइन मुझे, तब मज़ा आएगा। तो मैं एक काम करूँगा, ये जो लाइन है इसको ड्रैग करके यहाँ पर ले आऊँगा नीचे, और इसको क्या करूँगा, सेंटर लाइन कर दूंगा, और इसकी विड्थ को थोड़ा बढ़ा दूंगा, और यहाँ पर मेरे हिसाब से वी आर गुड नाउ. अब एक चीज़ आप लोगों को दिखाता हूँ कि ये जो मेरा कॉलम है इसके अंदर मैंने दो आइटम डाले हुए हैं, एक क्या डाला हुआ है, हेडिंग डाला हुआ है, और एक क्या डाला हुआ है, इस पर क्लिक करना कभी-कभी मुश्किल हो जाता है, इसको डिवाइडर बोलते हैं, ठीक है। तो ये जो मेरा कॉलम है इसकी विजेट स्पेसिंग क्या है, बीस है। तो मैं क्या करूँगा, अगर इसकी विजेट स्पेसिंग को ज़ीरो कर दूँ तो इन दोनों के बीच की स्पेसिंग खत्म हो जाएगी। डिफ़ॉल्ट विजेट स्पेसिंग दी जाती है बीस पिक्सल की, ताकि एलिमेंट्स एक दूसरे से सटे रहें, वरना चिपक जाएंगे और आपका एक्सपीरियंस अच्छा नहीं होगा। लेकिन आप इसको चेंज कर सकते हैं कभी भी। और यहाँ पर जो मार्जिन है इसको मैं ज़रा ज़ीरो कर देता हूँ वापस से, और इसको मैं कर देता हूँ सेंटर लाइन कोड स्मैशर्स को, and I think we are good. काफ़ी अच्छा दिख रहा है ये। और यहाँ पर मैंने ऐसे कोड स्मैशर्स लिखा है, इसको अपडेट करूँगा, यहाँ पर रिलोड करूँगा, I hope कि सेव हो गया होगा। यार इतना टाइम क्यों ले रहा है लोड होने में? I think ये कंटेंट को राइट कर रहा है डेटाबेस में, एट द सेम टाइम मैंने उसको एक्सेस कर लिया, हो गया ये। और यहाँ पर देखो कोड स्मैशर्स लिख कर आ रहा है। और अब मुझे फील हो रहा है कि यार ये जो डिवाइडर है इसको पूरा ही कवर करा देता हूँ, कोड स्मैशर्स को पूरा ही अगर ये कवर कर ले तो अच्छा लगेगा। तो जो मर्जी आपकी वो आप करो, यहाँ पर एलिमेंटर आपका अपना है, आराम से इस्तेमाल करो, ठीक है। और ये स्नो एडवेंचर में भी मुझे सेम चीज़ करनी है, तो मैं ज़्यादा टेंशन नहीं लूँगा। मैं ये कॉलम को ही क्या करूँगा, कॉपी करूँगा और यहाँ पर क्या कर दूँगा, यहाँ पर पेस्ट स्टाइल नहीं, मैं इसको पेस्ट करूँगा, कॉलम को, कॉलम को ही पेस्ट कर दूंगा। और यहाँ पर शो एडवेंचर जो है, जो है उसको मैं, मैं इसको यहाँ से डिलीट करूँगा और इसको मैं ऐसे करूँगा, इनफैक्ट इस कॉलम को ड्रैग करके यहाँ पर लाऊंगा। और ये जो कोड स्मैशर लिखा हुआ है ना, इसकी जगह वो लिखूंगा जो यहाँ पर लिखा हुआ था। क्या था वो? I think वो स्नो एडवेंचर था। सिर्फ एडवेंचर लिखता हूँ, स्नो एडवेंचर क्या होता है? ये एक काम करता हूँ, यहाँ पर लिखता हूँ win the world tour, world tour ऐसे लिख देता हूँ। और ये लाइन जो है इसको थोड़ा छोटा कर देते हैं ऐसे, हाँ सही है, और छोटा कर देते हैं, हाँ बढ़िया। I think यार अभी तो बिल्कुल एकदम सेट है चीज़ें। हाँ लेकिन ये फुटर को मुझे चेंज करना है, इसको थोड़ा ट्रीटमेंट देना है मुझे फुटर को। और वो मैं ट्रीटमेंट कैसे दूंगा, वो मैं ट्रीटमेंट दूंगा यहाँ ऊपर कस्टमाइज़ पे क्लिक करके। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि मेरा जो ब्लॉग है उसमें यहाँ कस्टमाइज़ पे क्लिक करूँगा, जो WordPress का कस्टमाइजेशन डैशबोर्ड होता है वो खुल कर आएगा और वो मुझे ऑप्शन देगा मेरे फुटर को कस्टमाइज़ करने का। तो मैं फुटर में आऊँगा और यहाँ पर फुटर बार में आऊँगा और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, फुटर बार में ये एडिट कर दूंगा। इसको मैं लिख दूंगा, सिर्फ इतना रखना चाहता हूँ मैं, इसको मैं हटा देता हूँ यार, मुझे नहीं चाहिए, मैं सिर्फ इतना रखना चाहता हूँ। और यहाँ पर मैं लिख दूंगा कॉपीराइट, ये कोड स्मैशर्स, ठीक है। और यहाँ पर इसको करते हैं पब्लिश। क्या और कुछ हमें चेंज करना है? हाँ यार ये चेंज करना है, आउटडोर एडवेंचर। ये आउटडोर एडवेंचर क्या है? मैं इसको चेंज करना चाहता हूँ इमेज को, और मैं यहाँ पर रखना चाहता हूँ कोई ऐसी इमेज माइक्रोसॉफ्ट की रखता हूँ यार। अगर हमको कुछ ऐसा मिल जाए ना, कोड स्मैशर्स का लोगो टाइप का बन जाए अगर, तो काफ़ी अच्छा रहेगा। अगर मैं इसको एडिट करूँ, इसको मैं रिमूव कर देता हूँ, ठीक है, मैंने इसको कर दिया रिमूव, और इसको भी रिमूव कर देता हूँ, रेटिना लोगो को भी रिमूव कर देता हूँ। और यहाँ पर ये अभी भी लिख कर आ रहा है, मैं इसको इमेज को मैं नहीं रखना चाहता हूँ। अब मैं आऊँगा यहाँ पे साइट आइडेंटिटी में और इसको भी रिमूव कर दूंगा लोगो को, तो ये भी चला जाएगा। देखो ऊपर से लोगो भी चला गया है। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, एक लोगो यहाँ पर अगर मैं अपना बना लूँ तो काफ़ी अच्छा रहेगा। तो अगर आप लोग लोगो बना सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, वरना आप क्या करो कि यहाँ पर डिस्प्ले साइट टाइटल करके यहाँ पर कोड स्मैशर्स ऐसे हम लिख देंगे, कोई बात नहीं, ठीक है। और inline logo and site title ये नहीं चाहिए मुझे। मैं यहाँ पर क्या करूँगा अभी सिंपल इसको लर्न कोडिंग फॉर फ्री, इसको अगर मैं डिस्प्ले करूँ तो देखता हूँ कैसा लग रहा है ये। लर्न कोडिंग फॉर फ्री ठीक ही लग रहा है यार। इसकी ज़रा टाइपोग्राफी में जाकर इसके साइज़ को कम कर दूँ ना अगर, तो शायद थोड़ा सही रहेगा। हाँ I think सही है यार, ये थोड़ा और बड़ा कर लेता हूँ, बारह कर लेता हूँ इसको। हाँ ठीक है यार, बढ़िया है, मेरे हिसाब से सही है। तो inline logo and site title दोनों मुझे दिखाना है, ठीक है। सॉरी, मुझे टैगलाइन भी दिखाना है, ठीक है। तो डिस्प्ले साइट टैगलाइन भी करना है और इसका साइज़ थोड़ा बढ़ा लेता हूँ कोड स्मैशर्स का। क्या कहते हो, सही लग रहा है ना? मुझे बता दिया करो कमेंट में यार कि सही लग रहा है, बेकार लग रहा है। फील करोगे कनेक्टेड मेरे से कि यार मैं सामने बैठा हुआ हूँ। और यहाँ पर क्या कर दिया मैंने ये, I think okay, यहाँ पर क्लिक करूँगा और यार बहुत बढ़िया लग रहा है ब्लॉग यार हमारा, इतना खतरनाक हमने बना दिया क्या ये, क्या बात है यार। Code smashers, learn coding for free, और बड़ी अच्छी वेबसाइट बन गई यार। लेकिन यहाँ पर लोगो बन जाता अगर तो और अच्छा लगता। ये लर्न कोडिंग फॉर फ्री आप हटा भी सकते हो चाहो तो, ठीक है। तो मैं एक काम करूँगा, यहाँ पर जल्दी से कस्टमाइज़ करके इसको हटा देता हूँ, ठीक है, क्योंकि मुझे थोड़ा सही नहीं लग रहा है ये। तो मैं जाऊँगा यहाँ पर हेडर पे, साइट आइडेंटिटी पे नीचे। अब देखो जैसे जैसे यूज़ करते जाओगे ना इसको याद होता जाएगा क्या चीज़ कहाँ पर है। मैं यहाँ पर इसको टैगलाइन को डिस्प्ले हटा देता हूँ, पब्लिश कर देता हूँ। कभी भी लगे आपसे कोई, आपको कोई टोक दे अगर कि यार ये क्या कर दिया, इसको ऐसे लगा लिया होता, तब वहाँ पर आप लोग जो है इसको लगा लो, कंसीडर कर सकते हो वापस से लगाना, ठीक है। तो यहाँ पर साइट आइडेंटिटी, प्राइमरी हेडर, ये जो जो कंटेंट आपको जैसे जैसे चेंज करना है वैसे वैसे करते जाओ, ठीक है। फिर रिलोड कर लेना इसको और ये ऐसे दिखाई देगा। मेरे हिसाब से ये सही है, कोड स्मैशर्स लिख कर आ रहा है, बहुत बढ़िया है, ठीक है। कोड स्मैशर्स, और उसके बाद यहाँ पर एक स्पेस अगर दे देता है स्मैशर्स में तो अच्छा रहता। मुझे पता है टाइम वेस्ट कर रहा हूँ, लेकिन ये काम मैं बहुत जल्दी करना चाहता हूँ, very very quickly. Site identity, और यहाँ पर कोड स्मैशर्स में एक स्पेस, पब्लिश, उसके बाद काटा, और I think अभी वेबसाइट बहुत धमाकेदार लग रही है, ठीक है। अब आप चाह सकते हो कि स्टार्ट नाउ किसी एक पेज पर जाए, ठीक है, स्टार्ट नाउ किसी एक पोस्ट पर जाए या पेज पर जाए। हो सकता है आप सर्विसेज में भेजना चाहते हो, तो आप क्या करो, एलिमेंटर से एडिट करो इसको। स्टार्ट नाउ में क्या करोगे आप, इसको सेलेक्ट करो पहले, और ये देखो लिंक पूछ रहा है आपसे। आप क्या करो, चले जाओ स्लैश कहाँ पर, कोई भी पेज पे, कोई भी पेज पे, सर्विसेज पे मान लो, ठीक है। तो ये मैं दे दूंगा यहाँ पर ऐसे, और आप कुछ ऐसे दे दो सर्विसेज, ठीक है, कुछ इस तरह से। और मैं इसको कर दूंगा अपडेट, और इसको मैं करूँगा होम पे आ, आकर, तो यहाँ पर लगता है मुझे कुछ इस तरह से लेना चाहिए था, स्लैश सर्विसेज, या फिर पूरा साइट का यूआरएल ये ले नहीं रहा है। या एक काम करता हूँ, सर्विसेज अगर मैं सिर्फ लिखूँ यहाँ पर, तो ये देखो सर्विसेज पेज, तो यहाँ पर देखो इसने पूरी वेबसाइट का अपने आप ले लिया मेरा यूआरएल और सर्विसेज, ठीक है। अपडेट, और यहाँ पर अपडेट मैंने किया इसको, मैं बैक जाऊँगा सर्विसेज, और ये देखो सर्विसेज खुल गया, लेकिन स्टार्ट नाउ पे भी क्लिक करके अब सर्विसेज खुल रहा है। यानी कि अगर आप स्टार्ट नाउ कर रहे तो आपको यहाँ पर हमारी जो कोडिंग सर्विसेज है वो मिलेंगी, ठीक है। जिस तरह मैंने यहाँ पर ये होम पेज को चेंज किया, यहाँ पर एक कोड डाला, यहाँ पर लेटेस्ट पोस्ट डाले, उसी तरह आप एक नया पेज बनाकर फ्रॉम scratch एलिमेंटर से बना सकते हो। जिस तरह मैंने आप लोगों को बताया बिल्कुल उसी तरह बना सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज़ मुझे खटक रही है कि ये जो चीज़ है हमारा कौन सा पेज, ये वाला पेज जो है हमारा, उसमें ना ये एक लोगो नहीं है, मुझे ये भी एक लोगो चाहिए। तो मैं एक चूज़ इमेज करके एक दूसरी इमेज लगाऊंगा यहाँ पर, और मैं यहाँ पर सिर्फ लोगो लिखूंगा, शायद कोई लोगो मिल जाए मुझे, ये लगा देता हूँ मैं यहाँ पर, ठीक है। उप्स, मैंने यहाँ पर क्या कर दिया, मुझे ये सेलेक्ट करके सेव एंड इंसर्ट करना है ताकि ये डाउनलोड हो जाए। और उसके बाद इसको आप मीडियम साइज़ कर सकते हो या फिर थंबनेल कर सकते हो। थंबनेल करोगे और छोटा हो जाएगा ये, लेकिन मीडियम साइज़ रखता हूँ इसको मैं। हाँ मीडियम साइज़ सही है। और इसको मैं क्या करूँ, थोड़ा सा बढ़ा सकता हूँ साइज़ इसका, बट ठीक है यार, मतलब चलेगा, ठीक है। सेव कर देता हूँ इसको मैं, अपडेट। अब एक चीज़ बता दूँ रिस्पॉन्सिव वेबसाइट्स के लिए, क्या बताता हूँ रिस्पॉन्सिव वेबसाइट्स के लिए मैं, कि आप लोग सबसे पहले इसको ऐसे देख लेते हैं कैसा दिख रहा है। अब मैं यहाँ पर रिस्पॉन्सिव वेबसाइट्स पर आता हूँ। अब ये मुझे पता है थोड़ा ये बड़े बड़े इमेजेस मुझे साइड में अगर मैं लगा दूँ तो अच्छा रहेगा, लेकिन रिस्पॉन्सिव वेबसाइट की बात जब मैं कर ही रहा हूँ यहाँ पर, तो आप लोगों को बता दूँ रिस्पॉन्सिव वेबसाइट में आप क्या करना चाहोगे कि ये आइकन यूज़ करना चाहोगे, टैबलेट में कैसा दिख रहा है, मोबाइल में कैसा दिख रहा है। सबसे पहले मैं इसको इधर ले लेता हूँ। हाँ अब सही है, ये बाहर निकल रहा है यार इसके, तो मैं क्या कर सकता हूँ, इसका साइज़ यहाँ पर चेंज कर सकता हूँ, तो इसको मीडियम बना सकता हूँ। और ये थोड़ा बड़ा हो गया तो इसको भी थोड़ा छोटा अगर मैं कर दूँ तो सही रहेगा। कस्टम साइज़ का अगर मैं बनाऊँ इसको, थोड़ा अजीब कर दिया भाई मैंने इसको, कंट्रोल जेड करूँगा। और ये जो इमेज है ये तो आप लोग यार एडिट कर लेना बाद में, मैं यहाँ पर ज़्यादा वो नहीं करना चाहता। अब मैं यहाँ पर क्या करूँगा, क्योंकि मैंने इसकी पोजीशन को एब्सोल्यूट किया है, मैं ऑफसेट को थोड़ा बढ़ाकर इसको सेंटर में लाना चाहता हूँ। सिमिलरली इसको भी मैं सेंटर में ले आता हूँ ऑफसेट को बढ़ाकर, और यहाँ पर पोजीशनिंग करके इसके ऑफसेट को बढ़ाकर यहाँ पर सेंटर में ले आता हूँ। यहाँ में काम करेंगे, तीन लोगो डाउनलोड ही कर लेंगे यार, कहाँ परेशान हो रहे हैं हम लोग। तो यहाँ पर इस तरह से अगर आप लोग करोगे तो ये कर सकते हो आप लोग, आ, नहीं तो आप लोग क्या करो कि इसको इस तरह से इमेज को इसको रिसाइज़ कर सकते हो आप, ठीक है। इस तरह से यहाँ पर ये हाइट और विड्थ इसकी यूज़ करके, कि जैसे मैंने इसको विड्थ को ऐसे कर दिया और फिर इसकी जो ऑफसेट है इसको वापस से मैं ज़ीरो कर देता हूँ, वो आप कर सकते हो इसको सेलेक्ट करके। तो अगर आप ऐसे करना चाहते हो तो वैसे कर सकते हो, नहीं तो ऐसे कर लो, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने इसकी पोजीशनिंग को एब्सोल्यूट बनाया था, मैं हटा देता हूँ एब्सोल्यूट यार, इसको डिफ़ॉल्ट रख के ऐसे कर लेता हूँ, इसको भी मैं इसको डिफ़ॉल्ट कर देता हूँ पोजीशनिंग को। और यहाँ पर ये इसकी जो विड्थ है उसको थोड़ा बढ़ा देता हूँ इस तरह से, जहाँ मुझे लगेगा कि हाँ ठीक है वहाँ पर मैं रुक जाऊँगा। अभी क्या है कि इसमें थोड़ी सी स्पेसिंग है ऊपर नीचे, तो हाँ मुझे यहाँ पर इसमें थोड़ी सी मार्जिन they देनी चाहिए टॉप पर, और मैं इस पर मार्जिन अगर दूंगा, मुझे सिर्फ टॉप पर चाहिए यार मार्जिन, ये मुझे ज़ीरो करना है, सिर्फ टॉप पर चाहिए, बॉटम की मुझे ज़ीरो करना है मार्जिन, ठीक है, सिर्फ टॉप पर मुझे चाहिए मार्जिन इसमें। तो हाँ यार अब सही है, अब सही लग रहा है ये। अब अपडेट करके रिफ़्रेश करूँ अगर तो बराबर बराबर लग, लगेंगे सारे के सारे लोगोज। सही है यार, मतलब अभी मुझे बिल्कुल सही लग रही है। और अब हम लोग और क्या कर सकते हैं, अगर मुझे लग रहा है कि स्पेसिंग थोड़ी कम है तो यहाँ पर और स्पेस मैं ऐड कर सकता हूँ, तो वो सारी चीज़ें जो है वो आप पे डिपेंड करेंगी, ठीक है। तो इसके साइज़ को थोड़ा सा और बढ़ाऊँगा यार, थोड़ा सा मुझे ऐसा लग रहा है कि इसका साइज़ थोड़ा छोटा रह गया, तो इसके साइज़ को थोड़ा सा बढ़ाऊँगा और इसकी मार्जिन टॉप को भी बढ़ा लेता हूँ थोड़ा सा, इसकी मार्जिन टॉप को थोड़ा सा बढ़ाऊँगा, ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा बढ़ाऊँगा। और I think we are good now, ठीक है, वी आर गुड. अब मैं जो बात कर रहा था आपसे इस बारे में कि अगर आप देखना चाहते हैं टैबलेट में कैसी दिख रही है, तो ये टैबलेट में ऐसी दिखेगी। देखो अगर आप कोई चेंज चाहते हो टैबलेट में तो वो आप कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर आप कर लो और वो सिर्फ टैबलेट के लिए आपका चेंज सेव हो जाएगा, ठीक है। अब फ़ोन में देखते हैं कैसी दिख रही है। मोबाइल, ये देखो मोबाइल में ये ऐसी दिख रही है। तो कितनी सही वेबसाइट है यार ये, मोबाइल में ऐसी दिख रही है। और अगर आप पोस्ट को सेंटर करना चाहते हो बाय द वे तो वो कर लेना, ठीक है। तो वो आपके ऊपर रहेगा, वो आपके हाथ में रहेगा। तो ये जो माई पोस्ट लिखा हुआ है इसको मैं करना चाहता हूँ centre. I am not sure मैं ये कर सकता हूँ कि नहीं, बट मेरे हिसाब से कहीं ना कहीं सेटिंग होगी जहाँ मैं कर सकता हूँ। स्टाइल में, टाइपोग्राफी में भी नहीं है, grid filters, grid thumbnails, advanced motion effects, I am not sure ये होगा कि नहीं, बट मेरे हिसाब से कहीं ना कहीं ऑप्शन होगा। मुझे यहाँ पर ध्यान नहीं आ रहा है इसको सेंटर करने का, but I think it's fine यार। अगर नहीं भी हो रहा है सेंटर तो ठीक है। आप क्या करोगे, लेफ्ट राइट पे मार्जिन बढ़ा दो थोड़ी सी, ठीक है, इस तरह से ऐसे बढ़ा दो मार्जिन। आई थिंक अभी हम बिल्कुल ठीक है, ये बिल्कुल सही लग रहा है। एक बात नोट करने की है कि ये जो अपडेट करूँगा मैं मार्जिन इसकी, ये मार्जिन अप्लाई हुई है इसमें सिर्फ फ़ोन के लिए, ठीक है। तो मैंने इसको रिस्पॉन्सिव बना दिया और ये देखो यहाँ पर ये इस तरह से दिखाई दे रही है फ़ोन में। और उसके बाद अब पार्टनर्स इसके खड़े हो गए हैं लोगों सारे, और यहाँ पर देखो ये इस तरह से खड़े हो गए। अब ये जो आउटडोर है इसमें मैंने टॉप पे थोड़ी सी वो दी थी, मार्जिन दी थी, और मैं चाहता हूँ कि वो मार्जिन यहाँ पर ना आए, ठीक है। तो मैं उस मार्जिन को हटा सकता हूँ, ठीक है। तो वो चीज़ आप लोग देख लेना। लेकिन अभी ये बिल्कुल सही लग रही है, इसलिए मैं इसको एकदम ऐसे ही रहने दूंगा। मुझे बिल्कुल भी नहीं चाहिए कुछ भी, इसमें कोई चेंज नहीं चाहिए। I think I am good with this और मैं इसके साथ स्टिक रहूँगा, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें, ठीक है। और इसकी पोजीशन भी डिफ़ॉल्ट है, सब कुछ एकदम सही है। और यहाँ पर ये आउटडोर एडवेंचर क्यों लिख कर आ रहा है, मैंने इसको अपडेट कर दिया था, रिलोड नहीं किया शायद मैंने इसको। तो मैं रिलोड करूँगा तो शायद मेरा फुटर चेंज हो जाना चाहिए, क्योंकि मैंने फुटर चेंज किया था यहाँ तक मुझे याद है साइट का। हाँ, फुटर चेंज किया था मैंने। अब मैं वापस से आऊँगा फ़ोन में, हाँ देखो फुटर मैंने चेंज किया था। और ऑल राइट्स रिजर्व्ड भी लिख सकते हो, वो भी लिख देना चाहो तो, ठीक है। तो वो मर्ज़ी रहेगी आपकी, ठीक है। तो यहाँ पर हमने इसको ऐसे कर दिया। अब इसके साइज़ को पता नहीं क्यों बार बार बढ़ाने का मन कर जाता है मेरा, एप्पल के साइज़ को, बट मेरे हिसाब से सही है यार। ये सिर्फ फ़ोन के लिए बड़ा है, बता दूँ आप लोगों को। और यहाँ पर अगर आप लोग देना चाहते हो कुछ मार्जिन वगैरह, तो वो भी दे सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने सारी दिशाओं में मार्जिन दिए इसको, लेकिन लेफ़्ट राइट में मैं इसको ज़ीरो देना चाहता हूँ मार्जिन, सिर्फ टॉप में देना चाहता हूँ, और सॉरी लेफ़्ट राइट में नहीं, आ, मैं कहाँ देना चाहता हूँ, खुद ही मैं कंफ्यूज हो जा रहा हूँ, क्या कर रहा हूँ भाई मैं। लेफ़्ट राइट में देता हूँ, ठीक है। लेफ़्ट राइट में इसको दे दी मैंने पंद्रह पंद्रह की मार्जिन, I think ठीक है अब, अब ठीक है। और टॉप में भी दे देते हैं थोड़ी सी यार, टॉप बॉटम में भी क्या ही बिगाड़ा है हमारा, थोड़ी सी टॉप बॉटम में, टॉप में थोड़ी ज़्यादा दे देते हैं। तो जैसे आपको लगे सही वैसे कर लो, और उसके बाद कर दो अपडेट, और फ़ोन में आपकी वेबसाइट ऐसी दिखेगी। तो है नहीं वेबसाइट बनाना WordPress से आसान की नहीं, मुझे बताओ नीचे कमेंट में, आसान है कि नहीं है? डेफिनेटली आसान है, मुझे पता है आप लोग बोलोगे आसान है, और आसान ही है, गलत नहीं बोलोगे आप लोग। तो देखो कितनी सही वेबसाइट कितनी जल्दी पुल कर ली हमने, और मज़ा आ गया यार, ठीक है, बहुत ही मज़ा आ गया। अब यहाँ पर इस वेबसाइट में ब्लॉग में अगर मैं जाऊँ तो यहाँ पर मेरे सारे के सारे पोस्ट आ रहे हैं, इसको खोल सकता हूँ मैं बड़े आराम से, मैं इसको कस्टमाइज़ भी कर सकता हूँ। मैं अगर चाहूँ साइड बार ना दिखे मुझे तो मैं वो कर सकता हूँ, यहाँ से हटा सकता हूँ पूरा साइड बार, बट मैं ऐसा नहीं करना चाहता, मेरे हिसाब से सही है। और यहाँ पर जो टेक एक्शन लिखा हुआ है, अगर मैं इसको चेंज करना चाहूँ तो मैं टेक एक्शन को कुछ ऐसे लिख सकता हूँ, मैं बोल सकता हूँ सब्सक्राइब टू और यूट्यूब या समथिंग लाइक that. तो मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ सब्सक्राइब अस, ठीक है। और यहाँ पर मैंने बटन टेक्स्ट को लिख दिया सब्सक्राइब अस, और यहाँ पर मैं क्या करूँगा, डिसेबल नहीं करना चाहता मेन्यू यार मैं, सब्सक्राइब अस मैंने किया इसको, और लिंक क्या करूँगा मैं YouTube dot com slash CodeWithHarry, ठीक है, मैंने डाल दिया ये लिंक, ठीक है। और open in a new tab W W W dot, ठीक है, एच टी टी पी एस, तो ये भी कर दिया मैंने, और इसको कर दो पब्लिश। तो अब क्या होगा कि कोई भी बंदा अगर आएगा वेबसाइट पे हमारी, मैं यहाँ पर क्या करता हूँ कि आ, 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 क्या करूँ, यहाँ पर इस तरह से रिलोड करता हूँ, एलिमेंटर से एडिट नहीं करना, बहुत हो गया। सब्सक्राइबर्स कोई बोलेगा तो ये देखो मेरा यूट्यूब चैनल खुल गया, ठीक है। तो इस तरह से कॉन्टैक्ट में कोई आएगा तो मैं यहाँ आ गया, ब्लॉग में कोई आ गया तो यहाँ आ गया। देखो कॉन्टैक्ट में यहाँ पर we are ready let's talk, ठीक है। तो ये कॉन्टैक्ट वाले पेज को ज़रा एलिमेंटर से थोड़ा सा ट्रीटमेंट देते हैं। मैं यहाँ पर कॉन्टैक्ट इन्फो नहीं रखना चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ पूरा मेरा फॉर्म आए यहाँ पर। सिंपली इस कॉलम को कर दूंगा डिलीट, खत्म, that's it. और इसको सेंटर भी कर लेता हूँ, मुझे सेंटर भी करना है इसको। और I think I think that's fine यार, चलेगा, बिल्कुल चलेगा। अपडेट, ठीक है, अपडेट किया मैंने, और मैं क्या करूँगा अब, ये मैंने किया और मैं इसको हटा दूंगा, एलिमेंटर को बंद कर दूंगा मैं, और action is equal to Elementor हटा देता हूँ नीचे ये। और यहाँ पर ये क्या कर दिया मैंने, मैं वापस से आता हूँ अपने होम पेज पर यार, कॉन्टैक्ट पे आता हूँ, और यहाँ पर मान लो मैंने कुछ लिखा at the rate of something dot com, send किया, और यहाँ पर देखो ये कह रहा है we are ready, let's talk, thanks for contacting us, will be in touch. अब एक प्रॉब्लम ये है कि ये सेंटर ये आ गया लेफ्ट में, इसको भी सेंटर, सॉरी इसको भी लेफ्ट में डाल देता हूँ, we are ready get in touch को। तो एडिट विद एलिमेंटर खुलने देता हूँ इसको, इसको भी डाल देता हूँ लेफ्ट में यार, सही रहेगा, लेफ्ट में ही रहने देते हैं, वरना वो बड़ा अजीब सा दिखेगा फिर। चलो जी बढ़िया, सब कुछ सेट है। अभी मैं हाँ यार एक कॉन्टैक्ट अस को मैं ज़रा इमेज चेंज करना चाहता हूँ, अच्छी नहीं लग रही है। तो यहाँ स्टाइल में जाऊँगा, चूज़ इमेज में जाऊँगा, यहाँ पर कॉन्टैक्ट की कोई अच्छी सी इमेज लेकर आऊँगा जिसको जो कि दर्शाता हो कि भाई हाँ कॉन्टैक्ट हो रहा है। तो यहाँ पर ये बड़ी अजीब सी इमेज आ गई है, लेकिन <laughs> ये मत लगा देना गलती से। मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि कोई अच्छी सी कॉन्टैक्ट अस लिखते हैं यार, ताकि इस तरह की फालतू इमेजेस ना आए। कॉन्टैक्ट अस की कोई अच्छी सी इमेज आ जाए अगर तो लगा लूँ उसको मैं, लेकिन हाँ ये सही है, ये अच्छी लग रही है इमेज, इसको मैं ले लेता हूँ। सेव एंड इंसर्ट, डाउनलोड हो रही है। हाँ क्या बात है, क्या बात है, मज़ा आ गया। देखो कितनी अच्छी इमेज है ये। तो मैं क्या करूँगा यहाँ पर, ये इस तरह से करके और वापस से आ जाऊँगा यहाँ पर इस तरह से, कॉन्टैक्ट में आया मैं, और ये देखो, देख रहे हो कितनी सही लग रहा है ये code smashers, home, about, services, blog. और अगर ये रेड कलर की थोड़ी इमेज होती तो मे भी अच्छी लगती, बट मुझे बहुत अच्छी लग रही है अभी यार। तो ये चीज़ बहुत सब्जेक्टिव होती है कि अच्छी लगती बुरी लगती। अच्छा यहाँ पर डॉट कॉम भी लिख देते हैं, थोड़ा अच्छा लगेगा। तो फुटर को थोड़ा सा और कस्टमाइज़ करते हैं, और यहाँ पर मैं आऊँगा फुटर बार में कोडिंग स्मैशर्स डॉट कॉम, और उसके बाद एक ऑल राइट्स रिजर्व भी लिख देते हैं, थोड़ा सा अच्छा लगेगा। कैसा लग रहा है? सही लग रहा है, अब, अब सही लग रहा है मुझे। थोड़ा पब्लिश कर देता हूँ, बंद कर देता हूँ। हाँ यार अब थोड़ा लग रहा है कि हाँ कुछ बनाया है हमने, अब कोई वेबसाइट बनाई है WordPress यूज़ करने का कुछ लग रहा है अब, ठीक है। अब यहाँ पर मैं इसको भी एलिमेंटर से एडिट करके यहाँ पर इसके जो पेजेस हैं, जो ब्लॉग दिख रहा है यहाँ पर, मैं क्या करूँगा कि स्टाइल में जाकर इमेज को चेंज करता हूँ। सबसे पहले तो कोडिंग लिखा और ये ले लेते हैं, थोड़ी सी लाइट इमेज अच्छी लग रही है। हाँ बढ़िया लग रहा है, बहुत बढ़िया, ठीक है। और यहाँ पर आप लोग देख रहे हो एग्जिट टू डैशबोर्ड, अरे नहीं यार अपडेट तो करने दो। ये मैं आ गया डैशबोर्ड में। अब यहाँ पर ये देखो प्रीव्यू मुझे दिखा रहा है इसका, और ये बहुत बढ़िया लग रहा है यार, बहुत ही सही, बहुत ही बढ़िया। I think we are good now.
अगर मैं बात करूँ होम पेज की तो वो हमने कंप्लीट किया है। अगर मैं यहाँ पर बात करूँ हमारे इसकी, अब यहाँ पर नीचे थोड़ी और स्पेस मैं दे देता हूँ और ये सारे काम जो है यार होते रहेंगे, मैं बता रहा हूँ आप कभी संतुष्ट नहीं होंगे अपनी वेबसाइट डिज़ाइन से, हमेशा कुछ ना कुछ चेंज करते ही रहोगे, मैं बता रहा हूँ, जब तक अच्छे से बन नहीं जाती वेबसाइट। तो तो हम क्या कर सकते हैं कि ये जो मेरा सेक्शन है एडवांस में जाकर इसमें पैडिंग बॉटम दे सकते हैं थोड़ी सी। तो देखो पैडिंग बॉटम मैं दूंगा तो नीचे को थोड़ी सी स्पेस मिल जाएगी इसको, और अपडेट कर देता हूँ। और अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, बैक चला जाऊँगा, इसको रिलोड करता हूँ। हाँ देखो ये स्पेस यहाँ पर आ गई है। अगर इस पर ज़्यादा लग रही है तो कम कर लेना, कम लग रही है तो ज़्यादा कर लेना, जैसी लग रही है आप वैसे कर सकते हो। बट अभी के लिए मुझे यार चीज़ें बिल्कुल सही लग रही है, मैं इसको ज़्यादा अभी एडिट नहीं करूँगा और मैं आगे बढ़ूँगा। यहाँ पर मेरे और पोस्ट आएंगे, अब मैं एक और पोस्ट लिख के आपको दिखाता हूँ। और मैं यहाँ पर लिखता हूँ ऐड न्यू, और मैं यहाँ पर लिखता हूँ this is the best Python tutorial, और थोड़ा कंटेंट डालता हूँ, ये कंटेंट डाल देता हूँ पूरा, ठीक है। डाल दिया मैंने ये कंटेंट, ठीक है, डाल दिया। पब्लिश कर देता हूँ इसको मैं, पब्लिश, ठीक है, पब्लिश किया, रिलोड करता हूँ इसको। अब मैं रिलोड क्या करूँ, मैं यहाँ पर आऊँगा, मैं यार ये सारे के सारे वो चेंज करना चाहता हूँ, इसको रिलोड करूँगा मैं। और ये देखो यहाँ पर आ गया दी बेस्ट पाइथन ट्यूटोरियल। और यहाँ पर देखो इतना सारा कंटेंट आया, इसमें कंटेंट एक्चुअली था नहीं इसलिए ऐसी दिखाई दे रही है, इसमें कंटेंट नहीं तो ये ऐसी दिखाई दे रही है। इसमें फीचर्ड इमेज नहीं है तो मैं एक फीचर्ड इमेज भी लगा देता हूँ यार, कहाँ गया मेरा वो, तो मैं यहाँ पर इसमें एक फीचर्ड इमेज भी लगा देता हूँ। इट्स अ गुड आइडिया, हमेशा फीचर्ड इमेज अगर आप लोग लगाओ तो। डॉक्यूमेंट सेट फीचर्ड इमेज, और मैं इस बार फीचर्ड इमेज क्या लगाऊंगा, सेम नहीं लगाना चाहता मैं, ये वाली लगा देता हूँ। हाँ अपडेट, रिलोड किया तो देखो ये ऐसा भी दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पर क्या है कि ये ऐसे दिखाई दे रहा है, अगर आप लोग यहाँ पर एक्सर्प्ट डाल दोगे तो एक्सर्प्ट आएगा, ठीक है। तो मैं अगर यहाँ पर इतना डाल दूँ, अपडेट करूँ अगर और इसको रिलोड करूँ तो यहाँ पर एक्सर्प्ट आ रहा है, छोटा सा एक्सर्प्ट आ रहा है, ठीक है। तो दैट डिपेंड्स कि आपने यहाँ पर आ, किस कैटेगरी में आपका है और ये सब चीज़ें यहाँ पर दिखा रहा है, ठीक है। तो देखो कैटेगरीज आ रही है यहाँ पर और ये कोई भी कमेंट कर सकता है, this is the best post comment, और आ गया देखो दिस इज़ द बेस्ट, ठीक है। तो मैं इसको एडिट कर सकता हूँ, मैं इसको रिप्लाई भी कर सकता हूँ, यस बेस्ट पोस्ट कमेंट, और यहाँ पर देखो कमेंट आ गया एक और। तो इस तरह से नीचे लोग बातें बातें कर सकते हैं। अगर आपको साइड पर हटाना है तो हटा लेना। अगर आप लोग यहाँ पर पाइथन लिखोगे तो आपको एक सर्च रिजल्ट वाला पेज मिलेगा और यहाँ पर जो जो पाइथन जहाँ जहाँ है वो आपको दिखेगा, ठीक है। तो जहाँ जहाँ पाइथन लिखा हुआ है वो पेजेस आपको मिलेंगे, जैसे ब्लॉग पेज मिल रहा है और बहुत ही बढ़िया अभी हमारा जो है तामझाम बन चुका है। सो आई होप कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा।
और यहाँ पर अगर मैं अबाउट में जाऊँ तो यहाँ पर आप अबाउट पेज बना लेना, ये मैं आपको एज अ होमवर्क देना चाहता हूँ। तो अबाउट पेज है वो लोग आप खुद बनाना, ठीक है। Who we are यहाँ पर लिखा हुआ है। और यहाँ पर मैं एक काम कर देता हूँ, बस एलिमेंटर से एक इमेज यहाँ पर चेंज कर देता हूँ। अगर आप लोग को और भी बिल्ड करना है एलिमेंटर से तो ये सारी चीज़ें ट्राई करो। मैं आपको यहाँ पर एक वीडियो बैकग्राउंड, खैर मैंने वीडियो बैकग्राउंड तो ऑलरेडी लगा कर दिखा दिया, तो मैं ज़्यादा अब रिपीट नहीं करना चाहता अपने आप को। तो आप लोग क्या करना, खुद से एक्सप्लोर करना चीज़ें। और मतलब यहाँ पर मैं सिंपली मैन लिखता हूँ, कुछ फ़ोटो वोटो आ जाए अगर, तो मैं ये देख रहा हूँ who we are में यहाँ पर ये अच्छी लग रही है, who we are में ये लगा देते हैं। और यहाँ पर देखो who we are में सही लग रही है, अपडेट कर देता हूँ इसको। तो यहाँ पर देखो और मिशन, और यहाँ पर एक कोडिंग वाली फ़ोटो लगा देता हूँ फिर से, तो थोड़ी सी अच्छी लगेगी, ठीक है। तो यहाँ पर मैं इसको क्लिक करूँगा और उसके बाद मैं क्या कर सकता हूँ, मैं ये कोडिंग वाली लगा देता हूँ फ़ोटो, ये वाली इंसर्ट मीडिया, और ये देखो लग गई। तो यहाँ पर कोडिंग कोडिंग वाली सारी फ़ोटोज़ आ गई हैं। अभी अगर मैं जाऊँ अपने कोड स्मैशर्स में, तो यहाँ पर मैं पहले WordPress Dashboard में जाता हूँ, यहाँ से विजिट साइट, और राइट में सारे बंद कर देता हूँ मैं। तो ये देखो हमारी वेबसाइट अभी ऐसी दिख रही है, code smashers, learn coding for free with us, code smashers, start now पे क्लिक करोगे आप तो ये देखो सर्विसेज यहाँ पर आ गई हैं, it's time to start your adventures. यहाँ पर आप लोग जो है सर्विसेज जो जो प्रदान करते हो वो बता देना कि भाई हम पाइथन सिखाते हैं, हम ये भी करते हैं, वो भी करते हैं, हम जो है फ्री में यूट्यूब ट्यूटोरियल्स देते हैं, जो भी है, ठीक है। अबाउट, और उसके बाद यहाँ पर आ गया। फिर उसके बाद ब्लॉग मैंने यहाँ पर आपको बताया कैसे अपने पोस्ट से कनेक्ट करना है इसको। आप पोस्ट लिखो जितने मन चाहे, और यहाँ पर आपकी कैटेगरीज आएंगी सारी, और उसके हिसाब से अब यहाँ पर जो जो कैटेगरीज हैं वो दिखेंगी। देखो कितना अच्छा एनिमेशन है। एनिमेशन से याद आया कि मैं यहाँ पर और एनिमेशन भी लगा सकता हूँ। उप्स, मैंने गलती से यहाँ क्लिक कर दिया। कोड स्मैशर्स में आऊँगा तो अगर आप इसको एनिमेट करना चाहते हो तो मैं यहाँ पर एलिमेंटर से एनिमेशन भी बताता हूँ कैसे होगा। तो एलिमेंटर से एनिमेट करने के लिए आप लोगों को सिंपली जिस भी एलिमेंट को एनिमेट करना है उसको सेलेक्ट करें, एडवांस में जाएं और मोशन इफेक्ट्स में जाएं। उसके बाद एंट्रेंस एनिमेशन में फेड इन डाउन करोगे तो देखो ये एनिमेशन आ गया। फिर अगर आप मोशन इफेक्ट्स में कोई दूसरा फेड इन अप करते हो तो ये आ गया। मुझे फेड इन अप अच्छा लग रहा है तो मैंने ये ले लिया। मैं वापस से इसके एडवांस्ड मोशन इफेक्ट्स में जाऊँगा और यहाँ पर मैं मान लो इसमें जूम इन करना चाहता हूँ ऐसे, और इतना रखना चाहता हूँ मैं, तो अभी मैं आप लोगों को दिखाता हूँ इसकी पावर। विजिट साइट किया मैंने तो ये देखो ये ऐसे आ रहा है, ठीक है। तो इसको रिलोड करो अगर, तो ये देखो ऐसे आ रहा है। तो आप एनिमेशन बड़े आराम से यहाँ पर लगा सकते हो। फिर जैसे मैं स्क्रॉल कर रहा हूँ अगर यहाँ पर मान लो लर्न विद अस को मैं एनिमेट करना चाहता हूँ तो मैं वो भी कर सकता हूँ। तो जितने एनिमेशन आप लोगों को लगाने हैं आप लोग बड़े आराम से यहाँ पर एनिमेशन लगा सकते हो। मोशन इफेक्ट्स में जाकर फेड इन डाउन मान लो मैं करना चाहता हूँ इसको। अगर आप सिर्फ फ़ोन में एनिमेशन लगाना चाहते हो वो भी आप कर सकते हो वहाँ पर मोबाइल सेलेक्ट करके। तो अभी यहाँ पर जो पॉसिबिलिटीज़ हैं वो एंडलेस हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि जैसे ही मैं यहाँ पर स्क्रॉल होके आया तो ये एनिमेशन मेरा आया, ठीक है। तो और पार्टनर्स जो है वो आप घूम के या फिर अपीयर करा सकते हो, जैसे कि मैं दिखाता हूँ आप लोगों को। अगर जैसे ये है मेरा, मैं इसको जूम इफेक्ट दूंगा, यहाँ पर जूम इफेक्ट थोड़ा अच्छा लगेगा। तो मैं अगर यहाँ पर जूम इन डाउन ऐसे करूँ अगर, और जूम इन डाउन थोड़ा सा फैंसी हो गया, जूम इन लेफ्ट करूँ इसको, इसको जूम इन राइट करूँगा, zoom in right, zoom in up नहीं यार right, shit man, zoom in right, ये लो यहाँ पर आ गया, ठीक है। अब ये जो एप्पल है इसमें जूम, मैं वापस से जूम करूँगा, कहाँ गया मेरा जूम इन, इसको ऐसे रखूँगा मैं। अब अपडेट करता हूँ और आप लोग को दिखाता हूँ ये कैसा दिख रहा है। रिलोड किया मैंने, ये देखो। तो अगर जैसे मान लो मैंने इसको ऐसे किया और ऊपर में आया, मैंने इस साइट को पहली बार विजिट किया, ये एक एनिमेशन, फिर ये एक एनिमेशन, और फिर ये देखो ये एक एनिमेशन। तो इस तरह के एनिमेशंस अगर आप लोग को मिल रहे हैं फ्री में बिना ज़्यादा मेहनत किए, यही एनिमेशन सी एस एस से इतना टाइम ले जाते हैं ना, मैं आपको बता नहीं सकता। तो समझ सकते हो आप लोग कि कितना ज़्यादा मतलब आप लोगों की ज़िंदगी को ये आसान बना रहा है Elementor और WordPress ऑब्वियसली। तो ये पेज हम लोगों ने बनाया। फिर उसके बाद हम लोगों ने अबाउट पेज जो है वो आपको ऐसा होमवर्क दिया, इसमें आप लोग अपनी कलाकारी करना आराम से। फिर उसके बाद सर्विसेज यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, सर्विसेज में भी आप लोग कुछ कुछ डालना यहाँ पर आराम से। फिर ब्लॉग में यहाँ पर मैंने ये डाला, यहाँ पर हमारे पोस्ट हमने डाल दिए, कोई भी पोस्ट पढ़ सकता है यहाँ पर, यहाँ पर पोस्ट है हमारे, कोई भी कमेंट कर सकता है। फिर उसके बाद यहाँ पर कॉन्टैक्ट में आप जाके यहाँ पर कोई भी आपको कॉन्टैक्ट मैसेज भेज सकता है, ठीक है। तो ये आपका एक बेसिक वेबसाइट जो है बन बन चुकी है WordPress में। आप लोग आराम से इसको जो है यूज़ कर सकते हो वेबसाइट को और अपने अपने ब्लॉग खड़े कर सकते हो किसी भी टॉपिक पर, ठीक है। और एस्ट्रा is highly recommended और उसी के साथ साथ Elementor is highly recommended. हालांकि प्रो वर्जन मुझे इतना उसका ये नहीं लगता कि बहुत ज़्यादा कुछ ऑफर करता है, बट यार अगर आप लोग दो दो चार चार पाँच पाँच लाख रुपए महीना कमाओगे तो Elementor को भी दे देना थोड़े से पैसे, क्या ही प्रॉब्लम है। तो अगर वैसे आप लोग कमाने लग गए पैसे तो डेफिनेटली डब्ल्यू बी फॉर्म्स को भी देना, Elementor को भी देना, सब लोग मिल बांट के खाना। तो ऐसा होता है तो फिर कमा रहे हो अगर तो, तो फिर दे ही सकते हो। लेकिन इनिशियली अगर आपकी जेब में कुछ भी नहीं है तो सिंपल सा आप लोग चालू करो एक ब्लॉग। सबसे पहले कंफर्टेबल हो जाओ, कुछ पोस्ट लिख लो, मैं तो कहूँगा आराम से लोकल में ब्लॉग बना लो, और लोकल में ब्लॉग बनाने के बाद बीस पच्चीस, कम से कम बीस से पच्चीस पोस्ट लिखो अच्छे अच्छे क्वालिटी के, फिर उसके बाद अपना ब्लॉग जो है खड़ा करो, ठीक है। तो आई होप कि ये चीज़ आप लोगों को जो है समझ में आ गई होगी। ऑलराइट गाइस, इससे पहले कि हम लोग आगे बढ़ें, यहाँ पर मैं कुछ बातें करना चाहता हूँ आप लोगों से, और वो ये है कि मैंने बहुत सारे लोगों से सुना है कि जब भी वो लोग WordPress सीखने की कोशिश करते हैं तो उनको बताया जाता है कि जो WordPress है उसको लोकल में नहीं चलाया जा सकता। जैसे कि आप देख रहे हैं, हमने अभी तक एक रुपया भी खर्च नहीं किया और ये वेबसाइट पूरी बना ली एकदम फ्री प्लगइन्स का यूज़ करके, सब कुछ फ्री फ्री यूज़ करके, और कमर्शियली भी आप लोग इसको यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम वाली चीज़ नहीं है। लेकिन यहाँ पर आप लोगों को ये बताया जाता है कहीं से कि यार आपको ख़रीदना है ये वाली होस्टिंग, वो वाली होस्टिंग। जैसे कि मैं अगर आप लोगों को नई टैब खोल के होस्टिंग WordPress लिखूँ, होस्टिंग फॉर WordPress, तो यहाँ पर देखो इतने सारे लोग जो हैं यहाँ पर इसके लिए कह रहे हैं कि हमारा, हमारी वेबसाइट पर आकर साइन अप कर लो WordPress के लिए, हम हमारी वेबसाइट पर WordPress की होस्टिंग खरीद लो। और ये वेबसाइट्स क्या करती हैं, कमीशन देती हैं, क्योंकि इन वेबसाइट्स को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है एक एक यूज़र से, क्योंकि इनका तो सारा डेटा सेंटर ऑलरेडी सेटअप है, इनको एक और यूज़र मिल गया तो इनका फ़ायदा ही होना है। तो ये लोग क्या करते हैं, जो वेबसाइट होस्टिंग कंपनीज होती हैं ये एफिलिएट मार्केटिंग चलाती हैं, जिसमें कि ये क्या करती हैं, जो क्रिएटर्स होते हैं उनको बोलती हैं कि यार तुम लोग ख़रीदो, सॉरी तुम लोग बिकवाओ हमारा ये जो होस्टिंग है और उसका तुम्हें मिलेगा कमीशन। और सबसे ज़्यादा जो कमीशन देती है ना वो सबसे घटिया होस्टिंग प्रोवाइडर्स होते हैं। घटिया होस्टिंग प्रोवाइडर से मेरा मतलब ये है कि एक ही छोटे से सर्वर पे सारे लोगों को कर दिया मर्ज, फिर आपकी वेबसाइट पर अगर बहुत सारे विजिटर्स आएंगे तो आपकी वेबसाइट डाउन हो जाएगी, आपके पास स्केलिंग करने का कोई ऑप्शन नहीं होगा। वो इंसान जिसने आपको रिकमेंड किया है, चाहे वो कोई भी हो, कि मेरा ये लिंक रहा, इससे साइन अप करो और जो है चालीस डॉलर ख़रीद के चालीस डॉलर स्पेंड करके आराम से अपनी WordPress की होस्टिंग पाओ। तो ऐसा कोई बताए अगर आपको कि यार लोकली नहीं हो सकता है और ये वो, तो मैंने तो करके दिखा दिया यहाँ पर लोकली, अगर लोकली नहीं हो सकता, मैंने ऐसा सुना है कई जगह से, तो लोकली फिर मैंने कैसे किया, मैंने पूरी WordPress website ये कोड स्मैशर्स पूरी आप लोगों को बना के दिखाई लोकली, बिना एक रुपया खर्च किए, एलिमेंटर वगैरह सब डाला हमने। तो आपने जैसे कि देखा यहाँ पर कि लोग क्या कहते हैं, जस्ट कुछ पैसों के लिए वो लोग बोलते हैं कि यार हमारा ये लिंक यूज़ कर लो और जो है पचास डॉलर स्पेंड कर लो। तो यार अगर किसी के पचास डॉलर आप गलत जगह पर स्पेंड करवाओगे तो एक बार वो करेगा बस, और उसके बाद फिर डेफिनेटली वो आपको अच्छा नहीं बोलेगा। इसलिए मैंने यहाँ पर क्या किया है कि बिल्कुल ऐसी कोई टैक्टिक नहीं रखी है। मैं आप लोगों से कहता हूँ कि यार फ्री ऑफ कॉस्ट बनाओ वेबसाइट, और अगर आपकी मर्ज़ी है तो खर्च करो, वरना अपने हार्ड अर्न मनी को बहुत अच्छे से खर्च करो। अगर आप स्टूडेंट लाइफ में हो तो यार पैसे होते भी नहीं है कई बार हमारे पास, यानी कि इस तरह के खर्चों के लिए एटलीस्ट नहीं होते हैं पैसे। तो वहाँ पर मैं आप लोगों के साथ हूँ, मैं आप लोगों से कहूँगा कि अपने पैसे बहुत ही वाइजली इस्तेमाल करो। हाँ, अगर आप लोग कमाने लग जाओ तब उसके बाद अपने हिसाब से इन्वेस्ट भी करो वापस इस ब्लॉग में। एनीवेज, अब हम लोग क्या करेंगे, इसको माइग्रेट करेंगे, यानी कि ये वेबसाइट अब हम माइग्रेट करेंगे कहाँ पर, एक होस्टिंग प्रोवाइडर के पास। और वो होस्टिंग प्रोवाइडर क्या होगा, मैं क्या यूज़ करता हूँ और क्या ऑप्शन है, सब आपको बताऊँगा। लेकिन सबसे पहले एक प्लगइन इंस्टॉल कर लेते हैं, और जैसे जैसे प्लगइन इंस्टॉल होगा मैं बातें करता जाऊँगा जब जब वो इंस्टॉल होगा, ताकि आप लोगों को यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम ना हो। तो ऑल इन वन करके एक प्लगइन है, उसका नाम है ऑल इन वन माइग्रेटर और something, all in one W P migration, ठीक है। तो all in one W P migration, तो all in one W P migration ये प्लगइन का नाम है और आप इसको यहाँ पर इंस्टॉल नाउ पे क्लिक करके इंस्टॉल कर लेना और उसके बाद इसको एक्टिवेट भी कर लेंगे जब ये इंस्टॉल हो जाएगा। तो तो हम लोग क्या करेंगे, Digital Ocean का इस्तेमाल करेंगे। Digital Ocean एक बहुत सारे जैसे बोलूँ मैं होस्टिंग प्रोवाइडर्स में से एक है। यहाँ पर इसको एक्टिवेट करता हूँ और ज़रूरी नहीं है Digital Ocean यूज़ करो, मैं आपको वजह बताऊँगा Digital Ocean यूज़ करने की क्या है। और उसके बाद जब आप प्रोफेशनली जाते हैं आगे, जब आप अपनी कंपनी वगैरह बनाने जितने बड़े बन जाएं, तब मैं ए डब्ल्यू एस जो है वो सजेस्ट करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर ये हमारा आ गया है, कह रहा है कि आपका जो है सब कुछ रेडी है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, ये जो बटन मेरा आ गया है यहाँ पर देखो all in one W P migration करके एक मेरा बटन आ गया है, मैं इस पर क्लिक करूँगा और all in one W P migration मैंने यहाँ पर ये जो प्लगइन किया है इसको मैं एक्सपोर्ट टू फाइल करके फाइल में एक्सपोर्ट कर लूँगा। तो इससे क्या होगा कि मेरा ये जो साइट है वो एक फ़ाइल में आ जाएगी, सारे के सारे डेटाबेस सब कुछ, ये मीडिया वगैरह सब एक फ़ाइल में मुझे करके दे देगा। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप होगा मेरे पास कि मैं क्या करूँ, इसको मैं डाउनलोड करता हूँ पहले, डाउनलोड लोकल होस्ट। ये एक फ़ाइल में इसने मुझे दिया है और इस फाइल का नाम ये है। इस फाइल को हम यूज़ करेंगे अभी, लेकिन इस फाइल को यूज़ करने से पहले मैं क्या करूँगा, ये सब बंद करता हूँ और मैं यहाँ पर Digital Ocean डॉट कॉम पर जाऊँगा। मैं यहाँ पर क्या करूँगा कि Digital Ocean को यूज़ करूँगा और Digital Ocean को मैं इसलिए यूज़ करूँगा क्योंकि Digital Ocean एक तो काफ़ी सस्ता है, ऊपर से अगर आप किसी का रेफरल लिंक यूज़ करके Digital Ocean पे साइन अप करते हो और अपना कार्ड ऐड करते हो तो आपको सौ डॉलर मिलता है, जो कि आपका काम सारा फ्री में करा देता है। तो काइंड ऑफ फ्री ही हो जाती है वो चीज़। तो अगर आप लोग रेफरल यूज़ करना चाहते हो तो मेरा कर सकते हो। किसी भी वेबसाइट पर आप लोग अगर खड़ी करना चाहोगे वेबसाइट, एक अपनी डेडिकेटेड सर्वर लोगे तो थोड़े बहुत पैसे खर्च करने ही पड़ेंगे, ये सच्चाई है, ठीक है। फ्री में कुछ नहीं मिलता है आजकल। लेकिन मैं कहूँगा कि आप खड़ी तब करो वेबसाइट जब आपको लगता है कि हाँ मैं तैयार हूँ, अब मेरा जो ये ब्लॉग है ये पैसे कमाने के लिए तैयार है, मैंने इतने पोस्ट लिख लिए हैं, अपने पैसे ख़राब मत करना। मैंने अपना एक रेफरल लिंक डाला हुआ है डिस्क्रिप्शन में, उससे क्या होगा आपको सौ डॉलर मिल जाएंगे साइन अप पे। लेकिन मैं अपनी बात पर अड़ा रहूँगा, आप अपने पैसे तब तक खर्च मत करना जब तक आप लोगों को लगता नहीं है कि हाँ ज़रूरत है अब। लेकिन मैं कहूँगा कि एक टाइम पर आपको ऐसा करना ही है अगर आप लोग को आगे बढ़ना है तो। तो आप लोग नीचे मेरा रेफरल लिंक यूज़ कर सकते हो, आप लोगों को मिलेगा सौ डॉलर साइन अप करते के साथ ही, और उसके बाद आप उन सौ डॉलर को यूज़ कर सकते हो पाँच डॉलर पर मंथ के हिसाब से, और काफ़ी सस्ता हो जाता है ये। Digital Ocean कोई स्पॉन्सर नहीं है, मैं बस इसको प्रीफर करता हूँ एज अ बिगिनर। अगर कोई इसको यूज़ करना चाहे तो मैं कहता हूँ कर लो इसको यूज़, और एज अ प्रोफेशनल अगर यूज़ करना चाहो तो ए डब्ल्यू एस, क्योंकि ए डब्ल्यू एस जो है उसमें बहुत सारी सर्विसेज मिल जाती हैं, और उसकी जैसे कि डायनामो डी बी है, आर डी एस है, फिर ए डब्ल्यू एस के अंदर अगर आप लोग E C S, E C R use कर रहे हो, इलास्टिक कंटेनर रजिस्ट्री और कुबरनेटीज़ वगैरह यूज़ करना चाहते हो तो वो काफ़ी ईजी हो जाता है, इसलिए मुझे वो वहाँ पर पसंद आता है, इसलिए मैं ए डब्ल्यू एस रिकमेंड करता हूँ उन लोगों को जो कि जो कि बिगिनर नहीं है, एक कंपनी बनाना चाहते हैं और उसके बाद उनकी जो वेबसाइट है उसका स्केल बहुत बड़ा है, तब मैं कहता हूँ कि यार ए डब्ल्यू एस, ठीक है। लेकिन अभी Digital Ocean और बिल्कुल भी कुछ और भी यूज़ कर सकते हो अगर आपको लगता है तो, कहीं से आपको डिस्काउंट मिल जाए कोई दूसरी वेबसाइट से, उसको कर सकते हो। हैविंग सेड that, मैं यहाँ पर जल्दी से लॉगिन करूँगा और यहाँ पर लॉगिन करने के बाद मैं वापस आता हूँ। आप लोग यहाँ पर साइन इन कर लेना। साइन अप करने के बाद यहाँ पर अकाउंट बनाने के बाद आप लोग जो है यहाँ पर जो है आ जाना, ठीक है। ऑलराइट गाइज, मैं आ चुका हूँ अपने Digital Ocean के अंदर लॉगिन करने के बाद, और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मैंने बहुत सारी मशीन्स बना रखी हैं। मैं इन सारी की सारी मशीन्स को डिलीट करना चाहता हूँ, लेकिन मैं बाद में करूँगा, मैं एक्चुअली भूल गया था इनको बनाकर। तो आप लोगों को क्या करना है, आपका यहाँ पर दिखाई देगा कि नो ड्रॉपलेट फाउंड करके इस टाइप से कुछ आप लोगों को दिखाएगा। तो आप लोग को यहाँ क्या करना है, क्रिएट पे क्लिक करना है, ड्रॉपलेट्स पे क्लिक करना है उसके बाद, और उसके बाद ड्रॉपलेट यहाँ पर क्या होती है, ड्रॉपलेट एक मशीन होती है। मशीन का मतलब क्या होता है, मशीन का मतलब होता है कि एक आपकी जो होस्टिंग होती है वो क्या होता है, एक कंप्यूटर होता है जो कि क्लाउड पे रखा हुआ है और उसके अंदर सारी की सारी आपकी डेटाबेस की फाइल्स, ये सारी चीज़ें होती हैं। अगर आप एक बहुत ज़्यादा टेक्निकल इंसान नहीं हैं तब भी आप लोग ये फॉलो कर सकते हैं। आप लोगों को पूरा कॉन्फिडेंस में देना चाहता हूँ, कोई कोडिंग वोडिंग यहाँ पर बीच में ज़्यादा नहीं करवाऊँगा मैं, क्योंकि है ही नहीं कोडिंग यार, WordPress के अंदर है ही नहीं कोई ऐसी चीज़। तो यहाँ पर मैं कंटेनर डिस्ट्रीब्यूशन है, मार्केट प्लेस है, काफ़ी चीज़ें देता है। आप लोग क्या करें कि मार्केट प्लेस में आकर हम लोग WordPress यहाँ पर देखो पहला है, उसको सेलेक्ट करेंगे। और मैंने यहाँ पर WordPress पे क्लिक किया और यहाँ पर मैं अगर डिटेल्स में जाऊँ तो ये देखो यहाँ पर लिख कर आ रहा है कि आप लोग किस तरह से WordPress यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर WordPress सेलेक्ट करूँगा और उसके बाद बैंगलोर सेलेक्ट करूँगा और यहाँ पर ड्रॉपलेट सेलेक्ट करूँगा फाइव डॉलर पर मंथ वाली, और प्लान मेरा बेसिक रहेगा। WordPress ये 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 सब कुछ मैं नीचे करूँगा आके, और यहाँ पर मैं लिख दूँगा WordPress वन। और यहाँ पर आप लोग देखो मैंने क्या किया है। सबसे पहले मैंने यहाँ पर WordPress सेलेक्ट किया, फिर बेसिक सेलेक्ट किया पाँच डॉलर पर मंथ, उसके बाद यहाँ पर बैंगलोर क्योंकि मैं इंडिया में हूँ, और उसके बाद यहाँ पर नीचे पासवर्ड, पासवर्ड में आप मैंने यहाँ पर मैं बताता हूँ क्या सेलेक्ट किया मैंने, WordPress वन टू थ्री फोर मैंने सेलेक्ट किया है, और इसमें एक अपर केस भी होना चाहिए, WordPress का एस मैं कैपिटल कर देता हूँ, can not end in a number, तो एक और एस में लगा देता हूँ। ये मैंने इसका पासवर्ड चुना है जो कि थोड़ा ख़तरनाक हो गया पासवर्ड, बट कोई बात नहीं यार। यहाँ पर मैं क्या करूँगा कि ये जो मेरा पासवर्ड है इसको मैं कहीं सेव कर लेता हूँ, यहीं पर कर लेता हूँ नई टैब में, ठीक है। और उसके बाद मैं क्या करूँगा, ड्रॉपलेट को क्रिएट कर दूंगा। तो मैं यहाँ पर क्रिएट ड्रॉपलेट पर क्लिक कर दूंगा। ये नाम कुछ भी चूज कर सकते हो आप लोग मशीन का। तो WordPress वन के नाम से मैंने ये ड्रॉपलेट जो है वो क्रिएट कर ली है, और ये टाइम ले रहा है थोड़ा क्रिएट होने में ड्रॉपलेट। तो Digital Ocean में इसलिए प्रेफर करता हूँ क्योंकि Digital Ocean में देखो एक तो ये होता है कि अगर आपका ब्लॉग पॉपुलर हो जाता है तब आप लोग इसका रेफरल यूज़ करके ये आपको ऑलमोस्ट फ्री पड़ जाता है, ठीक है।
और कोई भी आप कंपनी यूज़ करो होस्टिंग की तो देखो पैसे तो देने पड़ेंगे, फ्री तो कुछ नहीं मिलता है। लेकिन मैं ये कहता हूँ कि यार एक बार बना लो वेबसाइट अपनी, आराम से सब कुछ सेट कर लो, एक बार लोकल में सब कुछ सेट हो जाएगा उसके बाद आप लोग जितना मन चाहे पैसा खर्च करो। लेकिन अगर आपने होस्टिंग ही खरीद ली पहले और आपको फिर WordPress जमा नहीं तो आपके वो पैसे तो बर्बाद ही होने हैं ना। तो पहले के पहले अगर आप लोग पैसा खर्च कर दोगे तो वो तो गलत है ना, मतलब। तो आप लोकल में जब कर सकते हो, अगर आपको कोई बोले कि यार लोकल में हो ही नहीं सकता, इसके दो रीज़न हो सकते हैं, या तो उस इंसान को नहीं पता कि लोकल में हो सकता है, या फिर वो इंसान जो है वो आपसे रेफरल का जो पैसा है वो खाना चाहता है। तो जो भी है आप लोग को क्लेवर इनफ होना चाहिए समझने के लिए। अब देखो यहाँ पर ये कह रहा है कि गेट स्टार्टेड, तो मैं गेट स्टार्टेड पे क्लिक करूँगा। ये मुझसे कह रहा है कि आप क्या करो, एस एस एच करो इस ड्रॉपलेट के अंदर। यहाँ पे चीज़ें थोड़ी सी टेक्निकल हो रही हैं, लेकिन मैं ये I P address इस ड्रॉपलेट का कॉपी करूँगा और अपनी विंडोज़ पावर शेल को खोल लूँगा और देखना कितना आराम से मैं काम करूँगा। मैं एस एस एच लिखूँगा और पेस्ट करूँगा इसको, और यहाँ पर इससे पहले मैं लिख दूंगा रूट एट द रेट, क्योंकि मैं एक रूट यूज़र होता हूँ अपनी ड्रॉपलेट के अंदर। बस इतना लिखना है और उसके बाद ये येस लिखना है और उसके बाद ये पासवर्ड जो है ये यहाँ से कॉपी करके चिपकाना है, बस इतना करना है। अब ये एस एस एच क्या होता है अगर आप लोगों को नहीं पता तो आप लोग बिल्कुल टेंशन मत लेना, क्योंकि ज़्यादा आप लोगों को टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। मैंने राइट क्लिक करके पेस्ट कर दिया। अब देखो यहाँ पर क्या होता है, राइट क्लिक से पेस्ट होता है इसमें, ये जो टर्मिनल है उसमें मोस्ट ऑफ द टर्मिनल्स में राइट क्लिक से पेस्ट हो जाता है। तो आप लोग राइट क्लिक बस एक बार बड़े ध्यान से करना, दो बार ना कर दो, एक बार करना, एंटर मारना, आपका ये इस तरह से खुल जाएगा। अब देखो ये मुझसे पूछ रहा है डोमेन या सब डोमेन का नाम बताओ, तो मैं एक डोमेन यूज़ करने वाला हूँ programming with Harry dot com, ठीक है। और ये कह रहा है अपना ईमेल एड्रेस बताओ, तो मैं लिख रहा हूँ Harry at the rate of code with Harry dot com. User name बताओ एडमिन, पासवर्ड बताओ, पासवर्ड मैं ये यूज़ करूँगा, मैं थोड़ा सा खतरनाक रखूँगा इस बार पासवर्ड, इस बार मैं बिल्कुल भी कोई ऐसा काम नहीं करूँगा। कोड स्मैशर्स, ठीक है, उप्स, तो यहाँ पर मैं कोड स्मैशर्स लिखूंगा, yes this information is correct. अब ये कह रहा है कि क्या आप एक H T T P S certificate install करना चाहते हो, उसको येस कर देना। फिर उसके बाद ये आपसे और चीज़ें पूछेगा, कह रहा है कि क्या enter email address for urgent renewal, मैं डाल देता हूँ ईमेल एड्रेस। और उसके बाद ये कह रहा है कि अग्री करते हो, हाँ करता हूँ। अब ये पूछ रहा है कि क्या आपको हम स्पैम भेजें, ईमेल वगैरह भेजें, तो ना भाई मुझे मत भेजो आप ईमेल। उसके बाद ये कह रहा है कि आ, आपको कौन कौन से जो एच टी टी पी एस है उसमें करवाने हैं डोमेन, ये दोनों ही करवाने हैं मुझे, तो इनपुट ब्लैंक कर दो अगर आप सारे ऑप्शन को चूज़ करना चाहते हो। मैंने एंटर मार दिया। और मेरे हिसाब से ये सबसे आसान तरीका है WordPress को सेटअप करने का, क्योंकि सी पैनल वगैरह कोई दिखाएगा आपको तो वहाँ पर आपको दिमाग ही ख़राब होना है, ठीक है। मेरे ओपिनियन में ये सबसे आसान तरीका है। अब देखो यहाँ पर ये कह रहा है कि सक्सेस WordPress इंस्टॉल्ड सक्सेसफुली, इसने सक्सेसफुली WordPress को इंस्टॉल कर दिया। अब यहाँ पर देखो ये सारी चीज़ें जो प्लगइन वगैरह है वो सब इंस्टॉल कर रहा है अपनी मर्ज़ी के, और ये कह रहा है कि भाई इंस्टॉलेशन हो चुका है कंप्लीट। अब देखो मैं क्या करूँगा, अब ध्यान से मेरी बात सुनना, मैं क्या करूँगा। अब मैं क्या करूँगा कि मुझे एक डोमेन भी चाहिए, मैंने होस्टिंग खरीद ली, अब डोमेन चाहिए मुझे। मैं क्या करूँगा, गो डैडी के पास जाऊँगा, गो डैडी डॉट कॉम, ठीक है।
गोडैडी में जाकर आप लोग यहाँ पर कोई भी डोमेन डालो, जैसे मैं कोड स्मैशर्स देखता हूँ, कोड स्मैशर्स उपलब्ध है कि नहीं। कोड स्मैशर्स उपलब्ध नहीं है, कोड स्मैशर उपलब्ध है कि नहीं। Code smasher dot com is available. अरे इतने पैसे कौन देगा यार, मजाक कर रहा है मेरे साथ, गरीब आदमी के साथ। हाँ, डॉट इन देखता हूँ, हाँ कोड स्मैशर डॉट इन जो है अवेलेबल है। किसी को ख़रीदना है तो आप लोग ख़रीद सकते हो, करो। मैं तो नहीं खरीद रहा भाई, मैं तो programming with Harry dot com है मेरे पास, उसी को करा के दिखा देता हूँ पॉइंट आपको। ये नाम तो मैंने ऐसे ही बनाया था, इस नाम में कुछ यूनिक नहीं है। मैंने अपनी फ्लास्क की सीरीज़ में कोडिंग थंडर करके एक बनाया था और मैंने उसको एक साल के लिए लिया था और किसी ने वो ख़रीद लिया, और जिसने ख़रीदा ना उसने लो उसका भी एक्सपायर हो गया। उसने ख़रीदा था कोडिंग थंडर डॉट कॉम और उसने एग्जैक्टली वही जो ब्लॉग है वो सेटअप किया था। And I have no problem with that यार, आप मेरा ट्यूटोरियल देखकर खरीदते हो, डोमेन आपको मिल जाता है, बहुत अच्छी बात है और मैं तो खुश होऊंगा यार अगर आप लोग खरीदते हो तो। तो मेरा कोई ऐसे प्रॉपराइटरी इसमें कोई राइट नहीं है, आप आराम से खरीदो जो मन चाहे डोमेन। मैं यहाँ पर अपना प्रोग्रामिंग विद हैरी के डैशबोर्ड में जाता हूँ, गोडैडी के। अगर आपको खरीदना है आई ऐड टू कार्ट करना और कहीं और से भी यूज़ कर सकते हो। मैं कोई गोडैडी को स्पॉन्सर वगैरह नहीं कर रहा हूँ भाई, जहाँ सस्ता मिले वहाँ से ख़रीद लो, मैं तो ये कहता हूँ, कोई ऐसी वो नहीं है जो सस्ता दे। अब देखो एक साल का ये चार सौ पचास रुपये का दे रहा है, कंटिन्यू करो। और मैं एक टेक्निक और बताता हूँ आपको, एक, एक मस्त टेक्निक बताता हूँ, वो ये है ना कि इन लोग को फ़ोन करो ना अगर गोडैडी वालों को, इनके नंबर पे फ़ोन करना इनको, ये चैट इनकी बहुत लेट लेती है, मैंने देखा है काफ़ी टाइम लग जाता है इनसे बात होने में। क्या करो, ये नंबर कॉल करो सीधे और इनको बोलो कि या कोई डिस्काउंट चल रहा है, क्या आप मुझे डिस्काउंट दे सकते हैं, ऐसे इनसे पूछो। इनके पास बहुत सारे ऑफर्स चलते रहते हैं एक्चुअली, ये मुझे तो काफ़ी डिस्काउंट दे देते हैं, मैं तो गोडैडी यूज़ कर रहा हूँ अभी, लेकिन कल मुझे कोई सस्ता मिल गया ना तो फिर मैं स्विच करने में मेरा कोई वो नहीं है गोडैडी से, कहीं और चला जाऊँगा मैं, कोई सस्ता मिले तो मुझे बताना। अब बहुत सारे लोग रेफरल वगैरह भी काफ़ी चलाते हैं, उससे सस्ता पड़ जाता है, कूपन कोड ये वो, तो वो सारी चीज़ों में मैं नहीं जाता हूँ। देखो चार सौ रुपये का मिलता है एक साल के लिए, चार सौ रुपये का ख़रीद के अपनी एनर्जी जो है हम WordPress सीखने में, कोडिंग सीखने में, आर्टिकल्स लिखने में लगाएंगे और वहाँ से पैसे कमाएंगे। इस सब में कौन पड़ता है यार। तो यहाँ पर मैं क्या करूँगा, अपने WordPress के अंदर लॉगिन करूँगा। आप लोग इसको फिनिश करना पूरे प्रोसेस को, और आपका भी फिर ये डोमेन आ जाएगा आपकी डोमेन लिस्ट में, ठीक है। तो मैं क्या करूँगा, अपने डोमेन के अंदर जाऊँगा और उसके डीएनएस के अंदर जाऊँगा, ठीक है। तो मैं अभी यहाँ पर क्या करूँगा, अपने गोडैडी में लॉगिन करूँगा और वापस आऊँगा। सो गाइस मैं यहाँ पर लॉगिन हो चुका हूँ अपने इस डीएनएस वाले पेज में। मैंने गोडैडी में लॉगिन किया, अपने डोमेन पे क्लिक किया, फिर डीएनएस पे क्लिक किया। और अगर आप किसी दूसरी वेबसाइट पर हैं, मान लो गोडैडी पर नहीं है, कोई दूसरी वेबसाइट ही आपने यूज़ कर रखी है, तो मैं आप लोगों को बताता हूँ कि वहाँ पर आप लोग क्या कर सकते हैं। सिंपली आप लोग ये जो डीएनएस वाला पेज है, इस तरह का ये जो रिकॉर्ड्स वाला पेज है, ये आपको दिख जाएगा। आपको ए रिकॉर्ड डालना है सिंपली, ये जो ए रिकॉर्ड होता है ये डालना है आपको और आपका काम हो जाएगा, ठीक है। तो ए रिकॉर्ड के अंदर आप लोगों को क्या डालना है, ए रिकॉर्ड के अंदर आप लोगों को आईपी एड्रेस डालना है अपनी WordPress वाले इस ड्रॉपलेट का। ड्रॉपलेट का मतलब आपकी जो होस्टिंग है, जो कि आपकी मशीन है, जो भी बोल लो उसको, ठीक है। इसको मिनिमाइज़ करूँगा और यहाँ पर इसको क्या करूँगा मैं, एडिट करूँगा और यहाँ पर पेस्ट कर दूंगा और सेव कर दूंगा। कभी-कभी क्या होता है कि ये देर ले लेता है, थोड़ा टाइम लगाता है, लेकिन मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ कि मेरे केस में काफ़ी जल्दी हो जाता है, पाँच दस मिनट में हो जाता है, मैंने तो ये फील किया है। लेकिन ये लोग बोलते हैं कि अड़तालीस घंटे लगेंगे, बट मुझे कभी नहीं लगे अड़तालीस घंटे। मैं आपको एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ ये सब बातें, मुझे बड़े आराम से हो जाता है ये। तो मैं programming with Harry dot com पर जाऊँगा तो हो सकता है कि मुझे WordPress का इंस्टॉलेशन मिल जाए। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, इसको खोलूँगा अभी और प्रोग्रामिंग विद हैरी पे जाऊँगा। I am not sure कि ये पॉइंट हुआ कि नहीं। हाँ, ये पॉइंट हो गया, code smashers just another WordPress site. देखो इमीडिएटली हो गया, देखा आपने, आपके सामने ही किया मैंने। बट गोडैडी वाले बोलते हैं कि आप लोगों को लगेंगे अड़तालीस घंटे, तो पता नहीं यार, हो सकता है लग भी जाते हों कभी कभी। तो यहाँ पर ये एक बहुत ही बेसिक सेटअप हो गया WordPress का। Programming with Harry dot com W P admin पे जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर लिखेंगे एडमिन, उप्स, और उसके बाद ये पासवर्ड, ये पासवर्ड खो ना दूँ मैं कहीं, इसको ना मैं सेव कर लूँगा कहीं पर पासवर्ड को, अगर खो दिया ना मैंने ये पासवर्ड तो बैंड बज जाएगी मेरी। तो यहाँ पर देखो ये इस तरह से ये हो गया। अभी कह रहा है कि WordPress five point four point two is available, please update now. तो यार अपडेट कर लेते हैं व्हाट्सएप, क्योंकि व्हाट्सएप नहीं यार, WordPress, not word WhatsApp, WhatsApp मत करना अपडेट। अब यहाँ पर अगर मैं इसको अपडेट करूँ, मैं अपडेट प्लगइन्स नहीं, अपडेट WordPress को करूँगा, अपडेट नाउ। क्यों कर रहा हूँ मैं WordPress को अपडेट? क्योंकि मेरा जो पहले WordPress मैंने लोकली इंस्टॉल किया था वो WordPress dot O R G से डाउनलोड किया था, वो अपडेटेड था। For some reason Digital Ocean में शायद अपडेटेड नहीं है WordPress, तो अपडेट करना हमेशा अच्छा रहता है। लेकिन मुझे नहीं लगता कि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम होगी, ठीक है, अगर आप अपडेट ना करो तो। तो यहाँ पर ये क्या हुआ, ये कह रहा है कि भाई हमने कर दिया अपडेट आपका और आप करो मज़े, बेसिकली यही कह रहा है ये। प्लगइन्स में जाऊंगा मैं, सारे प्लगइन्स जो फालतू इन्होंने इंस्टॉल किए हुए हैं, सब स्पॉन्सर्ड वगैरह जो भी कह लो वो है, इसको मैं हटा देता हूँ, डिलीट अप्लाई, ओके, ठीक है, हटा दिया मैंने, ठीक है। और इसके बाद इसको डीएक्टिवेट करूँगा मैं, स्किप एंड डीएक्टिवेट और डिलीट, ठीक है, डिलीट नहीं चाहिए कुछ भी। अब यहाँ पर मैं क्या करूँगा, पूरी वेबसाइट लेकर आऊँगा, एक प्लगइन डालूंगा बस ऐड न्यू में करके, ऑल इन वन वाला जो वो प्लगइन था, ऑल इन वन यहाँ पर मैं लिखूँगा और यहाँ पर देखो all in one W P migration, इसको इंस्टॉल करूँगा। I hope कि मैंने जो जो स्टेप करी हैं वो आपको समझ में आ रही होंगी, और हो सकता है कि आप लोगों को लगे कि मैंने बहुत तेज़ तेज़ किए हैं कुछ चीज़ें, तो आप पीछे कर करके वीडियो को देखते रहो, ठीक है। एक्टिवेट भी करता हूँ इसको, पीछे पीछे करके आप लोग देखते रहो वीडियो को वापस से, अगर कोई भी स्टेप आपकी मिस हो रही है तो। और ये जो आपका साइन अप करना है आपको Digital Ocean से, वो डिस्क्रिप्शन के जो लिंक है उसको यूज़ करके करना है, उससे आपको सौ डॉलर मिलेंगे, ठीक है, अगर आपके पास क्रेडिट कार्ड है तो। बस ये है कि अपना क्रेडिट कार्ड आप लोग हटा देना टाइम पर, जब जब भी मतलब होगा आप देख लेना हिसाब किताब उसका, और I know you are smart enough, आप लोग कर लोगे उस चीज़ को। अब यहाँ पर all in one W P ये करके मैं इसमें इंपोर्ट पे जाऊँगा और इंपोर्ट फ्रॉम फाइल पे जाऊँगा, और उसके बाद ये वाली वो फाइल थी जो कि जनरेट हुई थी, मैं इसको सेलेक्ट कर लूँगा। आप लोग को वो जो फाइल हमने डाउनलोड करी थी याद है, हम लोगों ने जो ये एक्सपोर्ट करते समय डाउनलोड की थी, उसको मैं सेलेक्ट कर लूँगा। अब यहाँ पर ना एक प्रॉब्लम आ रही है, ये कह रहा है कि यार आपका जो फाइल है, साइज़ है वो एक्सीड हो रहा है 16 एमबी से। आपके WordPress में इंपोर्ट हो सकता है सिर्फ 16 एमबी, तो आपको ये लिमिट जो है वो इंक्रीज़ करनी पड़ेगी। अब ये लिमिट कैसे इंक्रीज़ होगी ये मैं आप लोगों को बताता हूँ। अब अनफॉर्चुनेटली हमको यहाँ पर थोड़ी सी कोडिंग करनी पड़ेगी। अगर आप लोग कोडर नहीं हैं तो आपको थोड़ी प्रॉब्लम हो सकती है। मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि आप लोग क्या करें कि इसी WordPress पर जो मैंने प्रोसीजर बताया है वो वापस से रिपीट करें। अब आपको शायद थोड़ा काम करना पड़े, मेहनत करनी पड़े अगर आपसे ये काम नहीं हो रहा है जो कि मैं बताने वाला हूँ, बट बिलीव मी मैं पूरा सही से आपको बताऊँगा कि किस तरह से आप लोग ये काम कर सकते हो। अभी यहाँ पर जो आपने ड्रॉपलेट ये छोड़ी है, या अगर आपने इसको एग्जिट कर दिया है, बंद कर दिया है, अगर आप लोग विंडोज़ पावर शेल यूज़ कर रहे हैं तो आप लोग यहाँ पर राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ में जाके कलर्स में जाकर इसको ब्लैक कर सकते हो। इसका अगर आप लोग कलर ब्लैक करोगे तो थोड़ा सा क्या होता है, कन्वीनियंट हो जाता है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर क्या करूँगा, वापस से वो जो एस एस एच वाला कमांड था वो मैं रन करूँगा और ये पासवर्ड कॉपी करके यहाँ पर मैं पेस्ट कर दूंगा राइट क्लिक करके। राइट क्लिक से पेस्ट होता है और मैं इस सर्वर के अंदर आ चुका हूँ, ठीक है। यहाँ पर ध्यान से जो जो मैंने किया है वो करना आप लोग। पहले मैंने एस एस एच, उसके बाद root at the rate I P address लिखा, फिर उसके बाद मैंने राइट क्लिक से पासवर्ड पेस्ट किया यहाँ पर, और उसके बाद मैंने एंटर मार के यहाँ पर लॉगिन हो गया, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, लिखूंगा C D space slash var slash W W W slash H T M L, यहाँ पर मैं लिखूंगा स्लैश एच टी एम एल और मैं आ जाऊँगा यहाँ पर। अब मैं एल एस लिखूंगा तो ये सारी मुझे फाइल्स दिख जाएंगी जो कि मेरी WordPress की फ़ाइल्स हैं। मुझे इनमें से क्या करना है, ये वाली फ़ाइल को एडिट करना है, एच टी एक्सेस वाली फ़ाइल को एडिट करना है। तो मैं लिखूंगा यहाँ पर vim dot H T access, ठीक है। और यहाँ पर ये फाइल है नहीं तो मैं बना लूँगा इस फाइल को डॉट एच टी एक्सेस को, और इस dot H T access file को बना के मैं आई दबाऊँगा और यहाँ पर वापस से मैं राइट क्लिक करके पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। और ये 128 जो लिखा है इसको मैं 228 कर देता हूँ क्योंकि मेरा 128 से ज़्यादा ये सब कुछ, तो 228 कर देता हूँ। आप लोगों को अब एस्केप दबाना है, कोलन दबाना है, डब्लू दबाना है, क्यू दबाना है, एंटर मार देना है, ठीक है। और उसके बाद आप लोगों ने जैसे ये किया, आप लोगों का क्या होगा, आप लोग इसको जब रिलोड करोगे यहाँ पर तो यहाँ पर देखो 228 एम बी हो गया आपका ये जो मैक्सिमम अपलोड साइज था अब, ठीक है। तो इंपोर्ट फ्रॉम फाइल आप लोग करो और वापस इस फाइल को चुनो और अब आपका जो इंपोर्ट है वो सक्सेसफुल हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखो आपका जो इंपोर्ट है वो सक्सेसफुल हो रहा है और यहाँ पर आपका इंपोर्ट सक्सेसफुल बढ़िया हो गया, ऑलमोस्ट डन है, हो गया, सब कुछ ये काम कर रहा है। अब आप में से कई लोग कोडर नहीं है और उन लोग को ये स्टेप थोड़ी सी अच्छी नहीं लगेगी, वो कहेंगे यार ये क्या कर दिया। बट अगर आप एज इट इज़ फॉलो करते हो तो देखो मैं फिर से बताता हूँ। सबसे पहले S S H root at the rate I P address मैंने किया, पासवर्ड डाला, उसके बाद मैंने क्या किया, उसके बाद मैं ड्रॉपलेट के अंदर आ गया, मैंने ये सी डी वाला कमांड चलाया, एज इट इज़ टाप देना है आप लोगों को। फिर vim dot H T access जैसे ही आप लिखोगे यहाँ पर तो एक थोड़ी सी ट्रिकी चीज़ है कि सबसे पहले ना आई बटन दबाना पड़ता है, आई फॉर इंडिया, आई वाला बटन दबाना पड़ता है, वरना आप एडिट नहीं कर पाते हो। तो आई दबा लेना सबसे पहले, जैसे आई दबाओगे यहाँ इंसर्ट लिख कर आएगा। और उसके बाद क्या करना है, ये इसको 228 कर देना है बड़ा केयरफुली, इसको भी 228 कर देना है बड़ा केयरफुली। उसके बाद क्या करना है, एस्केप की दबाना है। जैसे एस्केप की दबाओगे ये इंसर्ट चला जाएगा। देखो मैंने दबाई, चला गया इंसर्ट।
अब आप लोगों को क्या करना है, कोलन लगाना है यहाँ पर, जो कीबोर्ड में आपका शिफ्ट दबा के आप लोग सेमी कॉलन शिफ्ट सेमी कॉलन दबाओगे कोलन आएगा, और ये डब्लू क्यू लिख देना है आप लोगों को, पहले डब्लू और फिर क्यू, एंटर, ये एग्जिट हो जाएगा इसे आपका। और उसके बाद आपकी जो ये वेबसाइट है, देखो ये कह रहा है कि इंपोर्ट प्रोसेस आपकी डन है ऑलमोस्ट, और यहाँ पर ये कह रहा है कि हम सारे का सारा डेटाबेस लेकर आ रहे हैं, सब कुछ काम कर रहे हैं, और ये कह रहा है आपकी साइट इंपोर्ट हो चुकी है सक्सेसफुली, फिनिश, ठीक है। अब यहाँ पर देखते हैं कि सच बोल रहा है झूठ बोल रहा है ये, तो यहाँ पर देख लो आप लोग यार, सच बोल रहा है झूठ बोलता है क्या ये कभी? तो ये वेबसाइट एकदम टपाटप इंपोर्ट हो चुकी है, देखो कितनी सही लग रही है यार। ये मैं पोस्ट भी देख सकता हूँ और मेरा डोमेन में आ गई है, वाह भाई वाह क्या बात है। अब यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि ये जो पोस्ट मैंने लिखा था इसके लिंक्स वगैरह सारे इंटैक्ट हैं। फिर मेरा ब्लॉग भी यहाँ पर काम कर रहा है, सब्सक्राइबर्स में मैं जा रहा हूँ अगर तो यहाँ पर आ गया मेरा चैनल जो कि मैंने लगाया था। एक बात यहाँ पर बताता हूँ आपको, कभी-कभी क्या होता है ना कि आप लोगों को यहाँ पर आ, ये नॉट फाउंड देने लगता है, पता नहीं क्यों नॉट फाउंड एरर देने लगता है। और उसका सॉल्यूशन ये है कि सेटिंग्स में जाओ आप लोग, और सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर एक बार सेव चेंजेस पे क्लिक कर दो, परमा लिंक्स में जाके सेटिंग्स परमा लिंक्स, और उसके बाद ये कस्टम स्ट्रक्चर करके सेव चेंजेस करो, फिर वापस से पोस्ट नेम दबाकर सेव चेंजेस करो। पता नहीं इसे ठीक क्यों होता है, बट you know what, ये ऐसा होता है और मैंने पर्सनली इसको ये करके ठीक किया है। तो I hope कि आप लोगों को ये आ, अच्छे से समझ में आ गया होगा पूरा। हमने ये वेबसाइट बनाई है और यहाँ पर पूरी वेबसाइट हमारी यार कितनी धमाकेदार बन गई है। सबसे पहले हमने पैसे खर्च नहीं किए, उसके बाद हाँ थोड़े बहुत हमें करने पड़े पैसे खर्च, क्योंकि you know what यार कि यहाँ पर हमको अगर कोई चीज़ अपनी खड़ी करनी है वेबसाइट ऑनलाइन तो थोड़े पैसे तो खर्च करने पड़ेंगे। तो डोमेन मिल जाता है चार पाँच सौ रुपये का, और ये Digital Ocean अगर क्रेडिट कार्ड है आपके पास तो फ्री में बन जाएगी, ठीक है। और सबसे अच्छी बात इसकी ये होती है कि एक एक घंटे के लिए भी आप इसको रेंट कर सकते हो, यानी कि मैं इसको डिलीट कर सकता हूँ मशीन को, अगर मैं डिस्ट्रॉय कर दूँ तो ये डिस्ट्रॉय हो जाएगी। तो मैं ये कुछ मशीनें मैंने बना रखी हैं, इनको डिस्ट्रॉय कर दूँगा। यहाँ पर चाहूँगा तो मैं और स्पिन कर लूँगा मशीन्स अपनी, तो वो मेरी मर्ज़ी रहती है। तो I hope कि आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गई होगी और आप लोग बहुत ही आराम से इस चीज़ को ग्रैस्प कर पाए होंगे। अब यहाँ पर देखो हमने सारी चीज़ें सीखी WordPress के बारे में, लेकिन जब तक आप लोग प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक आप लोगों को बिल्कुल भी यहाँ पर ये सब चीज़ें नहीं आएंगी। काफ़ी चीज़ें हम लोगों ने देखी यहाँ पर और कुछ टेक्निकल चीज़ें भी हमने फिक्स करी, लेकिन आप लोगों को WordPress की होस्टिंग जो है वो दिलवाने वाले बहुत सारे लोग होते हैं। तो WordPress की होस्टिंग अगर कहीं और से भी आपको मिल जाती है तो भी आप लोग कर लेना। अगर ये काम आप नहीं कर सकते जो कि मैंने यहाँ पर करवाया आपको ये सर्वर के अंदर घुस के, तो मैं कहूँगा यहीं से आप बनाओ, वापस से बनाओ, थोड़ी प्रैक्टिस भी होगी, उतनी बड़ी चीज़ नहीं है, आप लोग डायरेक्टली बना सकते हो इसको। और बनाओगे एक बार आप तो फिर आपका हाथ ही सेट हो जाएगा इस पर। गाइस अभी यहाँ पर मैं कुछ बात करना चाहता हूँ Digital Ocean के बारे में। आप लोग कहेंगे कि Digital Ocean क्यों हमें यूज़ करनी चाहिए।
तो देखो यहाँ पर मैं Digital ओशन की कुछ आप लोगों को फ़ायदे बताता हूँ कि क्यों आप लोगों को Digital ओशन जो है वो यूज़ करनी चाहिए। देखो एक फ़ायदा तो Digital ओशन को यूज़ करने का ये होता है कि आप लोग जो है जब Digital ओशन को यूज़ करेंगे तो आप कभी भी स्केल अप कर सकते हैं, स्केल डाउन कर सकते हैं। यानी कि अगर आप लोगों को लगता है कि आप लोगों को और पावर बढ़ानी है अपनी मशीन की, तो अपनी एग्जिस्टिंग मशीन की पावर को आप बढ़ा सकते हो। यानी कि मैं एक जी बी से दो जी बी रैम में, दो जी बी से चार जी बी रैम में अपनी इस एग्जिस्टिंग मशीन को बिना किसी चेंज के स्केल अप कर सकता हूँ। मे बी आप लोगों को जो आपकी शेयर्ड होस्टिंग वगैरह उसमें इतनी पावर ना मिले। लोग बोलते तो हैं कि दस हज़ार पर मंथ मंथली विजिटर जो है इतने आ सकते हैं इस वेबसाइट पर और ये वो, बट आप लोग कभी बहुत हैवीली स्केल अप करना चाहो तो आप Digital ओशन की मदद से कर सकते हो, अपने प्लान को चेंज कर सकते हो और उसी के साथ साथ आप लोग घंटे के हिसाब से भी पेमेंट कर सकते हो। ये मैं इसलिए Digital ओशन यूज़ करता हूँ, मेरा ये रीज़न है Digital ओशन को यूज़ करने का। वैसे Digital ओशन के साथ साथ कुछ और भी होस्टिंग प्रोवाइडर्स हैं जिनके बारे में बात करना चाहूँगा। उनमें से एक तो वल्टर करके है, Vultr if I am not wrong, हाँ वल्टर, और ये वल्टर करके एक है, और फिर उसके बाद लिनोड करके एक है। तो ये सब भी एकदम सही से काम करते हैं। देखो इन सब में कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि एक अच्छा दूसरा बुरा। मैंने Digital ओशन के साथ थोड़ा टाइम बिताया, मुझे ठीक लगा तो मैं वहीं पर हूँ, मैं यूज़ कर रहा हूँ। आप वल्टर को भी देखो, आप लिनोड को भी देखो। लिनोड को देखोगे तो लिनोड की भी मैंने लोगों से बहुत तारीफ़ें सुनी है, वैसे सही बताऊँ तो। तो कहीं पे भी ना ऐसा नहीं है कि एक अच्छी दूसरी बुरी, एक दूसरी बुरी एक अच्छी। बस ये जो वीपीएस है आपका, आप कॉन्सेप्ट को समझो। अगर एक वीपीएस खरीदते हो, वीपीएस के रूप में वर्चुअल प्राइवेट सर्वर वीपीएस, यानी कि आपका अपना कंप्यूटर जो कि खड़ा हुआ है क्लाउड पे, क्लाउड का मतलब डेटा सेंटर पे, ये लोग मैनेज कर रहे हैं उस कंप्यूटर को, फिजिकली मैनेज कर रहे हैं। यहाँ पर आप कमांड चला के उसको आराम से उसमें WordPress वगैरह इंस्टॉल कर सकते हो और वो ट्वेंटी फोर सेवन कंप्यूटर खुला रहेगा। वो ट्वेंटी फोर सेवन खुले रहने वाला कंप्यूटर को हम होस्टिंग बोलते हैं। डोमेन जो होता है वो हमारा सिर्फ नाम के पैसे होते हैं, जैसे programming with Harry dot com के मैंने पैसे दिए हैं, मैंने ये नाम खरीदा है, इस नाम के सिर्फ पैसे दिए हैं। तो ये नाम के साथ साथ एक कंप्यूटर चाहिए जो कि पॉइंट करेगा एक कंप्यूटर को। तो programming with Harry dot com पर कोई भी जाएगा तो मेरा WordPress ब्लॉग जो है वो दिखेगा उसको, ठीक है। अब मान लो शुरू में मेरे पास दस विजिटर्स आ रहे थे, ज़्यादा विजिटर्स नहीं थे, और अचानक से मेरे पास आने लगते हैं ऐसे बीस हज़ार विजिटर्स, ठीक है। अब दस से बीस हज़ार जब आएंगे तो डेफिनेटली जब इतने सारे लोग मेरी वेबसाइट को खोल के देख रहे हैं तो मेरे उस कंप्यूटर पर लोड पड़ेगा जो कि मैंने रेंट किया हुआ है, जो कि मैंने वल्टर से, Digital ओशन से या फिर लिनोड से, कोई भी प्रोवाइडर से मैंने ले रखा है, तो मुझे प्रॉब्लम वहाँ पर पड़ेगी, ठीक है। इनफैक्ट गोडैडी भी बेचता है होस्टिंग, आजकल सब लोग इस धंधे में हैं। तो क्या होगा कि आप लोग कभी भी इस तरह से करोगे तो आप लोग की वेबसाइट डाउन हो सकती है, तो आप लोगों को अचानक से स्केल अप करना पड़ेगा। जैसे जैसे आपकी वेबसाइट आपको लगेगा स्लो हो रही है और लोग ज़्यादा आ रहे हैं, तो आप एक जी बी से दो जी बी, दो जी बी से तीन जी बी, इस तरह की रैम में आप लोग जो है अपग्रेड करोगे। अब Digital ओशन आपको ग्राफ दिखाता है सी पी यू के कि कितना सी पी यू यूसेज हो रहा है, कितना रैम यूसेज हो रहा है। मैंने एक पूरा इन डेप्थ बना रखा है Digital Ocean का भी, एकदम पूरी सीरीज़ है Digital Ocean पर डेडिकेटेड, तो मैंने वो यूज़ कर रखा है, मैंने Digital Ocean को यूज़ किया है उसमें। लेकिन सिमिलरली आप लोग इसको वल्टर पर, लिनोड पर या फिर किसी और इवन ए डब्ल्यू एस के ई सी टू पे भी लगा सकते हो। अमेज़ॉन का ई सी टू भी बिल्कुल इसकी तरह होता है, Digital Ocean की तरह, उसमें भी आप लोग आराम से अपने वर्चुअल प्राइवेट सर्वर्स बना सकते हो और उसमें जैसे जैसे आप यहाँ Digital Ocean में इंस्टॉल कर रहे हो चीज़ें वैसे वैसे वहाँ भी इंस्टॉल कर सकते हो, तो चेंज उतना आने वाला नहीं है। मैंने सिर्फ Digital Ocean को एज एन एग्जांपल यूज़ करके इस सीरीज़ में बताया है, तो ये भी आप देख सकते हो अगर आप लोग को बहुत डेप्थ में सीखना है ये सब चीज़ें। वैसे इसके बिना भी आप WordPress यूज़ कर सकते हो, लेकिन अगर आप एक सीरियस लर्नर हो तो ये आप लोग एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। तो ये थी बातें कुछ स्केलिंग के बारे में कि यार अगर कल मेरे पास बहुत सारे यूज़र्स आ गए तो मेरे पास एक ऑप्शन है, on a click of button में क्या कर सकता हूँ कि कल मेरे पास अगर मान लो मेरे पास अभी पाँच डॉलर की मशीन है तो मैं चालीस डॉलर देने को तैयार हूँ पर मंथ, और मेरे जो नंबर ऑफ़ यूज़र्स हैं वो बढ़ जाएंगे कम से कम आठ दस गुना, ठीक है। तो आठ दस गुना ज़्यादा यूज़र्स सब मेरी वेबसाइट पे आ सकते हैं क्योंकि मैंने अपने मशीन को स्केल कर लिया, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें आप लोगों को इस सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ सकती है। हालांकि ये Digital Ocean की सीरीज़ है, इसमें थोड़ा सा आप लोगों को कोडिंग वगैरह मैंने बताई हुई है, जो जो चाहिए आपको मैंने बता रखा है। वैसे ये एकदम बिगिनर्स के लिए है। What is a V P S से स्टार्ट किया है मैंने यहाँ पर, तो ये आप लोग देख सकते हो। अगर आप लोगों को मैं वी पी एस जब यूज़ कर रहा हूँ तो ओवरवेलमिंग अगर लग रहा है आप लोगों को तो ठीक है। तो यहाँ पर वैसे मैं तो आप लोगों को यही सजेस्ट करूँगा कि यार सबसे पहले एक ब्लॉग बना लो, एक ब्लॉग खड़ा कर लो अपना, और एक ब्लॉग बना के जैसे आप एक ब्लॉग खड़ा करोगे तो सबसे पहले तो आप लोगों को कॉन्फिडेंस आएगा कि यार हाँ मेरा एक ब्लॉग है जो कि इंटरनेट पर मौजूद है। दूसरी चीज़ ये एलिमेंटर पे अपना हाथ साफ कर लो थोड़ा सा, उससे ये होगा कि अच्छी अच्छी वेबसाइट्स इस तरह की बना पाओगे कि यार ओवरले किस तरह लगाना है, किस तरह से एक इमेज को अगर खड़ा करना है तो क्या करना है, स्क्रॉलिंग में बनाना है तो कैसे बनाना है, कोड कैसे डालना है, तो इस तरह की टेम्पलेट्स वगैरह यूज़ करना सीख लो। फिर उसी के साथ साथ आप लोग यहाँ पर WordPress के जो कॉन्सेप्ट्स हैं जो कि हमने वीडियो के स्टार्टिंग में सीखे उनसे थोड़े रूबरू हो जाओ, तो एकदम आपकी जो जर्नी है काफ़ी स्मूथ जाएगी। लेकिन अचानक से बहुत सारी चीज़ें अगर आप सोचोगे कि एकदम से मैं ये वीडियो पूरा देखूं और वीडियो देखने के बाद मुझसे अच्छी WordPress website कोई ना बना पाए, तो ये एक्सपेक्ट मत करना है। फ्रॉम बिगिनर टू एडवांस जाने में थोड़ा सा टाइम आपको लगेगा, लेकिन ये बात की मैं गारंटी दे सकता हूँ आपको कि ये वीडियो आप लोगों को इतना सिखा देगा कि आप अपनी वेबसाइट्स खड़ी करना चालू कर दोगे, ठीक है। सो I hope कि आप लोग ये चीज़ समझ गए होगे, ठीक है। सो स्केलिंग वाली बात इंपॉर्टेंट है, Digital Ocean हम इसलिए यूज़ कर रहे हैं, और उसी के साथ साथ सस्ता भी है, लेट्स बी ऑनेस्ट सस्ता भी है यहाँ पर, ठीक है। और हमको पैसे भी बचाने हैं, ठीक है, हमें अपने फालतू पैसे खर्च नहीं करने, इसीलिए हमने पहले लोकल होस्ट में किया था और अब उसके बाद हम लोग इसको यहाँ पर प्रोग्रामिंग विद हैरी डॉट कॉम पर कर रहे हैं। तो बाद में जब हमारे पास मान लो बहुत सारे पैसे आ गए और हम बहुत अमीर बन गए और हमारी एक कंपनी है और कंपनी का ब्लॉग है और मान लो हम उसको, हमारी जो कंपनी है उसके लिए मैनेज कर रहे हैं वेबसाइट, तो यार जब पैसे बहुत सारे हैं तो हम खर्च भी करने के लिए रेडी हैं। उस केस में आप क्या करो, ए डब्ल्यू एस ले लो, क्योंकि ए डब्ल्यू एस में क्या है, अमेजॉन वेब सर्विसेज में बहुत सारी चीज़ें आपको ऐसी मिलती हैं जो कि बड़े आराम से आप लोग यूज़ कर सकते हो, जैसे कि ईमेल सर्विस होती है और फिर उसके बाद डायनामो डीबी होता है, डेटाबेस वगैरह आपको स्टोर करना है अगर कुछ तो आरडीएस होता है उसमें, और अगर आपको कंटेनर के अंदर डालना है चीज़ों को तो वो भी काफ़ी ईजी हो जाता है, तो वहाँ पर थोड़ी सी आपको ईज़ मिलता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों से इस बारे में बात करना चाहता था। I hope कि सब कुछ क्लियर होगा अब, और कितनी अच्छी वेबसाइट बन गई यार। देखो इसको दिखाता हूँ आप लोगों को फ़ोन में कैसी दिखेगी ये। तो अगर मैं यहाँ पर इसको आईफोन 6 में रखूँ तो देखो ऐसी दिख रही है आईफोन 6 में, और ये देखो इसका मेन्यू ऐसे दिख रहा है। ब्लॉग में जाओगे तो ये ऐसे दिखेगा, पोस्ट अगर खोलोगे तो पोस्ट ऐसे पढ़ पाओगे आप, और यहाँ पर चाहोगे तो कमेंट भी कर सकते हो। मतलब सही है यार, बहुत बढ़िया वेबसाइट बनती है और बहुत जल्दी बनती है। और ये जो पट्टी है ना, ये ब्लैक वाली, ये ऊपर वाली पट्टी सिर्फ आपको दिखेगी, जो कि आपके एडमिन्स है उनको दिखेगी सिर्फ, ठीक है। तो I hope कि ये क्लियर हो गया होगा आप लोगों को, और आप लोग जो है इसको बहुत ज़्यादा इंजॉय भी किए होंगे। सो, अभी यहाँ पर हम लोगों ने क्या किया था, एक चीज़ हम लोगों ने की थी, जब हमने यहाँ पर ये ड्रॉपलेट जो है, पहले मैंने क्या किया था, पहले मैंने ये होस्टिंग बनाई थी, यानी कि ड्रॉपलेट बनाई थी, उसके बाद मैंने डोमेन को पॉइंट किया था। अगर मैंने ये काम पहले किया होता ना, तब मुझे यहाँ पर एक एच टी टी पी एस भी मिलता। ये लॉक मुझे यहाँ पर कनेक्शन इज़ नॉट सिक्योर मिल रहा है, ये इसलिए मिल रहा है क्योंकि मैंने एक गलती कर दी यहाँ पर। वो गलती नहीं कहूँगा उसको मैं, मैं मेरे दिमाग में थी वो बात, बट मैंने यहाँ पर आपको पहले ड्रॉपलेट बनाना दिखाई, उसके बाद मैंने बोला कि आप डोमेन खरीदो। तो आप क्या करो, पहले डोमेन खरीदो, ठीक है। डोमेन खरीदने के बाद आप लोग ड्रॉपलेट बना लो, ड्रॉपलेट बनाने के बाद आपको मिल जाएगा आईपी एड्रेस, फिर करा लो पॉइंट आईपी एड्रेस से, फिर उसके बाद सेटअप करो ड्रॉपलेट का। समझ रहे हो आप, वो जो हमने किया था यस यस करके कि हमारा ईमेल ये है, हमारी वेबसाइट का नाम ये है, WordPress का सेटअप जो किया था यहाँ पर टर्मिनल में आकर एस एस एच करके, तो वो आप लोग पॉइंट करा लो पहले अपने डोमेन को, उसके बाद करना। तो उससे आपको एक ताला भी मिलता है फ्री में। ताला का मतलब क्या है, ताला का मतलब ये इस तरह का कनेक्शन इज सिक्योर, और ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ होती है, फ्री एस एस एल सर्टिफिकेट। तो वो चीज़ यहाँ पर मैंने एक बात आप लोगों को बतानी थी। और बाकी तो यार आप लोगों का अपना अपना ब्लॉग जो है मुझे ज़रूर कमेंट करके दिखाओ यार, मैं देखना चाहता हूँ। और एनिमेशन वगैरह इस तरह के लगाओ खतरनाक खतरनाक, और मुझे दिखाओ यार नीचे कि आप लोगों ने क्या ब्लॉग बनाया है, और मैं भी पढ़ूँ आपका ब्लॉग। मुझे दिल से खुशी होगी यार आप लोग अगर अपने अपने ब्लॉग सब लोग खड़े करोगे। सबका एक एक ब्लॉग होना चाहिए, सब लोग अपनी प्रैक्टिस करके वहाँ पर लिखो। और एक ब्लॉग होने का सबसे बड़ा फ़ायदा पता है क्या होता है? सबसे बड़ा फ़ायदा ब्लॉग होने का ये होता है कि देखो आप लोगों के पास अगर ब्लॉग है तो आप लोग कहीं भी बैठ के अपना रेफरेंस जो है वो ले सकते हो। तो जैसे मान लो मुझे ज़रूरत पड़ गई कुछ पाइथन की चीट शीट की या फिर कोई भी ऐसी चीज़ की जो कि मुझे याद नहीं रहती है, तो मैं अपने ब्लॉग में उसको इकट्ठा करके रख लूँगा नोट्स बना के, और कहीं भी मैं होऊंगा मैं वहाँ से उसको एक्सेस कर सकता हूँ। तो ये मेरे लिए बहुत आसान हो जाता है और काफ़ी अच्छा रहता है यार। ये आप लोगों को करना चाहिए बहुत ही अर्ली स्टेज से, और WordPress इसके लिए बहुत अच्छी चीज़ है, क्योंकि अगर कोई भी कोडिंग टेक्नोलॉजी यूज़ करोगे ऐसा करने में तो काफ़ी टाइम आपका चला जाएगा और आप लोग तो सीख ही रहे होगे। तो अगर आपकी सीखने से पहले इतनी अच्छी वेबसाइट मिलेगी आपको तो कितना अच्छा रहेगा, ठीक है। I hope कि ये ट्यूटोरियल एंजॉय किया होगा यार आप लोगों ने। अगर आप लोगों ने ये ट्यूटोरियल एंजॉय किया तो यार ज़रूर से यहाँ पर क्लिक करके मेरा चैनल जो है वो एक्सेस करो। यहाँ पर काफ़ी चीज़ें आप लोगों के लिए बना रखी हैं, ज़रूर से देखना।
और मुझे बताना यार कि कैसा लग रहा है आपको ये सब। आ, मुझे दिल से बहुत ज़्यादा खुशी होगी अगर आप लोग आएंगे, इस चैनल के साथ जुड़ेंगे, सब्सक्राइब करेंगे, वीडियोस लाइक करेंगे। और अगर आप लोगों ने यार ये वाला वीडियो लाइक नहीं किया तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना मेरे लिए, और मुझे कमेंट में ज़रूर बताओ कि यार कैसा लगा, क्योंकि इतने टाइम तक हम लोग साथ में रहे हैं। ऑलमोस्ट दो घंटे से ज़्यादा का ट्यूटोरियल है ये इन माय ओपिनियन। हालांकि मैंने जोड़ा नहीं है टाइम अभी तक, मैं टाइम जोड़ के वीडियोस नहीं बनाता हूँ, जब तक पूरा नहीं होता तब तक बनाता हूँ। तो मैं जस्ट एज्यूम कर रहा हूँ कि दो घंटे तो हो ही गए होंगे, ज़्यादा ही हो गया होगा इनफैक्ट। सो तीन घंटे में भी हो गए होंगे। सो आई होप कि इन्जॉय किया होगा जितना भी टाइम हो यार। आई होप कि ये जो आपका टाइम था ये आपका टाइम वर्थ था और आपने काफ़ी कुछ सीखा इस टाइम में। अभी के लिए यार इस वीडियो में इतना ही। आप लोग वापस आएँ इस चैनल पर, कई चीज़ें सीख कर जाएँ, काफ़ी मुझे दिल से खुशी होगी। और अपना अपना ब्लॉग नीचे कमेंट में सब लोग मुझे ज़रूर दिखाना, मैं देखना चाहूँगा। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.